नमस्का दोस्तों तो चलिए हम लोग बात कर रहे थे किरन सामान ग्यान के बारे में इसमें हम लोग क्या-क्या अभी तक पढ़ चुके हैं उसके बारे में बता देते हैं एक बात आप लोग हमेशा याद रखिए अगर आपके या मिल रही है आसपास किसी दुकान पर तो इस आप इसे पढ़ लेते हैं तो यहां तक बोल सकता हूं मैं कि आप किसी स्टेट PCS का प्रेलम से भी निकाल सकते हैं यानि कि स्टेट PCS तक का एकजान दे सकते हैं आप पर SSC, की तरह हैं लेकिन आप लूसेंट में आपका संचेव में दिया गया है थोड़ा इसमें विस्तार में दे दिया गया है तो भारती इतियास हम लोग अभी तक देख चुके हैं आपका पूरा उसके बार हम लोग ने दूसरा टॉपिक था आपका विस्स का इतियास इसे भी राजवीवस्ता और समिधान के बारे में भी बात कर चुके हैं और उसके बाद हम लोगों ने बात की थी आपका भूगोल कि 5 बाद टॉपिक था हमारा भूगोल इसमें हम लोग विश्व का पूरवा भूगोल देख चुके हैं यहां से लगा कर अब हमें चलना था भारत के भुho Auy गForm का है भारत का Bhu सुरूं करेंगे भारत एक परचल देखेंगे इसका भारत का भारत का भुझ गर्भी कर इतियास भी देखेंगे अब नोग्हारत का बहुत एक सा देखेंगे भारत की पिर्मोख परवस्याणियां देखेंगे भारत की पिर्मोख जीलें देखेंगे भारत की पिर्मोख नहरें देखेंगे इसमें भारत के पिर्मोख जल्पेपाद देखेंगे उसके बाद भारत की क्रिसी देखेंगे, भारत की महत्पून बहुत देशी नदी गाटी परियोजना देखेंगे, इससे भी आपका questions बनता रहता है, मैं स्टेट PCS प्रेलिंप्स तक की गारंटी इसलिए ले रहा हूँ, क्योंकि देखेंगे UPSC यानि की सिविन सर्विस में, भेना, NCE, EART, पड़े आप कुछ नहीं उखाड सकते हैं, हकीकत जो है वो है, इससे आप लोग बैंक हो गया, रेलबे हो गया, पुलिस, SI, इस तरह के वंडे एक्जाम जो भी होते हैं, उन्हें आप लोग कवर कर सकते हैं, बस आप में, आपको इसमें क्या याद रखना है कि उन क्वाइंटों को पकड़िए जो इस्थाई हैं, और जो बदलते रहते हैं, उनके लिए करेंट से जुड़ जाईए, तो भुगोल इतिहास ऐसी चीज है कि इनमें जाना ही, फैक्ट इस्थाई होते हैं, कुछ आपके बदलते रहते हैं, उन्हें आप याद रख सकते हैं, ठीक है, और सबसे वड़ी बात आपको मौक टेस्ट जितना से जितना जानदा हो सके, उतना लगाईए, अगर हम आप लोग कुष्टेंस पकड़ना सीख गए, तो अपके बाद आप लोग बुक्स का हर टॉपिक आपको रट जाएगा, अब आपको पता ही ना हो कि कु अब भारत की पिरमुख बंदरगार, भारत की परिवर्धिय नगर, भारत की पिरमुख बाग अभ्यारन, अब देखिया आपके बाग अभ्यारन बदलते रहते हैं, ठीक है, तो इसके लिए करेंट से जुड़ना पड़ेगा आपको, भारत में तेल सोधन साल आएं, भारत की पिरमुख बंदरगीत नगर, भारत की पिजातियां, भारत का राष्टिय पितिक देखेंगे, भारत के जो भी राष्टिय पितिक हैं, भारत की जंगर्णा 2011 की देखेंगे, अंतिम आखरों के साब, एक बात आप लोग यहाँ याद रखिए, कि 2021 तक जब तक 2021 वाली जं जंगर्णा आपके लिए बहुत ही महत्पूर है, और 11 के 21 के आखरे आने के बाद भी कोश्चन्स आपके पूछे रहते हैं से, अब अभी भी देखते हैं, 2001 की जंगर्णा से अभी भी कोश्चन्स पूछ लेते हैं आपके, तो आपके लिए 2021 की जंगर्णा महत्पूर हो ज भूगोल से समंदी तापके जितने भी राज्यें तो राज्यों की बात में बात करेंगे अब लोग बिहार हो गया मद्धपेदेश हो गया चत्तीस गाड़ार आणा जो भी आपके राज्यें उन सभी के बारे में एक सामानी जाने करें लोग देश लेंगे जैसे अगर अगर भारत के छेतफल की बात करें तो इसका छेतफल है 32,87,263 कहीं आपको 499 भी देखने को मिलता है लेकिन अधिकतर बार आपको 32,87,263 वर्क क्लूमीटर देखने को मिलेगा छेतफल की दृष्टी से बिस्व में भारत का आपके भारत का नाम नमबर सातवा है कौन सा है सातवा राज्यों की संख्या आपको बता दें अभी जून 2020 की बात करा हूँ 28 राज्य बचे हुए हैं और साथ सौरी आठ कैंदसासित पिदेश हैं कितने 28 राज्य पिलस आठ कैंदसासित पिदेश यह बदलते रहते हैं जब भी कोई नया राज्य बन जाता है या दो सकते हैं लेकिन अभी जून 2020 की बात कर रहा हूँ अभी तक आपके 28 राज्य और आठ कैंदसासित पिदेश हैं ठीक है अगर हम लोग भारत की प्राक्तिक भागों की बात करें तो इसमें आपका उत्तर का परवर्तिय पिदेश सामिलें उत्तर भारत का विसाल मैदान सामिल अगर हम लोग भारत की अक्षांसिय इस्तिती की बात करें तो आठ डिग्री चार मिनिट उत्तर से 37 डिग्री उत्तरी अक्षांस तक इसकी अक्षांसिय विस्तार हैं अगर देशांतर विस्तार की बात करें हम लोग तो इसका 68 डिग्री साथ मिनिट पूर्ण पूर भी देशांतर से 97 डिगरी 25 मिनिट पूर भी देशांतर आप कह सकते हैं 84 से 306 आपको याद रखना है देखिए याद रखने के लिए आपको बस याद रखना चाहिए अगर आपका कुर्षेंस आता है तो आप सौल करने की स्थिति में हो आपको कोई ज्यानी नहीं बनन है तो इसे इस तरह से याद रख लीजिए 84 से 376 उत्तरी अक्षांस और 687 से 9725 पूर्वी देशांतर यहां आपका हो गया कंप्ली क्योंकि एक क्विश्चन से डारेक्ट बनते रहते हैं अगर हम लोग प्राइदीपी है भारत की तट्रेखा की बात करें तो इक सट सो किलो किलोमीटर मुक्ख भूमी लच्छ दीप समू अंडवान निकुवार दूइप समू कि समूद्र तटकी कुल लंबाई कितनी है 7516.6 किलोमीटर एकदम दच्छडी भाग की भूमत रेका से दूरी कितनी है 876 किलोमीटर कितनी 876 किलोमीटर आप लोग मान लीजे यह है आपका भारत इस तरह से तो पूर्व से यहां से यानि की यहां से यहां से पूर्व से पस्च्छम तक की कितनी लंबाई है इसकी 3933 किलोमीटर और उत्तर से दच्छड यहां तक की कितनी लंबाई है यह 3214 किलोमीटर तो अगर पूर्व से पस कि अगर पूँचे तो 3214 किलूमीटर है इस थली सीमा की लंबाई अगर पूँचे आप से 15200 किलूमीटर है और दुविपों की कुल संख्या पूँचे तो 247 है कितने 247 यानि कि 247 बंगाल की खाड़ी में दुविपों की संख्या सबसे जानदा है 204 कितनी है 204 अरब सागर में दुविपों की संख्या आपकी 43 43 तो यह आपके कुछ आगड़े मात्रों आगड़े होगे उसके वाल आंगे चलते हैं कुश्चेंस इससे अधिकतार बार मैंने देखा है कई परिक्षाओं में करक्रेखा भारत को दो बराबर भागों में माठती है आप सभी को पता है इस तरह से गुजरती है तो वो कौन-कौन से राज्चे हैं जिनसे करक्रेखा होकर गुजरती है साड़े 23 डिगरी उत्री अक्षांस को आप लोग करक्रेखा कहते हैं किन-किन राज्चेंस से होकर गुजरती है इनसे कुश्चेंस एक बार नहीं हजार बार कुश्चेंस ब जारकंड पश्चम बंगाल तिप्पूरा मिजोरम पूर्वी भारत में तिप्पूरा मिजोरम गुजरात राजिस्थान मद्विदेश्ट चतिसगड जारकंड पश्चम बंगाल तिप्पूरा मिजोरम कितने हो गया आठ अपनी जो करक रेखा है भारत के आठ राज्यों से गुजरती है ठीक पिरमुख परवत की बात करें तो हिमालाय हो गया काराकूरम, अरावली, पश्चमी गाट, पूर्वी गाट, बिंध्यांचल, सत्पुडा, अन्नामलाई, नेलगरी, मैकाल, इलायची यह आपके पिरमुख परवत हो गया इनके बारे में हम लोग आगे वि उम्ती, रामगंगा, चंबल, किष्णा यह आपकी पिरमुख नदिया है इनके बारे में भी बिस्ताल से हम लोग पढ़ेंगे आगे सबकुछ आपका चूटेगा कुछ नहीं बस आपको कबर करना है, एडजेस्ट करना है सबकुछ हो जाएगा आपको अगर पिरमुख पर च्राउंट केटू, यह आपका 8,611 मीटर है, कंचन जंगा 8,600 मीटर है, याद रखिए केटू हमारा है, यह मत सोचिए कि केटू हमारा नहीं है, पियोगे वाले हिस्से में हैं तो केटू हमारा ही है, क्योंकि हम लोग आप देखते हैं कि भारत का नक्सा पियोगे को भी सा इस तरह से नंगा प्रवत रख दिया गया होगा, अब उस समय कुछ ऐसी गहतना हैं गहती हैं, चलिए जो भी अच्छा है, 8,126 मीटर है, नंदा देवी इसकी उचाई 7,770 मीटर है, कामित इसकी उचाई 7,756 मीटर है, मकालू 8,078 मीटर है, अन्नापूर्वा 8,078 मीटर ह कैदारनाथ 6,841 मीटर है, तरसूल गंगोत्री महंदगिरी, यह 1501 मीटर है, आपकी जितनी भी बिस्की सबसे उची चोटिया है, यह आपकी हिमालाए में ही है, जैसे कि आप सभी को मालू ही होगा, बांटे बरिष्ट सबसे उचा है, 8,848, कहीं 850 भी मिल जाता है, तो या यह आपका सिक्किम में है, कहा है, सिक्किम में, हमारा, सौरी, नैपाल में हमारा पड़ोसी देश है, सिक्किम से लगता हुआ है, यार इस तरह से अगर बोल देता हूं गहीं गलब, तो आप लोग इसे सुधार के नीचे लिख दिया करिएगा, वैसे आप लोगों इतना त आपकी प्रमुख यह ले, इनके बारे में भी अमनों बिस्तार से पढ़ेंगे, महा नगर, मुंबई, नई दिल्ली, कोलकाता, चन रही है, आपकी प्रमुख महा नगर होगे, प्रमुख नगर, वैंगलोर, हैदराबाद, तिरुवनंद प्रों, सिकंदराबाद, कानपुर प्रमुख नगर, अगर, अगर हम लोग नई दिल्ली, आपकी राधधानी होगे, क्या होगे, जस तरह से आप देखते हैं, उत्तरपदेश की राधधानी है, उस तरह भारत की भी राधधानी है, दिल्ली, जनसंख्या, 121 करोड, 8,55,977 है, कहते हैं कि आप आपकी 2030 तक, कई रेपोर्टें बताती हैं कि 2030 तक, आपकी चाइना को आप पच्छार देंगे जनसंख्या में, यानि कि इतना तगड़े से प्रोड्रेक्शन हो रहा है उत्पादनी, तो समसकते हैं आप लोग, कि 2030 तक आप लोग जनसं नंबर पर आजाएंगे, अभी आप दूसरे नंबर पर हैं, पहले नंबर पर कौन है आपकी, आपका पड़ोसी चाइना, कौन है चीन है, विस्ट की जनसंख्या में भारत का पिती सा 17.7 पिती सत हैं, यानि कि टोटल 100% मालिजिद जनसंख्या है पूरे विस्ट में, उसमे से 17.5 पिती सत आपकी पास से, जनसंख्या घनत की बात करें, तो 382 बैक्ती पिती बर्ड किलोमीटर है, जनसंख्या घनत का मतलब होता है सीधा की, एक बर्ड किलोमीटर में कितने बैक्ती रहते हैं, उसे ही आप लोग जनसंख्या घनत कह लेते हैं, तो पिती बर्ड किलोम प्रण यादा है तो इन्हें याद रखें कि अब पड़ोसी देशें आपकी जानते हैं आप लोग भारत के पड़ोसी देश के साथ सीमा विश्ता तो भारत पाकिस्ता भारत बंगलादेश इस बात को आप लोग सा याद रखिए सबसे जानदा सीमा आपकी भारत बंगलादेश के बीच लगती है और सबसे कम आपकी अफगानिस्तान से लगती है बंगलादेश से कितनी लगती है 4,096.7 km भारत चीन की कितनी लगती है भारत की चीन से 3,488 km भारत पाकिस्तान की कितनी लगती है 3,323 km भार बारत म्यानवार 1643 किलो मेटर। भारत भूतान 966 किलो मेटर। बारत अफगानिस्तान 106 किलो मेटर। तो यह याद रख लेजे आपनों टीक है। भारत के अंतिम सीमा बिंदू की बात करें हम लोग तो इन से आपके questions बनती हैं। बहरत के अंतेम स् hatte ma r assumed pollution तो अद्वा निकोबार में उसी की पास आपका ग्रेट निकोबार में उत्तर न्व बिंदू की बात की जा रही है तो इंद्रा कॉल है आपका कहां ? जम्मु कस्मीर में कहां है जम्मु कस्मीर में पश्चमी बिंदू की बात करें तो गौर्व मुता है यह आपका गुजरात के पास है पूर्वी बिंदू की बात करें तो किबितू है यह आपका अधिनाचल के देश में है यानि कि यहां तो दच्छितम बिंदू इंद्रा पॉइंट उत्तरतम बिंदू इंद् पॉइंट अगर हम लोग मुख भूमी यह तो आपने देखा है कि अन्दमान निकुवार में हैं बंगाली की खाड़ी में अगर हम लोग मुख भूमी की बात करें दश्चिरतम सीमा की तो एक कन्याकुमारी है कोमोरिन अंत्री तमिलाडू के पास जैसा कि आप सभी जानते है आपके अंत्ति अन्प्रेय कि आपका जंुक धशमीर से लेकर नीचे यह कन्याकुमारी तमिलाडू तक देश की शीमा है फैला हुआ है इस तबर आपके अधरनाचल गुज्रा से लेकर अधरनाचल पिदेश तक पहला हुआ है त्रहें आपके पढ़ोसी देशों की सीमा प अरुनाचल पिदेश की यानि कि अपने पांच राज्यें जो चीन से सीमा लगती है कौन को सा जम्मु कसमीर हिमाचल पिदेश उत्तराखंड सिक्किम अरुनाचल पिदेश अगर नैपाल की बात करें तो इससे भी आपके पांच राज्यों की सीमा लगती है उत्तर पिदेश मंकलगलादेस की एगर हम लोग बात करनें तो बंगलादेस की वियापकी पांस राजयों से शीमाल लगती है पाखिस्तान की अगर हम लोग बात करें तो चार राजयों से गहाती है की सीमा पाकिस्तान से लगती है गुजरात, राजिस्तान, पंजाब, यम्मू कस्मीर म्यानमार की अगर हम लोग बात करें तो चार राज्यों की लगती है अरुणाचल पिदेश, नागालेंड, मडीपुर, मेजोरम भूटान की अगर हम लोग बात करें तो इस सिक्किम, पश्यमंगाल, असम, अरुणाचल पिदेश चार राज्यों की आपकी भूटान से लगती है अफगानिस्तान से अगर हम लोग बात करें तो एक राज्य लगती है जमू कस्मीर का पियो के बाला हिस्ता आपका अफगानिस्तान की सीमा से लगता है एक बात हमेशा याद रखिए आप लोग कि मैप्स वाले आप लोग क्लासें पूरी देख लिजे क्योंकि उसमें बताया गया है मैप्स का सहारा लेकर की कौन कहां राज्य है कौन सा देख कहां है तो मैं हमेशा बोलता हूँ कि आप लोग अगर मैप्स को कवर करने तो 70 से 75 परसेंट आपका सिलिवस कवर हो जाएगा जो बाकी के आपके पॉइंट है रटने वाले उन्हें रट लिजे बस कंपिलीट है आपका अब चलते हैं लोग सीर्स यानि कि सबसे अधिक छेतफल वाले पांच राज्यों की बात करते हैं कितने पांच राज्यों की तो इन में से आपका पूछा जाएगा करेंगे तीन चार याद रखें यान्द मत टैंसन लिजिए यह तो पहला पूछ लेगा राजिस्तान कि इसका कितना है चेतफल बर किलोमीटर चित हलें तीन लाग ब्यालीस हजार दोसो उन्तालीस बर किलूमीटर दूसरा मद्ध पिदेश तीन लाग आठ हजार दोसो बावन बर किलूमीटर महराश्ट तीन लाग साथ हजार साथ सो तेरह बर किलूमीटर मैं तो कहता हूँ इतना ही याद रखे तीन टॉप अगर आपकी किस्मत ही खराव होगी तभी आपसे पूचेगा लाश्ट का या फिर आप स्टेट PCS एकजाम दे रहे होगे या किसी स्टेट का एकजाम दे रहे होगे वहाँ भी पूच सकता है अपने राज्जी का अब जैसे मद्यपेदेश का पूचेगा मद्यपेदेश वालों में पेपरों में कि मद्यपेदेश का छितफल की दरिष्टी से कौन सा नमर है तो आप याद रख सकते हैं दूसरा लेकिन अगर All India किसी भी एकजाम होता है उसमें आपका यही पूचेगा टॉप एक दो तीन बस बहुत से वह राजिस्तान पहले नमर पर मद्यपेदेश दूसरे महराश्ट तीसरे उत्तर प्यदेश चौत्रे जम्मू कस्मीर की इसलिए बात नहीं कर रहा हूं क्योंकि आप पता है कि 2019 में अगस्त 2019 में जम्मू कस्मीर को दो भागों में बाट दिया गया था यह जिला हो गया द्राज्च हो गया छेतपल हो गया कच्छ पहले नमर पर गुजराद कच्छ गुजराद का जिला है इसका छेतपल है 45652 किलोमीटर ले जम्मू कस्मीर का जिला है 45110 किलोमीटर याद रखे जम्मू कस्मीर की बारे में इतना इसलिए अभी पिकासित नहीं हुआ है क्योंकि 2021 की जब या जनगरना होगी कि ऊससमें आपको पता चलेगा कि कि इसके है अब कम सब्सक्राइए ला से निर्दारन नहीं हुआ है अफिसके अभी परियाप्त आंकड़ी नहीं है तो आप चादा टेंशन मत लीजी अभी जैसल मेर राजिस्थान इसका है 49,313 बर्ग किलूमीटर बीकारने राजिस्थान इसका छित पल है 28,466 बर्ग किलूमीटर बाढ़ मेर राजिस्थान का जला है 28,393 बर्ग किलूमीटर है अब बात करते हैं 25 तटवाले राच केंदसासित साथ में केंदसासित पिदेशों को भी जोड़ दिया गया है सबसे जान्दा तट रेखा लगती है आपकी अन्दमान नेकुबार्दुईट की 1962 गुजरात की 1600 किलोमेटर आंद्य पिदेश की 994 किलोमेटर अगर आपका पूँचे कि केंदसासित और राज्यों को मिलाकर अगर पूँचे तो आपको लिखाना है अन्दमान और निकुबार्दुईट समुष अगर आपसे गुजराद मतलब राज्य की केवर पूँचे केंदसासित पेदेशों के बारे में ना पूँच कर केवर राज्यों में पूँचे तो गुजराद पहले नमबर पर है 1600 किलोमीटर की सीमा लगती है तर्टेस का ठीक है अब बात करते हैं प्रमुक अंतराष्टिय सीमा रेखाओं की इनसे भी कुष्टेस आपका बंता रहा है यह देश हो गए वो सीमा रेखा हो गए इनके बीच की जिसे आपका भारत चीन इनके बीच की रेखा का नाम है मैक मोहन रेखा यह आपकी बनी थी 27 अपरेल 1914 को निर्धारित हुई थी बारत पाकिस्तान के बीच रेड किलिप रेखा 15 अगस्त 1947 को निर्धारित हुई थी भारत अफगानिस्तान के बीच की बात करें तो डूरन रेखा पूर विभाजन की पूर्व की बात करें जब आपका पाकिस्तान आपकी साथ था तब की बात की जा रही है लेकिन अब यह रेखा डूरन रेखा आपकी पाकिस्तान एब अफगानिस्तान की बीच आ चुकी है ठ आँगे है आपका पिरमुक चैनल जल्डमरू क्या है जल्डमरू विवाजित इस्थलखंड और चैनल जिसका नाम खाड़ी इंद्रा माअगे कने कि प्रतरें जाते है मीनिकोये लग्चदीत आट्री जानल और लग माल श्री लंगा उपव्चीान से जल्डमरूह थे पाक framework के बीश कौन कौन सी है पाक जल संदी और मननार की खाड़ी यह आपका क्वेश्च एक बार नहीं हजार बार बन चुका है कि पाक जल नमरू कौन कौन किस किस देश को अलग करती है भारत और स्री लेंका के लेकिन अधिकतर बच्चे क्या लगाते हैं भारत पाकिस्तान तो आ आठ डिग्री चैनल माल्दीव मिनिकवाई नौ डिग्री चैनल मिनिकवाई लक्ष्री दस डिग्री चैनल लगु अंडवान कार्निकोवार इसके बाद करते हैं भारत प्रमुक तत्र देटते हैं कुछ भारत को आहराज है जो तीन तरप से बंगलादिश से गढ़ा हुआ तिपपुरा यह भी कुश्चन से आपका कई बार बन चुका है बारत का वह राज जो तीन तरफ से बंगलादेश से गुटा हुए तिपपुरा और बंगलादेश की सीमा कहलाती है सूनने रेका तिपपुरा और बंगलादेश की सीमा क्या कहलाती है सुन रेका पाकिस्तान से लगे भारत की किस राजी की सीमा सबसे लंबी है जम्हू कस्मीर 1225 किलो मीटर कितनी 1225 किलो मीटर आज से आप लोग पहले भारती ओमहादीप कहते थे इसमें कौन-कौन से देश सामिल थे आपके भारत भी सामिल था पाकिस्तान बंगलादीश नेपाल बूटा इनको मिलाकर आप लोग ओमहादीप कहते थे क्या कहते बारती ओमहादीप आप लोग इतियास में पढ़ते हैं तो पिराचीन काल में, मद्द काल में, यहां तक कि आप लोग आद्वनी काल तर देखते हैं कि भारती ओं महादीप कहा जाता है इसे. भारत का दच्छिर्टम बिंदू इस्तित्याप का 6 डिग्री 4 मिनिट उत्तरी अक्छांस पर. बारती राचों की संख्या जो पड़वसी देशों की सीमाओं से जुड़े हैं, सत्रे हैं, कितनी? सत्रे हैं. अगर आपका याद रखी अभी आखड़े मैं बोलना हूँ ना कि पूरी तरह से अगड़े 2021 में पता चलेगा. क्योंकि अगर आपका जम्मू कस्मीर को अलग कर दिया जाए लगदार से, तो ये दो कैंदर सासित पिदेशों की भी सीमाओं आपकी अलग-अलग हो जाएगी तो अठारे टूटल हो जाएगी आपकी. कितने? अठारे. बारत का अक्छांसी एवं देसांती विस्तार की बात करें लो. बारत का अक्छांसी एवं देसांती विस्तार की क्रमसा है आपका 29 डिगरी 2 मिनिट और 29 डिगरी 18 मिनिट. पॉंडी चेरी, पुडू चेरी, संगे सासे चेत में संबले थे, माहे केरल, कराईकल, पॉंडी चेरी, तमिलाडू, यमन, आंधुगेदेज, मरकद दुई, एमराल्ड आइसलेंड की नाम से जाना जाता है से, अर्णवान निकोबार दुई समो, एमराल्ड आइलेंड, भारती राज सिक्के में, सिक्के में हमारा ऐसा देश है, जिसकी सीमा तीन राज्यों से मिलती है, किस के से, नैपाल, भूटान, चीन, नैपाल, भूटान, चीन, पित भी कि चुम्मी की या विस्वत रेखा, दच्छन भारत में तिविंदम से गुजरती है, कहां से, तिव बहुगॉलिक उपनाम नि आपका questions आते रहते हैं इस से भारत के पिरमुक बहुगॉलिक नाम इंख है ये आपके उपनाम होगय में अश्रमन पर को सेहर से कहते हैं अमरस सर को पाच नदियों की भूमी किसे कहते हैं आप लो पंजाब को फो बिलु का बैनिस किसे कहते हैं कोचीन को भारत का मसालों का भगीचा किसे कहते हैं केरल को किसी केरल को भारत का स्विजलेंड किसे कहते हैं कस्मीर को डायमंड नहरवर किसे कहते हैं कोलकाता को साथ टापुगों का नगर किसे कहते हैं मुंबई को जुडबा नगर किसे कहते हैं हैदरावाद और सिकंद्रावाद को जुडबा नगर किसे कहते हैं आप लोग हैदरावाद सिकंद्रावाद को जीलों का नगर किसे कहते हैं स्री नगर को मंदिरों यवं घाटों का नगर कि गंगा नदी को विहार का सोख कोसी नदी को इसमें बहुत बाड़ा आती है इसलिए सोख भारत का हॉलीवुड मुंबई को इसपाद नगरी जमसेदपुर को उत्तर पिदेश का जावा गोरखपुर को परवतों की रानी मसूरी को समुद्धपुत लच्छिदीप को दच्छ किसी जमसेथ पूर को भारत का मैंचेस्टर किसी कहते हैं एहमदाबाद को भारत का पेरिस जैपूर को काली नदी सारदा नदी को काली नदी किसी कहते हैं सारदा नदी को दच्छड की गंगा कावेरी भारत का मिनी सुजलेंड एक खजियार चंबा जिला है हिमाचल पिदेश का है इसे कहते हैं इस्वर का निवास इस्थान इलाबाद को जिसे आज आप लोग प्रियाग राज की नाम से जानते हैं महलों का सहर कोलकाता को अरब सागर की रानी के नाम से किसे जानते हैं कोचीन को गुलावी सहर जैपूर को उत्तर भारत का मैंचिस्टर कानपूर सहर को जीलों का नगर उदैपो राजिस्थान को राजिस्थान का हिदय अजमेर को पूर्ग का पेरिष जैपूर को राजिस्थान का गौरप चित्तोर गड़ को, बगीचों का सहर कपूर तला को, धान की डलिया चत्तीस गड़ को, फलों की डलिया हिमाचल पिदेश को, करनाटक का रतन मैसूर को, तेवहारों का नगर मदूरे को, दच्छिड की रानी पूने को, दच्छिडी गंगा को, दच्छिड गंगा, याद रखिए एक बात, दच्छिड भारत की गंगा, किसे कहते हैं, गोदाबरी नदी को, दच्छिड भारत की गंगा, और यहाँ आप लोगा ने देखा है, दच्छिड की गंगा, कावेरी को, दच्छिड की गंगा, कावेरी, और आप से पूचे अगर दच्छन भारत की गंगा पूछे या फिर आप से पूछे दच्छड गंगा तो आप गोदावरी लगा कि आना पता नहीं क्यों ऐसा कर दिया कि दच्छन गंगा दच्छडी मतलग इसमें भर्मेद भी हो जाते हैं चात और कही बार यह आपके जो भी बोड रहते हैं व पुलों की नंगरी सिरी नंगर है अब हम बात करते हैं भारत का भूगर्विक इतियास याद रखी आपके किरन सामान ग्यान की पूरी बुक्स खतम हो जाएगी उसके बाद मैं इतने मौक टेस्ट आपके लगवा दूंगा हजार हजार कुश्चन्स आपके हर सब्जेक्ट फी इतियास हो फिर चाहे आपका भूगोल हो समिधान हो अर्दविवस्था हो विग्यान हो आपके विग्यान और वाईलोजी यानि की रसाइन विग्यान और जीब विग्यान की तो हम लोग 11.100 के करीब कुश्चन्स सौल क पर लिए यतना कह सकता हूं अगर आप लोग 11.100 कुश्चन्स उनने लगा लेते हैं पूरा ब्याक्या के साथ कुश्चन्स दिए गए तो मुझे नहीं लगता है कि आपका कोई कुश्चन्स गलत होगा परीचा में क्योंकि 11.100 कुश्चन्स बहुत जान्दा होते हैं वह भ फिर पूरा खतम हो जाता है कभी ज्यान के वह हारत का ब्हुंखर्वी इतियास कि बात करें तो भारत के ब्हु घर्वी इतियास के अनुसार यहां प्राचींतम पिराचिन तम चत्टाने पाए जाती जैसे प्राचिन तम आपकी अरावली होगी और नवीन आपकी हमाले होगी पराधी पिय भारत का प्राचिन Mighty Brook On आपका गौुडवाणा लेंड का बाद जो पिराचिन से लेकर प्राचिन जट्टानों से निर्प थे हिमाले परवत तो उसकी संबध नवीन मोरदार परवसेणिया है जो प्राइदी पिये भारत की एफेप्चा अधिक नई चट्टाने रखती है कौन हिमाले इस पिकार की चट्टानों का निर्माट समुद्र की तल छट से हुआ है सिंदू गंगा का मैदान जिसका निर्माट परवसेणियों की निर्माट के बाद आपको हुआ है इसका निर्माट हिमाले परवसेणियों से निकलने वाली नदियों द्वारा भाहा कर लाए गए निच्चेप से हुआ है किसका सिंदू गंगा का मैदान भारतिय चट्टानों का बर्गी करण इस पेकार किया जा सकता है किस पेकार? देखिए भारतिय चट्टानों का बर्गी करण इसमें आपका आर्कियन समू की चट्टाने पुरान समू की चट्टाने द्रविडियन समू की चट्टाने और आरेयन समू की चट्टान है, फिर आपकी आरेयन समू की चट्टानों को भी दो किरम में बाटा गया है, आरकीयम किरम और धारवाड किरम, पुरान समू की चट्टानों को भी दो भागों में बाटा गया है, कुडपच किरम और बिंधेन किरम, फिर आपकी जो आरेयन समू सभू की चट्टाने इसे भी आपका च्यार भगों में आटा गया है गौडबानक किरम की चट्टाने दक्कन टेप तरसरी चट्टाने क्वार्ट नरी सभू की चट्टाने ठीक है आर्कियन किरम की चट्टाने भारत में पाई जाने वाली सबसे तराचीन चट्टाने सभू है, जो परायती है भारत के दो तेहाई भाग को गेरता है, कितना भारत के दो तेहाई भाग को खेरता है जब से पिद्वी पर मानाव का अस्तित आया है यानि कि मानाव का अस्तित हुआ है तब से आर्कियन क्रम की चट्टान भी पाई जाती यानि कि सबसे पुरानी है आर्कियन क्रम की चट्टान इनका विस्तार मुक्रूप से करना तक तेलंगाना आंधिविदेश का तमिलाडू, ओडिशा बिहार की पठारी चित और राजिस्थान की दच्छेट पूर्वी भाग तक देखने को मिलता है आर्कियंग, आर्कियंग किरम की चट्टानों का इस चट्टाने विभिन पिकार की जैसे आपके नीस हो गया, ग्रेनाइट, सिष्ट, मार्वल, क्वार्ज, लाइम, एस्टॉन, डोलोमाइट, खिलाइट, आधी हां पाई जाते हैं आर्कियंग किरम की चट्टानों के निर्माड के बाद, धारवार किरम की चट्टानों का निर्माड हुआ है प्रायदी पिये धारवार की चट्टाने मुक्रूप से दच्छिन दक्कन पिदेश में, उत्री करनाटक से लेकर काविरी दच्ट तक देखने को में मिलती है तो किसली जब्सेल पाइने वाली चटानों में से सभ से आर्थिक दुरिश्टी से सबसे महत्मुंट चटान कौन concept तो आपको एक सब्दे में उत्तार देनाे धारवाट चट्टान देश में लगभग सभी धातूएं इनी चट्टानों की देन जैसे आपका सोना हो गया तामा लोहा, मैगनी जस्ता टंगिष्टन, क्रोमियम ये सभी इसी चट्टान से मिलते हैं मेरा अधिक तर इन धातूओं के इलाबा कई खनिच्पदार्त भी इन चट्टानों से प्राप्त होते हैं जैसे आपका सीसा हो गया अब्भरक, कोबाल्ट, फिलूराइट एलमिनाइट, ग्रेनाइट बज़प्राम, गार्नेट एसबेस्टस, कोर्डम और संगमर्वर धारवाड यूग की चट्टाने समाई की साथ धीरे धीरे पिभिन जलज क्रियाओं द्वारा कट चट कर समुद्देवं नदियों की निचली घाटियों में जमा होती रहती हैं और बाद में इनी इकत्तिक निच्छेपों ने चट्टानों का रूप गेंड कर लिया जिनने हम कुडपा किरम की चट्टाने कहते हैं क्या कहते हैं? कुडपा किरम की चट्टाने कहते हैं ए चट्टाने मुख रूप से मदविदेश राजिस्थान, महराष्ट, तमिलाडू और हिमाचल की छित्रों में हमें देखने को मिलती है कुड़कपा किरम की चट्टान इन चट्टानों में आपके हमें क्या-क्या मिलता है तामा हो गया निकेल, कोबाल्ट, लोहा, मैगनेच, संगमर्मर, जॉसफर, एस्वर्ष्टस, डायमंड, चूने का पत्थर, बालू का पत्थर, सीसा यह सभी हमें इसी कुड़कपा किरम की चट्टानों से मिलता है बिंध्यन चट्टानों के निर्माड बिंध्यन चट्टानों के निर्माड कुडपा चट्टानों की बाद हुआ है जिनका नामकरण बिंध्यान चल की नामपर कर दिया गए इन चट्टानों का विस्थार आपका लगवग एक लाग बर किलोमीटर चेटपल में फेला हुआ है या पूर में आपकी बिहार की सासाराम एबं रोहितास छेत से लिकर पश्चिम में राजिस्थां की चितोडगर छेत तक और उत्तर में आगरा से लिकर आपकी दस्चिन में होसंगबाद तक फैली भी कितनी? एक लाट वर किलोमीटर छेत फल में इन चट्टानों से हमें प्राप्त होता क्या क्या प्राप्त होता है? ताबा, निकेल, कोबाल्ट, जॉस्पर, एस्पेस्टस, कोविला, पन्ना, गोलकुंडा, हीरा चूनने का पत्थर, बलुबा पत्थर, चीनी, मिट्टी, आदी फिर आपकी द्रवेडियन समू की चट्टाने कोखेमियन से लेकर मद्ध कारवोनिफिक निक फेरस काल तक माना जाता है इन समू की चट्टानों की विशेश्ता यह है कि यह जिवास से सों से उकते यहाँ आपको क्या-क्या देखने को मिलता है? खुएला हो गया, बलूवाबत्थत, रसाइनी कुरवरक, आदी समू की चट्टानों से में प्रहप्थ होते हैं आर्यन समू की चट्टाने एक कारवोनिफिक फेरस से आरम होकर पिलश्टोसीन काल तक पाई जाती हैं आर्यन समू की चट्टाने इस काल में भारत में मांचित में ब्यापक परिवतन हुए और परवर्तिय और मैदानी भागों का निर्माड भी भारत में इसी समय हुआ है गौडवाना किरम की चट्टाने या आपकी 350 मिलियन वर्स्थ पूर इनका निर्माड काल कार्वो निक फेरस योग से जुरेसे की योग की बीच माना जाता है गौडवाना किरम की चट्टानों का निर्माड या चट्टान मुक रोग से आपकी बिहार मत्पदेस, महराष्ट, आंध्पदेस, तेलंगाने में पाई जाती है याद रखे गौडवाना किरम की जो चट्टान है यहाँ से आपको भारत का 98 कितना 98% यानि के 98% कोईला इन्हीं चट्टानों से हमें मिलता है इन्हीं भी चट्टानों में पाये जाता है या बलुआ पत्थर, चीका मिट्टी, लेगनाइट, कोईला, सेमेंट, रसायनी कुर्वर्क आदी खनेच पदार्त इन्हीं चट्टानों से पराप्त होते हैं दक्कन टेप, 100 मिलियन बर्सपूर्ण का निर्माद, क्रेटेसियस, काल से लिकर ईयोसेन, काल के बीच होता है आपकी दक्कन, ट्रैप का निर्माद, मैसो जोईक, मैसो जोईक की अंतिम काव में, प्रादी पीए भारत में ज्वाला मुखी भी स्पोर्ट हुआ था, जिसके उद्गार लावा उत्पन हुआ, और इसके इसने दक्कन के मुख पठार की आकरिति को जनम दिया है, इसकी मुख वि देखने को मिलेगा, ऐलूमीनिया हो गया, बैसाल्ट, टोलोराइट, केल्सियम, मैगनेसियम आदी देखने को मिलता है, यह माराष्ट के अधिकांस भागों को घेडता है आपका, इसके अलावा गुजरात, मद्भारत, बिहारत, तमिलाड़ कोई कुछ भागों में भी दे मार माना जाता है, यह साओधी को टर्सियर, टर्सिरी, महाकल्ब कहा जाता है, इस समय भारत ने अपने बर्दमान रूप को धारन कर लिया था, इसने भारत को दो बहुत तिक पिदेश भी पिदान किये, एक ब्रादी पिय पठा, दूसरा हमाले परवत, बलुआ पत्थर, की का मिट्टी लाल पिला, गेरू, आधी इनी चट्टानों से हमें मिलता है, यह वो सीन किरम की चट्टानों के मदबरती भागों, मैं पैटॉल की भंडार भी देखने को मिलते हैं, याद रखिए अगर इसे आपको बिस्तार में पढ़ना है, तो NCEIT वाली किलासें देखे उसमें आपका विस्तार में पढ़ाए गया है, और आपकी कक्छा चटवी से लेकर कक्छा भारवी तक की सभी बुक्स कम्लीट की गई है, तो अगर आप सिविल सर्विस की तईया आई कर रहे हैं, तो आपके लिए वहुत महस्त्पूर भी हैं यह वो सीन यह और फिलायो सी को वक्ति देखने को मिळी आपको, कृटरणरी समु की चटशानो के निर्माड काल की अंतर्गत पिलिष्टो सीन और बरतमान काल के आवसादों के को समलिद रोख किया गया है, कस्मीर गहाणी का निर्माड पिलिष्टो सीन काल में ही हुआ है, जो कश्मीर की गहाणी का न औरी सा तर पर आपका चिलिसा जील आपको देखने के मिलती है का निर्माण महानदी द्वारा लाए गए आउसादों की निच्छेप से हुए है चिलका जील का निर्माण गुजरात इस्थित कच्छिर का रन एक ऐसा पिदेश है जो पिलिष्टो सीन काल में समुत्री भाग था परन्तु अब यह पिलिष्टो सीन तथा आधुनी काल की अवसादों से भर चुका है कच्छिका रन पश्चिमी राजिस्थान इस्थित आपका थार मरुस्तर यह आपका भारत में भी देखने को मिलता है पाकिस्थान कंएगगी पश्चिमी राजिस्थान इस्थित थार जेड वर्तमार की वरतमार किरम की चट्टानों की निर्माड पिकरिया आज भी जारी है वरतमार में तट्यवयल्वकाच तो नतियों की मुहइनों का आदी कई पिक्रियाएं ताप्ति नर्बदा, गोदावरी, कृषना नदियों ने अपने अपने मुहाने पर काम का भीक साल निच्छेअ एकत्तित कर लिया है और बंगाल की खाडी के तट्ये भागों पर बलुका इस्थूप का भी जवाब किया है इस प्रकार भारत का प्राइदी प्ये भाग प्राचीन का अल से लिकर आदो निकाल तक की बिविन चट्टानों से भरा हुआ है अब बात करते हैं हमलों भारत की भारत का बहुत तिक स्वरूप देखते हैं भू आक्रितिक दिरिष्टी से भारत को चार भागों में बाटा गया है कौन-कौन से भाग है उत्री परवर्तिय भू भाग बेहद मैदान परादीपिय उच भूमी भारतिय तट एवं दुवीप समुख तो सबसे पहले बात करते हैं हम लोग उत्री परवर्तिय भू भाग को इसमें आपका हिमालय हिंदू कुस पटकाई परवत सिंकलाए साविल है इसका निर्मार भारतिय एवं ईयूरेसियन पिलेटों के बिवर्तिनिक बिच्छोप के पल सुरूप 50 मिलियन बर्स पहली प्यारम हुआ था आप लोगों को बार-बार बताते हैं रहता हूँ एक मिलियन बरावर दस लाग होती है यानि कि दस लाग को मिला कर आपका एक मिलियन बंदा है और इसका निर्मार पच्छास मिलियन बर्स पूर हुआ है इसमें दुनिया की सबसे उची परवस सिंकलाएं इसमें दुनिया की सबसे बड़ी उची परवस सिंकलाएं देखने को मिलती है चोटिया भी आपको माउंट एवरिष सुनते रहते हैं आप लोग केटू, कंचन जंगा इसमें दुर्विय पिदेश से आने वाली ठंडी हवाओं को रोग कर भारत को ने सर्गिक उचनता पिदान करती है इसमान सुनी हवाओं को रोग कर भारती बूबाग में बर्सा भी करवाते हैं आप सोची अगर यह आपका उपर यहाँ आपका हिमाले होगे यह ना होता तो हबाएं सीधी निकल जाती समझ रहे हैं आप लोग बर्सा ना होती हमारे हैं एक सबसे बड़ा कारण है बर्सा का यही यह आप लोग मेगाले में देखते हैं मासिन राव यहां भी बर्सा भहेंकर होती है सबसे जानदा विस्की देश की लगवक 10.6 चित पर परवत 88.5 चित पर पहाडिया 27.7 पर पठार और 43.2 पर मेदान विस्तित हैं यह नवीन मोड़ार परवत माला है यह परवस्जानी अनेक परवतों का समुझ है मोग सैनी की हिमाले सैनी की नाम से बुकारते हैं इस हिमाले के उत्तरी पश्चिमी भाग में काराकूरम लगदाद जासकर सेणिया मिलती हैं जबकि दर्चेणपूर में नागा, पटकूई, मडीपूर, अराकान सेणिया देखने को मिलती हमें वलेों की तीवता तथा निरमाण की आयूग की आधार पर हमाले को चार समान अंतर चेतरों में बाटते हैं पहला आपका ट्रांस हेमाले, तिबबत हेमाले, फिर बेहद महान हेमाले, लवु मद्ध हेमाले, बाय हेमाले और सिवालिक हेमाले, इसमें आपका ट्रांस हेमाले की बात करें हम लोग, तो यह मूलता यूरेसिया पिलेट का एक खंड है, किसका यूरेसिया पिलेट का एक खं इसका निर्माड हैं लैसे पहले हो चुका था किसे हिमालय से पहले हो चुका था भारत की सबसे पूची चोटीं किसकी ब्राइट की जा रहा से केटू यारे कि गार्बिन गार्वन ऑक्सितिन 8611 मीटर है जो कारा कुरम की सर्वोच चोटी है यह अवसादी चट्टानों का बना हुए है फिर दूस आपका महान हिमाद्री हिमाद्री हिमाले इसकी वोचसत उचाई आपकी 600 मीटर है, लंबाई 2500 किलो मीटर, चोडाई 25 किलो मीटर है यह आपका परश्चिम में नंगा परवस्य पूर में नाम चा वर्वा परवत तक इस्तित है बियाद हिमाले मद्ध हिमाले से मेन सेंट्रल थ्रेश्ट मेन सेंट्रल थ्रेश्ट के द्वारा अलग होता है विस्की सर्वोच चोटी जो आप लोग Mount Everest देखते हैं इसी हिमालय पर इस्तित है एक बात हमेशा याद रखिए माहन यानि की हमादरी हिमालय पर आपकी Mount Everest चोटी इस्तित है जो 20 की सबसे वड़ी चोटी है उची और यह आपकी नैपाल में हैं कहां हैं? नैपाल में फिर आपका लगू या फिर मद्धिमाल है इसकी वश्त उचाई की बात करें तो अठारे सो से तीन हजार किलो तीन हजार मीटर है पीर पंजाल सेनी इसका पश्चिमीत तर विस्तार है इस सेनी की दच्छनपूर की ओर दोलवा दोलदा, नांग, रीवा मसूरी, आदी सेनिया पाई आती है इन सेनियों में सिमला मसूरी, नेनिताल, रानिकेत, अलमोडा, दरजिलिंग, डलवजी, नगर इस्तित आपकी मद्ध और मद्ध और महान हिमाले की बीच पश्चिम में कस्मीर की गाटी और पूर में आपकी काटपांडू, गाटी देखने को मिलती है यहाँ पर आपकी कौटधारी बन मिलती है तता डालों पर छोटे-छोटे घास के मैदान भी पाये जाते है जिनने आप लोग कस्मीर में गोलमरग, सौनमरग कहते है उत्तराखंड में से आप लोग बुगयाल और पयार कहते है जब मुग कस्मीर में यानि की कस्मीर में आप लोग मरग यानि की जैसे गोलमरग, गोलमरग, सौनमरग और उत्त्राखंड में बोग्याल और पयार कहते हैं फिरे आपका बाय हमाले सिवालिक इसकी वालसत उचाई आपकी 900 से 1200 मीटर है सिवालिक वा मद्ध हमाले की बीच अनिक गाटियां आपको देखने को मिलते हैं इसको पच्चे मों मद्ध भाग दून जैसे देहरा दून हो गया पूर्म में आपका द्वार जैसे हरित द्वार कहते हैं हमाले की दो गुमाव युक्तम इवां मोरदार हो जाए हैं पहली आपकी हिंदू कुस्त सुलेमान किर्थर सेड़ी हैं सेडियों के नाम से जानते हैं और इसमें आपका खेवर खेवर बोलन गौमल आदी दर रहे हैं जबकि दूसरी ओर उत्तर पूर्मी में गारो खासी जैनतिया पटकोई लुसाई की पहाड़ियां आती हैं इसी का गुमाओदार विस्तार भारत म्यानमार सीमापर अराकान युमापरवत के नाम से पहला हुआ है फिर आते हैं आपके दूइब समोव जैसा कि आपको बदा चुपे हैं 247 के लगवाग आपके दूइब हैं महत्पून जो बंगाल की खाड़ी में आपके 204 हैं समय से अरब सागर में आपके 36 हैं कितने 36 सबसे जानगा आपकी बंगाल की खाड़ी में देखने को मिलते हैं अंडवान निकोवार दूइब समोव बंगाल की खाड़ी में इस्तित भारत का सबसे महत्पून दूइब हैं अंडवान निकुबार इनमे आन नार कॉंडम सुसुप्त बेरन दूइप सक्रिय जौला मुखी हमें देखने को मिलते हैं अंडदा अंडवान दूइप की सर्वोस चोटी है आपकी सेंडल पीक याद रखे यह भी इस तरह की कुश्चन्स बन जाते हैं अंडवान दूइप समु की सर्वोस चोटी कौन सी है सेंडल पीक भारत का दच्छितम बिंदू जो आपका पिग मेलियन पॉइंट जिसे आप लोग इंद्रा पॉइंट भी कहते हैं यह आपका ग्रेट निकुबार पर देखने को हमें मिलता है यहीं इस्तित है पंबन स्रीलंका और भारत की वीच में हरीकोटा दूइप आपके आंध्यपदेश में अंत्रेक्षियान छोड़े जाते हैं कहा है आंध्यपदेश में कई बार पूछ लिए यह लक्षदीप अरब सागर में इस तित प्रवाल भी थी दूइप है जो आपका अरब सागर है गुज यह लक्षदीप का सबसे बड़ा तूइप है कवारती लक्षदीप की राधधानी है कवारती लक्षदीप की राधधानी इसका छेत पल आपका 32 बर किलूमीटर है कितना 32 बर किलूमीटर हिमाचल परवत का विस्तार पश्चिम में आपका जमू कस्मी यसे लिएकर कारा कुरम, कारा कुरम जम्मु कसमी राज में इसते थे हैं, इसकी 60 से अधिक चोटियां आपकी, 7000 मीटर से उची है, यह सिंखला 500 किलियो मीटर लंबी और धर्मों के पास सबसे अधिक हिमाच्छादित भी रहती हैं, सीयाचिन, बियापो, गिलेशियर इसी चेत्य में अवस्थे थे आपके, सीयाचिन दूनिया की सबसे बड़ी यानि की दूसरी बड़ी गिलेशियर है, गिलगट सिंदु, सेऊग, नदिया, कारा कुरम की दचधी सीमा निल दारीत करते हैं, कारा कुरम परवत की, आगे इसका पटकोई बुम पटकाई बुम या पर पूरवांचल म्यानमार से लगती भारत की पूरवी सीमा पर इसके थे यह उसी पिक्रिया द्वारा निर्मित है जिसके द्वारा हिमाले की सिंखला का निर्माण हुआ है इसकी मुख बिसेश्ता है खडी धाल गहरी घाटियां कौड की आकार की चोटियां यह हमाले की तरह विश्तित नहीं है आपका इसमें तीन पहाडी सिंखलाई सामिल है पटकाई बुम गारुखासी जैंतिया इसी के कारण इनी ही पहाडियों के कारण आपका मेगाला में सबस इसे जान बरसा इसी चित में होती है लोसाई पहाडी यह आपको देखने को मिलेगी अगरुखासी जैंतिया सिंखलाई आपकी मेगाला में सृत्त है चेरापूंजी के पास मासिन्राम गाहों में इसी सिंखला के पाहाचवरती भाग में स्थ यह दुनिया के सबसे आदित इस्थानों में सी एक है फिर आपके बेहद मैदान सिंदू गंगा का मैदान जिसे बेहद मैदान की नाम सी आप लोग जानते हैं सिंदू और गंगा ब्रंपुत नदी सिंखला का सबस्री बड़ा मैदान है या हिमालाय परवत की समानतर जम्मु कसमी से लेकर असम तक फैला ह हुआ है आपका साथ लाग कितना साथ लाग बर किलोमीटर चित में फैला हुआ है गंगा और सिंदू इस चित की प्रमुक आपकी दो नदिया है ब्यास यमना गोंती राभी चैनाब सतलब चंबल इनकी सहाइक नदिया है किनकी गंगा और सिंदू की बेहद मैदान को चार भागों में आठते हैं आप लोग भावर चित तराई चित बांगर चित और खादर चित बावर तराई बांगर खादर भावर हिमाले से लगा निचला भू भाग है या अपेक्चा के बड़े चट्टानों से निर्मित है आपका भावर फिदिश इसकी सरंधता इतनी अधि अतेंत सक्री पट्टी में गिरा हुआ है जिसकी चोड़ाई आपकी सास से पंद्रे किलोमीटर है तराई नवीन जलोड मैदान है यह आपका तराई यह अतेंत नम और घने जंगलों वाला चित है इस चित में बरसा भी आपकी अधिक होता है तराई वाले चित में बरसा अरिक पिकार के बनने जीवों का हवास भी इस थल है आपका तराई पिदिस यह अनेक जीव आपको को देखने को मिलेंगे बांगर नदी की बाड सीमा से उपरी पुरानी जलोड से निर्मित उच भूमी है आपकी बागर नबीन कापद्वारा निर्मित नदियों के बाड क मैदान को आप लोग खादर कहते हैं पिती वर्स बाडों के दोरान रेत की नई पर जमी होने से इसकी उरवर्ता बनी रहती है गंगा सिंदू मैदान सतलज भूभाग में फैला हुया छेत है यहां नहरों से चाहिए होती है किससे नहरों से चाहिए आपको होती देखती है इस चेत में भूजल इसतर काफी उचा है यह मैदान दुनिया के सबसे सगन खेती वाले यानि कि अच्छी खेती यहां होती है चावल और ग्यहूं इस चेत की मुख भसल है आपको देखना को मुलेगी चावल और ग्यहूं उपजाओ जमी है नहीं यहां कि ए मैदान सगन आ गनियाबादी रहेगी यानि कि इंसान बेक्ती जाना बसेंगे वहां पर आता है अपका प्रादीपी ए उच्भूमी प्रादीपी उच्भूमी तीन पठारों सके मिलने से बनाए यह पठारे आपके पश्चिम में आपका मालवा पठार दच्छिन में आपका दक्कन का पठार मालवा पश्चिम में दच्छिन में दक्कन का पठार पूर्म में आपका छोटा नांगपुर का पठार मालवा का पठार आपकी राजिस्थान मत्यपदेश वो गुजरात में पहला हुए जो आपका मालवा का पठार है यह आपका राजिस्थान मत्यपदेश वो ग सिभाहिते हुए मद्विदे से निकलती है दक्कन का पठार एक लंबा तिर्वजाकार बूबाग है क्यासा तिर्वजाका या उत्तर में बिंदसैली से बिंदसैल सैंडी से गिरा हुआ है यह एक चौरस छेत है इसकी वास्ता तुछाई आपकी 300 से 600 मीटर देखने को मिलती है पश्चेम से पूर्व इसका धलान सामान है प्रैदीपिय चित की नदिया गोदावरी, किष्णा, कावेरी और नर्वधा इसी से निकलती है आपकी चोटा नांकूर का पठार पूरत भारत में इस्तित थे आपका, इसका अधिकांस भाग जारगंड में फ्यला हुआ है, सेस भाग आपका विस्तार उडिशा, बिहार और चतिस गड़ में देखने को मिलता है इसके अगर हम लोग चेतपल की बात करें तो 65,000 बर किलूमीटर चेत में फ्यला हुआ है, कितना? 65,000 बर किलूमीटर चेत में फ्यला हुआ है राची का पठार इसी का भाग है, जो बनच्छा देते राची का पठार, जारगंड राची छोटा नांगपुर का पठार कई धातू ऐसके वं कोईले के भंडार के लिए जाने जाते हैं फिर आपकी भारती तट एवं दुईब पूर्वी तटिये मैदान का विस्तार पूर्वी घार से बंगाल की खाड़ी तक देखने को मिलता है कि जलोड एवं डेलटा से निर्वत है आप जानते हैं कि डेलटा जमनदियां अपने मोहने पर बिद्दिये तो वहाँ डेलटा की आकर का एक डेलटा वनाती इस मैदान की चोड़ाई आपकी 130 किलोमीटर है, कोरुमंडल तट इसी मैदानी चेत में देखने को मिलता है आपका, पश्चमी तकी ये मैदान एक सकरा मैदानी भूखा गए, जो पश्चमी घाट से लिए अरब सागर तक फैला हुआ है आपका, पश्चमी तकी ये मैदान, इसकी चोड़ाई आपकी 50 से 100 किलोमीटर तक है, इसका विस्तार उत्तर में गुजरात तट से लेकर, दच्छन में केरल की तट तक फैला हुआ है, पश्चमी जो घाट है आपका गुजरात से सुरू होता है, और केरल तक फैला हुआ है, इस छेत में बहने वाली अधिकांस ननिया डिल्टा बनाती है, तापती नर्वदा और मंडोवी आदीश चित की मुख ननिया आपको देखने को मिलेगे, जो एस चुरी का निर्मार करती है, कॉंकर्ड और मालावार तट इसी चित में देखने को मिलते हैं, लच्छदीप और अंडवान एकुबार भारत के द किलो मीटर दूर अरब सागर मिस्तित है, इसका छेत पल आपका 32 वर्ग किलो मीटर, कितना 32 वर्ग किलो मीटर, यहां मुक रूफ से प्रिवाल भीतियों द्वारा बना हुआ है, यहां आपके 36 दुईप देखने को मिलते हैं, कितने 36 दुईप समूवां का से मिलकर बनाए ह एक दूसरे से 10 डिगरी चैनल द्वारा अलग होते हैं, अंडवान और निकुवाल, मुक फिस्तल में इसकी निकत्तम दूरी लगबग 900 किलो मीटर है, कितनी 920 किलो मीटर, इसके सुदूर दश्चनबार को आप लोग इंद्रा पॉइंट के नाम से जानते हैं, इंद्रा प लेटा मुंबई ठर पर इस्तल स्री हरी कोटा अंधबिदश्ट पर इस्तल स्ले थे आपका है, जिस पर आपका मुंबई बसा हुआ है कई बार पूछ लिया है कि मुंबई किस दूई पवसा हुए है साल सेट दूई पर अब चलते हम लोग आगे और भारत की उप उप बिभाग महत्पूर्ण परवस सेंख लाएं तो इसमें पहली आपकी कारा कुरम यह पामीर से शुरू होकता है और पूर में गिलगिट नदी तक फैली हुई है कहां से पामीर से शुरू होकर पूर में आपका गिलगिट नदी तक फैली हुई 600 किलोमीटर लंबा है और ओस्तन 120-140 किलोमीटर चोड़ा है इसका प्राचीन नाम है किष्णागिरी, क्या है किष्णागिरी, सियाचिन बाल्टोरा, बियापो, हिस्सर, हिस्पर, इस चारों काराकरों में सबसे बड़े हिमखंड है, यानि कि गिलेसियर है, उचितमकोटी इसकी केटू है, या पिर इसे आप लोग गौर्ड बिन, गासेरू बुरूम या पिर गुप्त चोटी, चोडी चोटी और गासेरू बुरूम सेकंड, विस्की सबसे बड़ी ढाल वाली चोटी, राका पोसी यहीं पर आपकी इस्ते थे, काराकुरों सिंखला में, काराकुरों सिंखला का की उत्तर उत्तर सीमा पामीर, अगिल परव या फिर तथा आयार कंद नदी से है तथा दख्षिट उत्तर सीमा की बात करें तो सिंदू नदी तथा इसकी साखा सेउक है फिर आपकी लद्दाग सिंखला सिंदू सांगपो जीवन सीवन छित आईटी एसजड की उत्तर तथा काराम खोरम के दख्षिट सिंदू नदी और सेउक के बीच इस्तित्या की लद्दाग सिंखला फिर उसके बाद है आपकी जासकर सेणी मोकता हिमाले परवत का पश्चिमी भाग ट्रांस हिमाले की दर्चिन में इस्तित्य आपकी जासकर सेणी जासकर साड़ी के उत्तर पश्चेमी भाग का निर्मान करता है लेकिन इसकी भोगोलिक इस्तिती कस्मी रमाचल पिदेश कड़वाल चित में सीमेत है इसमें आपका आवस्तित नंगा परवत भारत के हमाले सिंखला की दुदी सबसी बड़ी चोटी है नंगा परवत धौल गिरी धौला गिरी नंगा परवत की पूर्वी विस्तार है का पूर्वी विस्तार है तथा यह है नेपाल में अवस्तित आपका नंगा परवत का धौला गिर पीर पंजाल कस्मीर रम पंजाब में अवस्तित तथा इसका विस्तार जहिलम नदी से उपर ब्यास नदी तक 300 किलो मीटर तक फैला हुए कस्मीर की घाटी द्वारा या जासकर सेडी से अलग होता है फिर आपकी दोला धर सेडी लगू हे माले की दच्छिरतम सेडी है आपकी कहीं कहीं इसकी उच्छाई आपको 400 मीटर देखने को 400 मीटर से अधिक देखने को मिलेगी या पूर में महाभारत सैडी के रूम में भी बिस्तित है महाभारत सैडी इन्हें भी देख लेजे भोगोलिक अवस्तिती के आधर पर हिमाले का बरगी कर पन्जाब हिमाले इसकी अवस्तिती सिंदू से सतलज के बीच देखने को मिलती है 500 किलो मीटर ठीक है बिस्तार है इसका हुमायू हिमाले सतलज कुमायू हिमाले इस सतलज तथा काली के बीच नदी के बीच है हैं ज कि पूर्बाण चल हिमृट इस हमाले सानी पूर में दे DOTL पार करनने वक के बाद उत्रे दशड जुकाव के साथ पठार के एक सिंखला का निर्मान करती हुए दच्छिड की और मोड़ जाता है प्रयापकी मिसमी पहाड़ी पूर्वांचल पहाड़ीयों की उच्छितम सेंखला जो अर्नाचल पिदेश के तुरी पूर्वी भाग में अवस्तित है पटकाईबुम पटकाईबुम एक अभीनती सेंखला जो अर्नाचल पिदेश और नागालेंड में उत्तर दच्छिड में विस्ता रहे थे आपकी ठीक है तर्यापकी नागा पहाड़ीयों नागालेंड और म्यानमार के बीच जल विभाज अपकी निर्मान करती है आपकी नागा पहाड़ीयों मडीपूर पहाड़ीयों कटक तथा गहाटी के भी पिकार की इस्तलावकती प्रमुक बिसेस्ता है लोक तक जील आपकी इसी संखला में अवस्तेत है मडीपूर पहाड़ीयों की संखला उत्तरी कचार उत्तरी कचार पहाड़ीयों पहाडी छित का दिक्तम भाग मेगालाय तथा उत्तरपूर्वी सेणियों में अवस्ते थे इसका मिजो पहाडिया पहले लोसाई पहाडियों के नाम से इसे जानते थे आप लो सेडी नुमा इस्थलाक्ती इसकी विसेशता है हिमालय का अनुदेर्द विभाजन हिमालय पहरिया इसे हमाद्दिरी भी बहते हैं हिमालय सेखला का तुरूत्तर भाग आपका 6000 मीटर की उसत उचाई के साथ विसकी उच्चेतम सेखला है याद रखिए जो भी आपकी उच्चेतम चोटी हैं यह सभी आपकी हिमालय में हिए इसमें आपने देखा हुगा माउंट एवरिष्ट नैपाल में 8848 मीटर मकालू 8848 मीटर मसालू 8156 मीटर अन्यपूर्णा 8078 मीटर भारत अधीकिर सर्वोचोटी हाथ की कंचन जंगा लेकिन अगर उचे की भारत की सबसे उची चोटी तो आपकी केटू है क्योंकि यह पीओ के वाले हिस्से में हैं टीक है लगू हिमालय इसे हिमाच्यल हिमालय भी कहते हैं आप लोग जो देहरादूंद्वारा सिबालिक सेनी से अलग होता है कई पिसित परवर्ती है परट्यक इस्थल जैसे कांगड़ा हो गया धरमसाला डल हो जी यहीं इस्थे थे आपकी लगू हिमालय में फिर आपकी सिवालिक सेडी है काई है जम्हू कस्मीरे 150 क्लोमीटर से अवनाचल्पदेश में 8-15 क्लोमीटर तक और 2400 क्लोमीटर तक विस्तार हो थे यानि कि आप देखते हैं जम्हू कस्मीरे में 150 क्लोमीटर चोड़ा है और औरणाचल पिदेश में जाकर यह आठ से पंद्रे किलूमीटर रह जाता है इसकी उत्री सीमा मुक्षेप प्रचेप ब्रहन से जो बाहे हिमाले को लगू हिमाले से अलग करता है इसकी दच्छडी सीमा भारतिय गंगा का मैंदान है यह ओक हिमाले यह फिर बाहे हिमाले भी कह पहलाता है परवसिंखला का सबसे नवीन तमभाग जो ब्रह्मपुत से सिंदू तक फैला हुआ है ब्रह्मपुत नदी से सिंदू तक अब हम बात करते हैं भारत का उत्तरी मैदान के बारे में फूर पश्चेम विस्तार 2400 किलूमीटर यदि सिंदू के मैदानी बात को सामिल किया जाए तो यह 3200 किलूमीटर औस लंबाई इसकी लंबाई है औस लंबाई ही बात करें तो 150 से 300 किलूमीटर इसकी औस तो प्रवत्तों के उत्तरी चाप के बीज सिंदू के मुहाने से लेकर गंगा के मुहाने तक फैला हुआ है आपका भारत का उत्तरी मैदान यह जलोड प्रक्रिती का है तथा यह बागर यानि की पुराना जलोड खादर यानि के नया जलोड नदी तल में भावर तथा तराई से बना हुआ है यह चेथ मैदानी भाठ का उपचे विभाजन की अगर हम लोग बात करें तो राजिस्थान का मैदान इसका विस्ता 650 किलो मीटर लंबा है और सच चोड़ा इसकी 250 से 300 किलो मीटर 250 से 300 किलो मीटर थार या फिर विसाल भारती मरुस्तल पश्टमी राजिस्थान में बेहत भारती मैदान का पश्टमोत्तर छेथ थे आपका याद रखिए थार मरुस्तल आपका पाकिस्तान में कुछ इसका इस्सा पड़ता है भारत में भारत का राजिस्थान वाला इस्सा यहीं है अड़त्सुस्क मैदान जो थार मुरुस्तल के पूर मैवस्ते थे इसमें राजिस्थान बांगर कहलाता है इस छित में दच्छट पर्षिम में रह बैने वाली एक मात नदी आपकी लूनी है कौन सी है? लूनी लूनी बेसंग के उत्तर में सामर, कुचामन, डिड़वाना, मत्पून, जीलें आपको देखने को मिलती है यह आपकी राजिस्थान के पास फिर आपका पंजाब हर्याना कमयदान इसके विस्तार की बात करें तो उत्तर पूर्ष से 10-6 पश्चिम तक 640 किलूमीटर गनगा का मैदान चाड़ इसके बिस्तार की बात करें तो 1200 किलो मीटर लंबा और 300 किलो मीटर चोड़ा है बेहत्तम विसार मैदानी भाग उत्तरपदेश बिहार पश्टे मंगाल होते हुए दिल्ली से कोलकाता तक फेला हुआ है गंगा तथा इसकी सायक नदियां जैसे आपका यमना हो गया घागरा हो गया गौमती हो गया कोसी हो गय बड़ी मात्रा में जलोड़क जमा करती है जो इस बड़ी मैदानी भाग को अधिक पूरवरक बनाती है कैसा बनाती है अधिक पूरवरक ये पश्टे में आपकी गंगा यमना द्वाब का निर्मार करते हैं इस द्वाब के पूर में रुहेल खंड का मैदानी भाग है जो भॉंड में अबद के मैदान के साथ मिल जाएता है ब्रंपुत का मैदान है किसा ब्रंपुत्य का मैदान है मं लंबाई 720 किलूमीटर है चोणड़ाई 80 किलूमीटर है लंबाई 720 कलूमीटर 14 असी किलोमीटर है निम्न इस्तर पर मैदानी भाग जो ब्रह्मपुत नदी तंद द्वारा नेर में थे उत्तर में पूर में हेमाल है अर्माचल पिदिश पूर में आपका पठोई भूं तथा नागा पहाडिया गारोखासी जानतिया तथा मेकिर पहाडिया पर्चिम में नि आइदान देखने को मिलता है उसके बाद है आपका प्रयदीपिय पठार परवर्तिय भाग इसे पॉइंट को याद रखी प्रयदीपिय पठार तो उसमें एक परवर्तिय भाग है इसमें आपकी अरावाली सिंखला है कुल लंबाई इसकी 800 किलोमीटर उस्चितम चोटी की की बात करें तो आभू परवत का गुरू से करें इसकी उचाही है 1772 मीटर 1772 मीटर के कुष्टेश आपका कईवार बन चुका है MPPSC में कईवार पूंचा गया है तो अरावली सिंखला की सबसे उटी चोटी काउंची है गुरू से कर यह आपकी आभू परवत पर देखने क को मिलती है कि भारत में उत्तरपूर से द्रच्चे परच्चम तक 20 और तथा राजिस्थान के अर्थ मरूस्थाल चेट से अलग करता है यह अप्सृस्ष्ट परवत का है किसा अप्सृस्ष्ट परवत का उधारन बिस्किप राचिनतब मोड दार परवत मैंसे एक है मैं इ जितना हो जितने से जदिक से जदिक मौक टेस्ट लगाएं क्योंकि आपको देखिए इस को आप कभी नहीं भूल पाएंगे कि अरावली सिखर की सबसे उची चोटी गुरू से करें क्योंकि ये कुश्चन के फॉर्म में बता दिया गया आपसे कि इस तरह का कुश्चन दच्डी मुख भूमी से अलग करता है या बलुवा पत्थर शलेटी पत्थर इस पेटी से निर्मे थे इसके दच्चन में नर्मदा नदी भ्रैंस गाटी में बहती है या उत्तरी तथा दच्डी भारत में जल्विभाजक का कारिण करता है सत्पोडा सिंखला और सत उंचाई समद्ध तल से 1030 मीटर है पूर्व पश्चिम दिशा में दच्चड दच्डी बिन्द तक बिस्तारे थे नर्मदा तापती नदी के बीच अबस्तित्या की सत्पोडा सिंखला एक कई बार कूच लिया गया है कि सत्पोडा सिंखला किन कि नदीयों के बीचे नर्वदा तापती नदी के इसका प्यारम आपका प्रश्चिम में राज पीपल पठार से सुरू होता है महादेव होकर यह मैकाल सेड़ी तक फेरी होई है फिर्यापकी मैकाल सेड़ी सत्पोडा तंद का पूर्वी भाग मध्यपदेश में अवस्ते थे अमार कंटक इसकी उच्चितम चोटी है फिर्यापका नेलगिरी परवत या पूर्वी वपश्चिमी घाट का मिलन बिंदू है आपका नेलगिरी परवत तो आपसे पूचे कि पूर्वी वपश्चिमी छोटी डोडबेटा का मिलन बिंदू कौन्सा है तो नेलगिरी परवत का उचछितम चूर्टी ॡोडडबेटा क्या है डोडबेटा है इसकी उंचाई है 2697 मीटर तो याद रखना नेल गिरी परवत की उच्चितम चूटी कौन से है डोडा बिटा यह परवत दच्चित पठार्म से एक दर्दा द्वारा अलग होता है जिसे आप लोग पालगाट कहते हैं क्या कहते हैं पालगाट एक कुश्चेंस आपका कई बार बन चुका है देखिए अन्ना मलाई परव अब द्वारत की उच्चितम चोटी अनाई मुडी आपको देखने को मिलती है तो याद रखिए दोदा बेटा द्वारत की दूसरी बड़ी चोटी है पहली बड़ी चोटी आपकी अनाई मुडी है इसकी उच्चाई है 2695 मेटर 2695 मेटर अब याद हो गया होगा अखको द्वारत की सबसे उची चोटी गोंसी है अनाई मुडी इलाई ची परवत ये प्राइदी भारत की द्वारत की द्वारत की द्वाग में अवस्ते थे नीच तथा सिष्ट चटानों का बना गया राजमहल परवत अब चलते हम लोग पश्टमी घाट पर कुल लंबाई इसकी लगभग आपकी 1600 किलमीटर है औसत उंचाई 1200 मीटर है ठीक है पश्टमी मैदानी भाग से लेको कर महादुईपी ये दश्चेतम बिन्दू कन्याकमारी तक बिस्तारित आपका पश्टमी घाट तापी के दश्चेतम से नीलगिरी तक का भाग आपकर सहयाद्री कहलाता है इस चेतमे अधिक तंबरसा होती है और यहां की सदा बाहर बन पाये जाते हैं पश्टमी घाट पूर्वी घाट से नीलगिरी परवत से मिलती है पहड़ी हम लोग देख चुके हैं ठीक है यह प्राइदी पिये नदियों का मुख जल विभाज़त के रूम में कारिवी घाट उत्तरी उड़ीशा से भारत के पूर्वी घाट से लेकर होकर नीलगिरी परवत तक आपका इस विस्तारे थे इसका विस्तार है पूर्वी घाट का महा नदी और गोदावरी के वीच यह पूर्वी घाट की उच्चितम चोटी महंदगरी है 1501 मीटर याद रखिए इसे भी पूर्वी घाट की उच्चितम चोटी महंदगरी है नल्ला मल्ली परवत किष्णा और पेनारू नदियों की वीच वस्ते थे अब आपका प्रादी पे पठारी भाग प्रादी प्रवती भाग दे चुके हैं पठारी भाग देखी लिए बुंदेलखंड भांडेर वगेलखंड मालवां का पठार यह उच्चपूमी नर्वदा भरास घाट प्रादी के उत्तर में अवस्ते थे आपकी बुंदेलखंड का पठार केंदरी यह उच्चपूमी का एक भाग है वह आपका ग्रेनाइट और नीश का बना हुए है अगर आप बुंदेलखंड के हैं तो आपके लिए बहुत ही माल्तून है ग्रेनाइट और नीश का बना मालवा पठार बिच्चे पर लावा पठार का एक उधारन है जो काली मिट्टी से धका हुआ है मेगाले पठार यह गारो खासी जैंतिया पहडियों से बना हुआ है यह सबसे जान्दर बाहर बर्सा होती है मेगाले मिट्टी है मुल लूप से प्रैदी पठारों प्रैदी ये पठार की मुख खंड सी अलग करता है गारू राजमेल ददा है फिर है आपका छोटा नांगपूर का पठार चोटा नांगपूर का पठार उच्चितम चोटी की बात करें इसमें तो हजारी बाग पठार में पारसनात है इसकी उंचाई है 1365 मीटर इससे आपका गुश्यंस एक बार नहीं कई बार बन चुका है चोटा नांगपूर की पठार की सबसे उच्चितम चोटी क्या है पारसन कहां इसते थे हजारी बाग पठार में जारकंड के बाग समीबर्दी मद्विदेश पश्मी बंगाल इसमें समाहे था कि छोटा नांगपुर के पठार में इसमें दच्छन में राची का पठार उत्तर में हजारी बाग का पठार उत्तरपूर में राजमहिल पहाडियां समले हैं छोटा नांगपुर का पठारकी मुखविस्यस्तां में से एक पार элем है यानि कि इसकी मुखविस्यस्ता क्या है पार भूंगी खनेच संसाधन में प्वित जुरता है है जिसके कारण भारत का रूर भी कह जाते बारत का रूर की सिखा जाता है आपका छोटा नांगपुर की पठार को छोटा नांगपुरुक का पठार पांच पठारों यह था पाट पठार राची पठार हजारी भाग पठार कोडर्मा पठार ब्रह्मा पठार बाहे पठार में बटा हुए है फिर आपका दक्कन का पठार प्राइदीब में सद्पोडा सिंखिला कि दच्छडी भाग को दक्कन का पठार कहा जाता है दक्कन के पठार का उत्तरी पश्चिमी भाग बेसाल्ट से निर्मे थे लावा कच्छे थे इसमें आपका 16.30 उत्तरी अक्छांस के उत्तर में स्थित पश्चिमी भाठ महाराष्ट का पठार नांगपुर के पूरी भाग छोड़कर और मद्विदेश का समीपरती भाग करनाटक और आंद्विदेश का समलेथ आपका दक्कन के पठार ठीक है ठीक है तेलंगाना का पठार दक्कन के पठार का एक भाग जो आंद्विदेश में आंद्विदेश चेत्रों को समलेथ करता है किष्णा नदी के उत्तर में तेलंगाना का पठार आपको देखने को मिलेगा किष्णा नदी का उत्री भाग रायल सीमा की पठारी चेत में अवस्ते थे आपका फिर आपका करनाटक का पठार दक्कनलाबा चेत की दच्चन में अवस्ते थे आपका करनाटक का पठार करनाटक के पठार में आपका माल नाड तथा मैदान में दो भू आक्रिती छे थे माल नाड पश्मी गाड के निकट लगवक 64 किलो मीटर चोड़ी पहाड़ी और विच्चेपित पठारी माग मैदान माल नाड के पूर्वी भाग में अवस्थे थे आपका अब चलते हैं हम लोग तट्रीय प्रदेसों में कहां तट्रीय मैदान के बारे में पश्चमी कच्छे से लगाकर कर्ण्याकुमारी तक आपका दस से असी किलोमीटर चोड़ी पट्टी के रूम में फ्हला हुए है आपका पश्चमी पठाय कहां से शुरू हता है कच्छे से लेकर कर्ण्याकुमारी तक काठियाबार पठाट या आपका कच्छे से दच्छन में दवन तक बिस्तारित इसे कहा जाता है आपका काठिया आपसे पूछे कि पच्छमी पच्छमी तट कहां तक फैला हुए है कच्छे से कच्छे से शुरूम हुता है गोजराग के तमिलाड़ी के तमिलाड़ू के कन्याकुमारी तक जाता है इसकी चोड़ाई आपकी 10 से 80 किलोमीटर चोड़ी पट्टी के रूम में देखते हैं आ पश्मी तटीय मेंदान उर्द्वाधर गती के पईडाम सुरूप जलमगन तट का उधारन है आपका कॉंकड तट या कूरता दंतूरिक कटा चटा भागे तटीय नेमने मूमी आसमान है तथा इसमें नदी घाटियां सकरी खाडियां और परबस रेनिया आपकी सामिल है अगा मालाबार तट आपका उत्तर में गुआ से सुनु होता है दक्षड की में कन्या कुमारी तक विस्तित रहे हैं दक्षड तटीय चेत में ग्रीसन मान्सून मौसम की द्वारान अधिकतर वर्सा होती है उत्तर में गंगा की डेल्टाइब मैदान से लिकर दट्षड में कन्या कुमारी तक 1100 किलोमीटर के छेत में औसाथ 120 किलो मीटर चोणाई के साथ पहला हुआए आपका उतकल टक्त उतकल तत गंगा के डेल्टाई मैदान से लेकर महानदी के डेल्टा तक लगवग 400 किलोमीटर तक पहला हुआ आपका उतकल तट, आंध तटिये मैदान, उतकल के मैदान के दच्छडी सीमा से पुली कट जील, यानि कि आंध पिदेश तक बेश्टा रहे थे आपका, आंध तटिये मैदान, इसमें आपका किष्णा गोदावरी नदियों का बहुत बड़ा डेल्टा सामेले, जलूर मैदा का नि दच्छड में कन्यापमारी तरलगवग, 675 km तक आपका विस्तारित है, तमिलाडू का मैदान है, इसमें आपकी काविय का डेल्टा मैदान, तफ्वा इसे दच्छड भारत का गोरव भी कहते हैं, क्या कहते हैं इसे दच्छड भारत का गोरव, फिर आपकी अपवायत पहली आपकी बंगाल की खाड़ी, कुल अपवायत चित का 77 पितीसद भाग जिसमें आपके गंगा विरंपुत्य महानदी किष्णा आदली सामिल है, जो बंगाल की खाड़ी में विर्शजित होती हैं और डेल्टा कन्यर्मार करती हैं, आप जानते हैं कि अधीकतर नदिया आपकी बंगाल की खाड़ी में ही गिरती हैं, तो इसमें ये नदिया आपकी डेल्टा बनाती हैं, जिनमें आपका गंगा, पुद्ध, महानदी, किष्णा ये सभी नदी हो गए, ठीक है, फिर दूसरा आप देखते हैं अरब सागर, कुल अफवाचित का 23 पितीसद, कितना 23 पितीसद, जिसमें आपकी सिंदू, नरबदा, तापती, माही, पेरियार, नदी सावल है, इसका जलब आप अरब सागर में गिरता है, और एस्टूरी बनाती है, तो याद रखे, जो आपकी नदी पश्चमंगाल में गिरती हैं, वो डेल्टा बनाती है, जो अरब सागर म बनाती है, नहीं, हिमाला एपवातंत तीन भागों में विवाजित है, किया गया, सिंदू, गंगा नदी अपवातंत, यह आपकी नदी होगी, उद्गम यानी की जहां से निकलती है, कुल लंबाई किलूमीटर में, अपवातंत बर्क किलूमीटर में, महत्कूर साइक नद ठीक है, सबसे पहले हैं सिंदू नदी, बारत में इसकी लंबाई की बात करें, तो 709 किलूमीटर बहने के बाद पाकिस्तान में प्रिवेश करती है, तो सिंदू नदी आपके यहां 709 किलूमीटर बहती है, उद्गम की बात करें तो 5080 मीटर की उंचाई पर हिमाला चाइणाम में जो इसका हिष्सा है तिपथ यहां से निकलती है इसकी कुल लंबाई की बात करें तो 2880 al 1990 अगर Iskese के अबवुआतंत की बात करें तो कुलिका Колbig अबवातंत आपका है 11,50,000 बरक किलोमीटर लेकिन अगर भारत में बात करें तो 3,21,290 बरक किलोमीटर है इसका छे इसकी अगर सहायक नदियों की बात करें तो जासकर, अस्तर, द्रास, सेउग, स्वात, कुर्रम, सिगार, गिलगिट, काबुल, बाहेतर से मिलने वाली जेलम, चैनाव, तरावी, ब्यास, तथा सतलज है, ठीक है, इसकी सहायक नदियां हुए, तरह आपका जेलम, काउसी है, जेलम, यह कस्मीर की प्रमुख नदी है, आपकी जेलम, यह आपकी उननचास सो मीटर उचाई पर, बैरिनाग नामक स्थल से निकलती है, इसकी भारत में लंबाई की ब बात करें, बहावगी, तो 28,490 बर किलूमीटर में भारत में, इसमें बेयाद हमाले तथा पीरपंजाद सिंखला की मत्र इसका प्रवाद चित है, कस्मी की घाटी और बूले जील से होती हुए यह पाकास, पाकिस्तान में आपकी प्रवेश कर जाती है, फिरे आपकी बहुत महत्पूर नदी, चैनाब नदी, चैनाब नदी की अगर उद्गम की बात करें, तो इसका उद्गम, 4,900 मीटर की उचाई पर जासकर सेंकला की लाहोल, सुईती, भाग की निकट जहां 12 लाचा, दड़ा वस्तिते हैं, वहां से निकलती है, चैनाब नदी, भारत में इसकी लंबाई है, 1180 किलो मीटर, इसका बहुत चित की बात करें, तो 26,755 बरक किलो मीटर में, इसका बहुत भारत में, चम्बा की निकट इससे गुजरती हुई, बेहद हिमाल है, तथा पीर पंजाल किमत बहुती ही आपकी, रावी नदी, यह आपकी हिमाचल पिदेश की कुलू पहाडियों से निकलती है, भारत में इसकी लंबाई है, 725 किलो मीटर, और अपवाय चित है, इसका ब आपका 5957 बर्ग किलो मीटर है, ठीक है, फ्रे ब्यास नदी, यह आपकी रोहतांग दर्री के पास 3960 मीटर की उचाई पर कुलू पहाडियों से निकलती है, कौन सी नदी, ब्यास नदी, भारत में इसकी लंबाई है 470 किलो मीटर, और 25900 बर्ग किलो मीटर अपवा, चित है भारत में, फ्रे आपकी सतलज नदी, सतलज नदी आपकी धर्मा दर्रे के पास 4630 मीटर की उचाई पर निकलती है, 1050 किलो मीटर इसमें भारत में उचाई इसकी, सोरी, लंबाई, बहती है, 24,087 बर्ग किलो मीटर में, अपवाच हित्त है भारत में, ब्यासरी के किस्थान पर, पंजाब की स्थान पर है, इसमें मिलती है, गंगा नदी, सबस्री महत्पूर नदी है, गंगा नदी के दो सीरी स्थिरोते हैं, एक अलग नंदा, दूसरी भागी व्रती, जो कि इन दोनों के मिलने के बाद आपकी गंगा मिलाती है, अठाइसो ये गंगुरुत्ती हिमाले से निकलती है, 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 गं कुल लंबाई 2525 किलोमीटर भारत में ठीक टूटल इसका कुल अभवाचित है 9,59,602 किलोमीटर इसमें इसकी सायक नदियों की बात करें तो यमना रामगंगा गंडक घागरा कोसी बूडी गंडक बागमती गौमती सौन महा नंदा कमला दामुदर जंगली बहरम माता भंगा गोराई हुगली इलावाद में यमना के साथ संगम करती है ठीक है इसकी सायक नदियों को भी याद रखना क्योंकि कई बार कुश्चन से बंज गये हैं यमना टौनसी यमना यमना आपकी कां से निकलती है गंगा के परश्चिम में 6,316 1.4 consistent में 6, О.Н. 20.90 के निकलती है 1384 किलोमीटर इसकी किलोमीटर में इसका अब बाच्छित है 3,66,330 किलोमीटर परख कर चंबल वैग्वा करकें माता होर्ड में नदिया निकलती है चंब-वैग्वा करें चंब-वैग्वा कर गये हैं चंब-वैग्वा हैं चंब economy cycle to उचाई पर तिबड किन निकट से मद्द से निकलती है 425 मीटर किलो मीटर में लंबाई है 9540 बड़ किलो मीटर में इसका अपवाच हित पहला हुगा है बाद में नैपाल में नारायनी के नामसे पट्ना में गंगा से मिलने मिल जाती है कुल अपबाद छेत इसका 48,500 बर किलोमीटर है 48,500 बर किलोमीटर है ठीक है तरह आपकी कोसी कोसी आपकी तिब्बत एवं नेपाल से निकलती है 730 किलोमीटर इसकी लंबाई है 86,900 बर किलोमीटर छेत पल है यानि के अपबाब छेत है कोसी अरणा तमूर बाड के कारण बेहार का सोग भी कहते है कोसी नदी को इसकी सायग नदिया कोसी अरणा तमूर है गोमती यापकी पीली वीत उत्तर प्रदेश से 3 किलोमीटर की दूरी पर 1200 मीटर की उचाई से निकलते हैं 940 किलोमीटर इसकी लंबाई है 30,437 बर किलोमीटर इसका अपबाचित है साई बरवा सूर चुहा गचाई जौंकी इसकी सायग नदिया है दामुदर 1366 मीटर की उचाई पर छोटा नंग पर पठाल से निकलती है बालू मट के पास से 541 किलोमीटर की लंबाई है 22,000 बर किलोमीटर में इसका अपबाचित फैला हुआ है गार्टस, कौनार, जमूनिया और बराकर इसकी सायग नदिया है सौन नदी यह आपकी अमरकंटक से निकलती है, MP से 740 किलोमीटर इसकी लंबाई है 17,900 बर किलोमीटर में इसका अपबाचित फैला हुआ है पठना की सवाब के पास मनेर स्थार पर गंगा में गिरती है सायग नदिया, इसकी उत्तरी कोयल है और पुनपुन है याद रखें सौन, आपकी गंगा में मिलती है सरे आपका ब्रम्पुत अपवाचित अभी गंगा अपवाचित और सिंदूग चित देख लिया अब देखिए आपको ब्रम्पुत अपवाचित उत्तर की ओर से यह नदी हो गया, उत्तर को लंबाई अपवाचित तंत हो गया, ब्रम्पुत में और इसकी सहाइट नदियां उत्तर की ओर से सुबन गिस्तरी निचले भागों में लोहित की नाम से जाने जाती है, यह आपकी तिबबत में इसे निकलती है चारसो ब्यालीज किलोमीटर इसका बहती है, बद्तीस जार च्छारीज अपवाचित अंत है इसका बड़ किलोमीटर में कमला इसकी सहाइट नदियां, मनास यह दच्छिड की ओर से बूरी दच्छिड ओर से मिलती है यह आपकी भूटान से निकलती है, 376 किलोमीटर इसकी लंबाई है, 37,500 बड़ किलोमीटर में इसका अपवातन्त खेला हुआ है, तोंसा उपूर इसकी सहाइट नदिया है बूडी देघांग, बूडी देघांग आपकी इसकी सायक नदिया है, इसकी सायक है नाम फूंक, नामाचिक, मानाहन तिरा धनसीरी इसकी लंबाई 354 मीटर है किलो मीटर में 12250 बग किलो मीटर छेत फल इसका छेत में अपवातन थे दिहांग लांग दीफू कल्यान नंबर इसकी सायक नदिया है बंगलादिस में बरंपुत्ते से मिलने वाली नदिये तो आपकी तिस्ता से किम से निकलती है 309 किलो मीटर की लंबाई यह 1244 इसका छेत्पल हो गया रजनी बेहत रड़नीत रंजीत लिस गिस खेल घेल इसकी सायक नदिया है ठीक है अब आपका प्रैदीपी नदियों का अपवातंत प्रैदीपी अपवातंत यह हिमाल है अपवातंत से पुराना है पश्मी घाट बंगाल की खाड़ी में गिरने वाली प्रैदीपी नदियों अरब सागर में गिरने वाली प्रैदीपी नदियों के बीच जल विभा कंटक्ट से निकलती है तेरे सो बारे किलूमीटर इसकी लंबाई है अंठानवे हजाद 796 वरक किलूमीटर इसका अभवात अन्त है और मद्देश में अधिक तरवार कुछन से बनते हैं इसकी सायक नदियों की बात करें तो बरने बेयार सेर दूदी सककर तावा हिरन तिंद करती है यह भी मद्देश से ही निकलती है 724 मीटर किलूमीटर इसकी लंबाई है 55145 वरक किलूमीटर में फेला हुगा इसका तंत पूर्णा बेतुल लावडा बादूर पाटकी गंजाव धर धत्रंज वोहाड बोरी अनभोरा खुरसी कापरा सिपरा पंजारा गार्जा ख पुली अनेर अड़ा वती गोमल हर्की वालूर वाले इस इसकी साहिक नदिया यह आपकी दोनों डेल्टा नहीं बनाती है अरुप सागर में मिलती है क्या करती है एस्टवरी का निद्मार करती है लूनी यह आपकी अजमेर में अजमेर से निकलती है कहां से अजमेर से अजमेर जला आना सागर से निकलती है इसकी लंबाई 320 किलूमीटर है 37,250 बरत किलूमीटर च्छितफ़ल इसका मतलब अभवासंत पहला हुए सुकाई सूकरी और जबाई इसकी साहिक नदिया हुए फ 320 किलूमीटर में बहती है 21,895 पर किलूमीटर इसका अपवासंत है बाकल जबाई मित्री सेही हरोनाओ हत्माही वाटरक मेस्वा इसकी साहिक नदिया है अब बंगाल की खाडी में पूर क्यूर वहने वाली नदियों की बात करें तो इसमें महानदी है आपकी महानदी आपक 275 में, किलूमीटर में इसकी लंबाई है 1,41589 बरक किलूमीटर स्चेत पल में इसका दाय किनारे पर जोंग ऑ और ओंक टेल इसका दाय किनार अधिया इसकी साहाएक नदिया आपको याद रखने है क्योंकि उनसे ही questions बनते हैं ब्रमडी ये राची जिले में नरगी गाउं के पास से निकलती है 800 km की लंबाई है 49,033 बरक किलोमीटर मतलब बरक छेत फल में इसका अबवातन्त है कूरा संकेन टिकरा इसकी सायक नदी बरक किलोमीटर में इसका अपवातन्त फेला हुए कोची करूबा इसकी सायक नदी गोदावरी अपवातन्त गोदावरी अपवातन्त गोदावरी इन नासिक की तेमबग से निकलती है 1465 किलोमीटर चेत फल में फेली मतलब किलोमीटर इसकी लंबाई है 312,812 बरक किलोमीटर इसका अपवातन्त है नेमलिकि सभी नदिया इसमें मिली हुए पैनगंगा यह आपकी गोदावरी की सायक नदिया है पुल्डाना सेंडी 676 मीटर किलोमीटर में इसकी लंबाई है 23,095 बरक किलोमीटर इसका अपवातन्त हो गया पस अर्मा अरन इसकी सायक नदिया हुए बैनगंगा यह आपकी सिवोनी से नकलती है 609 किलोमीटर इसकी लंबाई हो गई 16,093 बरक किलोमीटर में इसका अपवातन्त पहला हुए पैंच बाग अंधारी इसकी सायक नदिया हुए वर्था बैतूल जला से नकलती है 483 किलोमीटर इसकी लंबाई है 24,087 बरक किलोमीटर इसका अपवातन्त है बुन्दा, बैंबेला, पैंगंगा इसकी सायक नदिया है इंदावति, इंदरावति काला हंडी से निकलती है 531 किलोमीटर इसकी लंबाई है 41,665 किलोमीटर इसका बरक चेतफल में इसका अपवातन्त है नारंगी कोड़ी बंदिया नदिया इसकी सायक नदिया इस अभी आपकी गोदावरी की सायक नदिया है फिर आपका किश्णा अबवातन्त इसमें किश्णा नदिया महाबले सुर के उतर में 1380 मीटर की उचाई पर निकलती है उचाई गिर्टिये मिलती है और इसका लंबाई की बात करें तो 14 किलमीटर है 2,99,948 वर्ग किलमीटर हो में इसका अपबातन्त फेला हुए निमले की सभी साहिक नदिया है गाट पर बाद ये पश्चमी गाट से निकलती है 283 किलमीटर की लंबाई है 8,839 वर्ग किलमीटर चितफल में इसका अपबातन्त है हिर्यान नक्षी और मार्कन डियू इसकी साहिक नदिया है माल पर बाद ये भी आपकी पश्चमी गाट से निकलती है इसकी लंबाई 303 किलमीटर है अपबातन्त इसका 11,549 वर्ग किलमीटर है चितफल भीमा पश्चमी गाट से निकलती है 8001 किलमीटर की लंबाई है 76,614 वर्ग किलमीटर में इसका अपबातन्त है मूला, मूथा, गोड, नूरा इसकी साहिक नदिया है तुंग भग्गा, तुंग बद्रा पश्चमी गाट पहाड की चोटी से तुंगरा और कांडूर से बद्रा से निकलती है दोनों, दोनों एक मिलका तुंग बद्रा कहलाती है 640 किलमीटर की लंबाई है 17,417 वर्ग किलमीटर इसका अपबातन्त है वराडा और हगारी इसकी साहिक नदिया है मोसी मोसी इसकी इस मेड़क जला से निकलती है 240 किलमीटर इसकी लंबाई है 11,202 वर्ग किलमीटर यानि कि 11,202 वर्ग किलमीटर इसका अपबातन्त है अलेरू इसकी साहिक नदिया है कावेरी अपबातन्त या की कावेरी ब्रह्मागरी पहडियों से निकलती है 805 किलमीटर इसकी लंबाई है 87,900 वर्ग किलोमीटर चितफल में इसका अभवातन्त कहला हुए निमलिकित सभी नदियां इसकी साहिट नदिया है हमाबती यापकी मुद्गिल तालुका में पश्चिमी घार से निकलती है 183 किलोमीटर इसकी लंबाई है 5200 वर्ग किलोमीटर इसका अभवातन्त है यागाची, अलगर इसकी साहिट नदिय है भवानी, सायलेंट घार्टी जंगल से निकलती है 216 इसकी किलोमीटर में लंबाई है 7144 क्या इसका अभवातन्त किलोमीटर है स्रोथनी, कुंडाय, कुंणूर, मुवर इसकी सायक नदिया है तो यह थे आपर अपवारतन्त अब हम बात करते हैं भारतिये जलवायू के बारे में भारत की जलवायू एक दसाओं का बाइडन बार्ष से क्रितू चक्य के द्वारा किया जा सकता है वर्स में चार प्रमु करितू है क्योंको जोथे खाहिक सीतिरितू यह आपकी दिसंबल से फ्रवरी के सुसक्रितू को आप लो सीतिरितू कहते हैं ठंड का मॉशम उतरी मैदानों में उच्छ बायूदा बायू का चलन इस्थल से समुतिकी और और दच्छिट से उत्तर की और ताम्मान की कमी देखी जाती है इसमें सीती रितु में सीती रितु में देश के उत्तर पूरी भाग में छीन उच्वाई विदाप्छेत बना जाता है कैसा बन जाता है उत्तर पूर्वी वाग में छेन उत्च वाईवदाब छेत बन जाता है पवन की दिसाब की गंगा गाटी में उत्तर पश्चिमी या फिर पश्चिमी गंगा ब्रमपुत की डेल्टा की पिदेश में उत्तरी ओर हो जाती बंगाल की खाडी मेत van की वर इनकी दिशा उत्तर पूर्वी हो जाती है कभी-कभी चक्वाती है आवधाबों के कारण बिगन पड़ जाता है जिन्हें पुच्छमी बिच्छोब कहते हैं क्या कहते हैं? पुच्चमी बिच्छोब कहते हैं इनसे उत्री भारत में वर्सा होती है आपकी इनसे उत्री भारत में वर्सा देखने को मिलती है तथा उत्तरपूर्वी व्याबरिक पगनों से भारत के तमेलाडू को लाप पहुचता है जैसे चैन्नाई में परियाप्त वर्सा होती है आपकी फिर आती है गर्मी की रितु य ताब मन बढ़ता है वाईवदाब घट जाते हैं मई की अंतर तक एक लंबा संक्रा निम्ने बाईवदाब छेच ब्यक्सुत हुथ है जिसे मांसून का निम्ने बाईवदाब गर्द करते हैं इसका विस्तार आपका खेदी रीडाजिस्थान से पटना भीहर तक रहता है देश के उतर पश्च्मी भाव मे निम्ने बाईवदाब की गर्द के केन में दोपहर के बाद सुस्क एभम गरम हवाय चलती है इनके बाद हल्की भरसा भी होती है कभी कभी स्थानी तूफान के समय बहुत तेज़ हवाय चलती है मुशला हदार बरसा देखने को में मिलती है ग्रीस मृतू के अंत में केरल और करनाटक के तटिये भागों में मानसुन से पूर बरसा का होना स्वभावी सी बात है बंगाल और असम में उत्तर पश्च्मी और उत्तरी पवनों के द्वारा बरसा की तेज बहुचारे होती हैं कहां बंगाल और असम में आंगे आपका मानसुन सब्द की उत्पत्ति अर्वी भासा की मौसिम सब्दे से होई यह आप मानसुन कहते हैं न कि मानसुन आ है तो आपकी अर्वी भासा की मौसिम सब्दे से हुए जिसका ताथ पर होता है मौसम रेतु बारत की जलबायई वी ऊस्ट कतीवन दिए मानसुनिया भारत की जलबायई यह जै किस तरह किया उस्ट ने कटी बन दिये मान सुनिए गर्मी माओं में पश्टमी मरूस्थल में ताब क्रम कई बार 50 डिगरी celsius कोईशपर्स कर लेता है जबकि सर्दियों में लेकि आसपास ताब मान माईनस 42 डिगरी celsius तक गिर जाता है यानि कि अधिकतम आपका 50 डिगरी celsius तक देखा गया है और ने उर्तम आपका 42 माइनस 42 डिगरी celsius तक देखा गया है देश में बर्सन उपकी मात्रा में अंतर है यानि कि देश में अलग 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 चेत्रों में अलग अलग बर्सा की मात्रा देखी जाती है जैसे मेगाले, यहां सबसे जानदा आपकी वर्षा देखने को मिलती है मेगाले की खासी पहाडियों में इस्तेत आपका चेहरापुजी और मौसन राम याद रखिए मौसन राम और 122 शेक वर्षा यहां 1080 cm से जानदा देखने को मिलती है इसके भी पिरित आप लोग देखने हैं राजिस्थान की जैसल में में आसत बार से बर्सा 12 cm देखने को मिलती है एक तरफ आप देख रहे हैं मेगाले में मौसन राम में अग्षी विशा की बात करें तो 112 से 125 सेंटीमीटर के बीच रहती है 112 से 125 सेंटीमीटर दच्छड पश्चिम मानसुन एक जून तक केरल तठ पर पहुँच जाता है तथा 10 से 13 जून तक मॉंबई तथा कुलकाता में पहुच जाता है 15 जुलाई तक संपूर भालतियों महादी में सक्क्रिय हो जाती है देश के अधिकांस भागों में बरसा जून और सेप्टमबर की बीच होता है किन्तु तमिलाडू के तटिये पिदिस में पिदिसों में बरसा सरदित्यू और तथा अथवार जाडों के बाद आरम में देखने को मिलती है दश्चन पश्चन मानसून यह आपका सबसे महत्पूर मानसून है इसी से अधिकांस भागों बरसा होती दिखती है आपको दश्चन पश्चन मानसून की अधिके दवरान तमिलाडू सूखा रहता है क्योंकि यह अभिष्टी छाय चित में पढ़ता है आपका आने वरता मानसून की बात करें हम वो तो यह जुलाई से सेप्टमबर तक पूरे वर्स का गितरन आसमान उत्तरपश्चन में मैदानी भागों में आयुदार और निम्न दच्षडी गुरारदों की ब्यापारिक पवनों का खिचा होता है याद रखिए यह सबसे पहली केरल में आता है और सबसे बाद में केरल में ही खतम होता है जम्भू कस्मीर के छित में सबसे बाद में पहुँचता है वो सबसे पहले खतम हो जाता है वह सी मानसूड हिंद महा सागर में विश्वत बिर्थ को पार कर ये हवाएं बंगाल की काड़ी और अरब सागर में आ जाती है विश्वत रेखा पार करते ही इनकी देशा दच्छे पश्चम हो जाती है इसलिए ने हम लोग दच्छर पश्चे मान सुन कहते हैं बारतिय प्राइदी में इसकी दो साखाएं हो जाते हैं कौन? अरब साखर की साखा और दूसरी है बंगाल की खाड़ी की साखा अरब साखर की साखा के सामने पश्चमी हटों गाट परवतों का अरोध आ जाता है इसी कारण सहयाद्दी के पवनमुक धालों पर भारी बरसा देखने को मिलती है गारो जैनतिया ये खासी खासू ये जो पहड़ियां इसी कारण आपकी मौसन राम में बरसा देखने को मिलती है क्योंकि ये अरोध के रूम में बादियों के सामने आ जाते हूं बरसा अदेख होती है मद्विदेश दक्कन के पठार पश्चमी राजिस्थान अरावली की परवत सेड़ी हिमालय के पश्चमी भाग में बरसा आपकी अरब सागर की साखा से अधिक जबकि बंगाल की खाड़ी से साखा के कारण भारत के उत्तर पूर्वी भाग में बरसा देखने को मिलती है तो याद रिठना मद्विदेश के दक्कन, मद्विदेश दक्कन के पठार पश्चमी राजिस्थान अरावली की परवत सेखला परवत के पश्चमी भागो में आपके अरब सागर से की साखा के वर्षा होती है पीछे हटना मांसूद अक्टूबर नमंबर तक मांसू निमन बाईवदाप का गर्द कमजोर पढ़ जाता है उसका इस्थान कुछबाईवदाप ले लेता है नमंबर के प्यारम में उत्तरपश्चिमी भारत का निमन बाईवदाप्शेत बंगाल की खाड़ी में इस्थानातीत हो जाता है ये साओधी में अंदमान सागर में चक्कबद बनने लगते हैं कहा अंदमान निकों सागर में। इससे कुछ दशडी तरागती कि पूर्वी तटों को पार कर जाते हैं। इनके द्वारा इस छेत में ब्यापक बर्सा भी होती है, कोरोमंडल तटप अधिक्तम बर्सा इनी चक्कवातों एवं आउदावों से होती दिखती हमें तो आपके भारत में बन, बन आपके तीन पेकार के होते हैं, कौन-कौन से सुरक्षित बन यहां ब्यक्षों की कटाई एवं पसुगों की चराई बिल्कुल वर्जे थे, यानि की पिती बन देते आपकी, कां सुरक्षित बनों में ब्यापारिक बन यहां लाइसेंस प्रॉक्ट लोगों को ब्यक्षों की कटाई ऊपसमों की चराई का अधिकार प्राप्त होता है। ब्यापाईक बनों में नवीनतम बन इस पेकार के बनों के अधिक्का अंत्रकत मिट्टी की सुरक्षा उकटे हुए छेत्रों को फिरसे बसाने के कार किये जाते हैं सबसे पहली राष्टी बननीती की बात करें तो 1988 के अनुसाल देश के 33 बाग पर बन होने चाहिए सीधा सा मतलब है कि राष्टी बननीती आग की जो 1988 है इसके अनुसाल जैसे यह आपका 100% छेते हैं ठीक है तो इसके 33 बाग पर बन होना चाहिए अपने समझ रहे हैं इसलिए वह अर्थमार में आपकी बात करें तो 21.233 पर बन है कितना 21.233 याद रखिए यह सांकडे आपकी बदलते रहते हैं जब बन रिपोर्ट आती है तो उसमें बदलते रहते हैं लेकिन यह नहीं बद लेग 23.23 बाग पर बन होना चाहिए उन्डी 108 से की बन नहीं थी गए अपसार। 60.23 बन परवतिये चित्रों में देखने को मिलते हैं 25.23 मैदानी चित्रों में अगर चित्रों की अनुसार बन्दा च्छादीत पिदेशों की बात करें तो घंटे किरम में सबसे जाना बद पिदेश फिर राडवा चल पिदेश चतिस गड़ महराष्ट उडीशा में देखने को मिलती है एसर आई आई एस एप आर यह रिपोर्ट होती है इसकी बात अगर हम लोग करें 2019 में अभी रिपोर्ट आई हुई थी आपकी ठीक है तो उसके कुछ आकड़े बता देते हैं आपको और जब भी पेपर देने जा रहे हों तब आप लोग इस तरह की जो भी रिपोर्ट आती है उसे भी देख लिया करेंगा क्योंकि क्या होता है कि उससे आपको कुछ चंस बंते रहते हैं तो तीक है तीस दिसंबर 2019 को भारत इस्तित रिपोर्ट जारी की गई जो इस सिंख्ला में आपकी 16 भी रिपोर्ट है कौन सी 16 भी देहरादून इस्तित भारती इवन सर्विक्षन जो आपका भारती इवन सर्विक्षन देहरादून है इसके द्वारा पितिक दो बर्स पर सुदूर संबेतन आधारित उपग्रे चितन की मात्यम से डेश में बनों और व्यक्षों की इस्तिती पर भारत इस्तिती रिपोर् उपग्राइस सोट सेट टू उपयव किया जाता है सहयुक्तराष्ट खादेवं तिर्शी संगतन की रिपोर्ट के अंसार भारत को दुनिया के उन दस देशों में आठ वास्तान दिया गया है जहां बारसेक इस्तर पर बंचेत्रों में सबसे जानदा बिद्धी देखने को मिलिये उसमें भारत आपकी आठ वे नंबर पर ठीक है अंतराष्टी इस्तर पर सेटराष्ट खादेवं किर्शी संगतन द्वारा बंच साधनों के स संद्रों में हर पांच वर्स में एक बास एक बार रिपोर्ट की जाती है सबसे ताजा रिपोर्ट आपकी 2015 की है जो 2011 से 2015 की लिए पिकासित की गई थी कि अभी अगर हम लोग इस रिपोर्ट की बात करें 2019 की आई एस एफर की तो इसमें देश में बनों और व्यक्चों से अच्छादित खुल चेतफल आपका आठ लाग साथ जार दोसो चेतर बर्ट किलोमीटर है यानि की 24 देसमलों 56 पितिश्ट बात पर भोगोलिक चेतफल में बनों का हिस्सा की बात करें तो ये साथ लाग 12,249 किलोमीटर है यानि की 21.66 पितिश्ट बेक्चों से अच्छादित चेतफल की बात करें तो 95,27 बर्ट किलोमीटर है यानि की 2.89 पितिश्ट जेगेंगेंगेंगेंगे 3,9sheetra Lum loves 56 जाले 112 किलो needing it स्भाव 8iben जाले 113 किल são यह आपकी 0.653 की वित्थी है भोगोलिक छित्फल में बनो और व्यक्षार उपर का हिस्सा की बात करें तो 24.563 की वित्थी देखी गोई अगर 2000 भारत बन रिपोर्ट इस्तिती रिपोर्ट 2019 का राजवाई आकड़ा देखें तो 30 के संदर में सरवाधिक बनावरण वाले राजजाप की मिजूरम दूसरे परमिच अरुणाचल पिदेश तीसरे रममर परमेग आले अगर हम लोग सरवाधिक 26 फल वाले राज़यों की बात करें तो आपका मद्द पिदेश उसके बाद अरुणाचल पिदेश उसके बाद छे आपका 36 गड़ है इनी से क्वेश्चन पूंचे जाएंगे तो आपको याद रखना है इस तरह कि जो भी रिपोर्ट जारी होती हैं तब आप लोग देख लिया करें है इमारती लकड़ी बनका एक मत्वून उत्वादे जिसका उप्यूब्यापक परमाने पर निर्माड कार उद्ध्यों के कच्छे माल और इनन और इनन के रूम में मुक्रूप से लिया किया जाता है जैसे रेलबे के सिली पर कागज तक था बोर्ड कड़ी फर्नीचर गौन चिचली से आपका यह बिम चिंगम है चिंगम इस्पूस से रेयों बस्त तो आपको तुरू टूप त्री याद रखा करिएगा है इसी से आपके कुष्ण्स पूछेजा सकते हैं चेथपल की दरिष्टी से सरवादिक बनावरन वाली संग सातसित चेतरों की बात करें तो अंदवान चेथपल की दरिष्टी से अगर नि लबड़िये जल में उकते हैं कि जानमाल की रख्ण में सहयूख करती हैं क्योंकि इնकी जड़े मोर्टी सब्सक्राइब भारतिय बन रेपोर्ट 2013 रहे मैं इसे 3,30 देखी गई थी कितना 3,30 देखा गया था भारत में सरवादिक मैंगो बनों की बात करें हैं अगर सबसे जान्दा की बात करें तो यह कहा है पष्चे मंगाल में सबसे जान्दा 21 ho 55 mm 700 में देखा जाता है गुजरात में दस्टाव अंठावन निकुर्वार में 670 Willãy 332 में देखा जाथ अच्छे मंगा राज में इन्हें और आAbsnine में인이 अपudenस्क कहते हैं एन्हें क्या संदर्वन भी आप लूग में कि आ कि याद रखें में संदर्वन गेंटा कि संदर्वन है चलते ही आगे हमलोग और 2000 अभी जो नई मेंगो बनो की इस्तिति आई इसमें आपका एक दस एक दस अमलोग दस पितीसत की बित्थी देखी गें थी ठीक है यह बारत में बनो की पिकार और यह से उत्पात में प्राप्त उत्पाद की बात की जा रहे हैं बंसपती छेत हो गया more और बेक्च हो गया ऊच ने कटी बन दिये सम नम सदाबहार बन 900 मीटर से नीचे वाले छेत में पश्ट में उत्तर घाट में पश्ट मोत्तर ततिय भूबाल उत्तर पूर्वी भाल में देखने को मिलता है इस से आपको कटोर लकडी वाले बेर्च रोजबुड महोर गनी, एवोनी, अवनूस, बासरवड, सेंकोनाधी मिलते हैं उस ने कटी बन दिये सुस्क सदाबहार बन या कि असम पश्ट मंगाल तटिय उडिशा, पश्ट मुत्र घाट और संकीर पट्टी का निर्मार करता है सदाबहार बन पूर्वी सीवा पर भी देखने को मिलते हैं पढ़णेपाती और सदाबहार, पिकार, कमुक बेच, कदम, रोजबुड, काजू, चमपा और आमेड उस्टन कटी बन दिये पढ़णेपाती बन ये आपके पश्चिम मंगाल, उडिशा, मद्धपिदेश, कपूर्वी भाग और छोटा नांगपूर के पठार में देखने को मिलते हैं उत्तर में बर्स, मद्ध, तथा पश्चिमी भाग में टीक, दच्छुडवित्तर भाग में चंदन, सिसू, सीसं, मगवा नेम और खेर आदी देखने को मिलते हैं उष्निकटी बंदी और कांटेदार बन, आंत्रिक पठारी भाग, पूर्वी राजिस्थान, पूर्वी और उत्तरी, पंजाब, सौराष्ट, अंध पिदेश में देखने को मिलते हैं बबूल, यूफोरिया, हुर्विया, खेर और खजूर आदी देखने को मिलते हैं मरोस्थलिय बनस्पती, राजिस्थान के पश्चिमी भाग, इवं पश्चिमी घाट के वर्ष्टी चाया पिदेश में देखने को मिलते हैं कैक्टस, कांटेदार, जाडियां इसमें सम्झेते हैं परवर्थिय बनस्पती, ये आपके हमालाय के पहाडी चेत्रों में जम्मू कस्मीर और हमाचल पिदेश में देखने को मिलते हैं इनमें आपके चौड़े पत्ते और कौड़िये आकार के व्यक्च मुख बनस्पती रहते हैं जैसे पाइन हो गया और चीड पश्टमी हमाले में आकरोट, देवरार, बिलुपाइन, सिल्वर फर हमाचल हमाले चेत्रों में देखने को मिलते हैं जुआरी अबनस्पती, कुछ इस्थानों पर बहुत घना पश्टमी गार्ट जैसे गंगा महानदी, किटना गोदाबरी डेल्टा या आपके संद्री नारियाल, पेंस, केवडा, बैंत, क्रो, ये सभी व्यक्च देखने को मिलते हैं सीतोष्क बन ये आपके 1830 मीटर से अधिक उचाई पर पूर्वी हमाले में और 1800-1500 मीटर से अधिक उचाई पर पश्चमी हमाले में देखने को मिलते हैं अल्फाइन परवर्द, पूर्वी हमाले में 3650 मीटर से बीच देखने को मिलते हैं, मीटर बीच अल्पाइन बनस्पति घास की बनस्पति के उwyपर पत्री ले भाग में मिलते हैं, जहां कुछї काई और कουνच जड़ी भुटिया मिलते हैं। जब तक कि इस्थाई हेम रेखा नहीं पहुंच जाती है अब बात करते हैं हम लोग मिर्दा यानि की मिट्टी बितरण की उसकी विसेश्थाओं की यह आपके मिर्दा की यानि की मिट्टी के पिकार हो गया निर्मार हो गया विसेश्था हो गयी उनकी छेत और राज्य हो गये. जैसे आपकी जलोड मिट्टी है. कौन सी? जलोड मिट्टी. जलोड मिट्टी आपकी वितरन की लाक बार किलूमीटर में यानि कि 14 दिसम लो पचीश किलूमीटर में फेली हुए. देश के संपून भाग में यानि कि 43 दिसम लो द्वारान लाए गए जलोडकों के जमा होने से बनती है यह मिर्दा नया जलोड खादर और पुराना जलोड भांगर कहलाता है तराई मिर्दा आपकी भावर पते इसमें और अनुप जाओ मिर्दा उसरो बहुत उर्बर मिर्दा है, मिट्टी है उर्बरक चूना तथा पोटास की भावलता, नाइट्रोजन और फॉस्पूरस की कमी देखी जाती है चावल गेहों और गन्ना जूट कपास के लिए यह उपयोकते है या आपकी उत्री मैदानी भाग, या फिर नदी बेशन पंजाब हर्याना, राजिस्थान का पूरवी भाग, गुजरात, उत्तर पिदेश, बिहार, पश्चिम, बंगाल और असम गाटी में देखने को आपको मिलती है जलोड मिर्दा, काली कपासी मिर्दा, जिसे आप लोग रेगुर मिर्दा भी कहते है इसका बित्रण छेत 49.8 मिलियन हेक्टर में रहती है, यानि कि 15.236 फल में दक्कनलावा, ग्रेनाइट और नीस से निर्मे थे, इसमें आपका मेगनेसियम लोहा की उपस्तिती के, कारण इसका गहरा काला रंग होता है नाइट्रोजन और फॉस्पोरिक में अपून, पोटास और चूनाक से परिपून है, कापास की खेती के लिए आपकी सर्वुत्तम खेती है, मट्टी है, कई बार कूचलिया है, काली कापासी मिट्टी इसे लिए बोला जाता है, रेगुर मिट्टी भी बोलते हैं से यह देखने को मिलती है, माराष्ट दच्चिडी उड़ी सा, उत्री करनाटक राजिस्थान के भागों, दो जले बूंदी टॉंक में, मद्द और दच्चिट तमिलाडू के पठार में भी आपको देखने को मिलती है, लाल मिर्दा, इसका बेतराण है 6.8 यानि की 6.8 लाग बर्ट किलोमीटर में, अठाज़ दिसम्लोग 6.3 भाग में, भारी वर्सा और वसद दर्जे के बर्सा में अगने चट्टानों के उपरी भाग पर मिट्टी विक्सित होती है, यह लाल और पीले रंग के विविन्ने रंगों से रंगों में होता है, लाल रंग इसका लोह है प्रश्क की उपस्तिती के कारण होता है, अकार्मनिक परदार फॉस्पोरस नाइट्रोजन और चूना से अपूर है, इसमें पोटास और अलूमिनियम की मात्रा संतोज जनक इस्तिती में होती है, यह आपकी तमिलाडू आद्विदेश और करनाटक के जानदातर भागों मे दश्चोड उत्तर भारत की महराश्ट के भागों में, पूरुवत तर मद्विदेश में छोटालादपूर और बुंदिलखंड में आपको देखने को मिलती है, फिर आपकी मरूस्तली है भूमिय है, इसका विदरन 1.42 लाग बर्ग किलूमेटर छे, छेथफल है, हवा और ताम्मान के कारण अपचैन की मदस से इसका निर्मार होता है, alguém लृमस वर नॉलीजन की कमी इसमें होती है, फॉस्पोर की भाउता होती है, कमबर्सा और निचालन के कारण उपरी संस्तर पर खनेज मात्रा की भाउता होती है, यह आपकी देखने को मिलती है, पंजाब रय 40 लाग वर्ट किलोमीटर इसका निर्माट बनस्वती के विकास से प्राप्त जयविक पदार्तों के अफगटन से हुआ है मिट्टी की मिट्टी की विशेष्टाएं सेलों की स्वरूब में अंतर भूमी स्वरूब और जलवाईव की विविन्यता द्वारा निर्दारित होती है और बर चमता से पूर लेकिन पोटास पॉस्वरस्ट और चूना से अपूर है चाय कॉफी के लिए अधिक उप्यूक्त मिट्टी है यह आपका इसका छित देखने को मिलता है जमू कस्मीर का हिमाले चित हिमाचल पिदिस पश्चिमिय और पूर्वी घाट के प्राय चित है 1.22 लाग बर किलूमीटर यानि की 3.7 पिदीशत बागपन लेटराइट मिर्दा का निर्माट तीब उचने कटी बंदी वर्षाव की समय निक्चालन और सुस्क मोसम में उपरी मिर्दा की सूखे जाने से होता है उचे चित्रों में अधिक अमलेता अलूमेनियम लो चरनाटक तमिलालू, छोटा नागपूर, कपठा और उत्तरपूर्वी राजी के धलानमाली चेत्रों में देखने को मिलती है फिर आपकी दल्दली भूमी या इसका विदरन है आपका 1.08 लाग बर किलूमीटर में डिल्टाई चेत्रों में अधिक नमी के कारें इस पिकार को मिलती है ठीक है अब भारत की प्रमोग परवस्याणियों को देख लीजे पहले भी हम लोग देख चुके हैं लेकिन इसकी इस्तिती बताई जा रहे है तो इनसे भी आपका डारेक्ट कुश्चन्स बन जाता है यह आपकी परवस्याणियों हो गई उचाई हो गई मीटर म यह भारत का सर्वोच परवस्याणियों नंगा परवत यह आपका हमाले में है 8124 मीटर उचाई है इसकी यह हमाले की पश्चमी किनारी पर जमू कस्मीर में इस्तित है नंदा देवी यह आपका वियहद हमाले में है 7888 मीटर इसकी उचाई है यह उत्राकंड का सर्वोच परवस्तिकर है कंचन जंगा व्यहाद हमाले 8588 मीटर हिसकी उचाई यह सिक्केम और नेपाल की सीमा परवस्तित है जमू कस्मी के बाहर बाहर एक देश की सर्वोच चोटी है नामचा बरवा एक कारा कुरम में 7756 मीटर हिसकी उचे बद्दिनीनात व्यहाद हमाले में 7040 मीट के लिए पवित चार दामव से दो है कैदारनात व्यहदे माले की है चोटी है इसकी 6831 मीटर उचाई है मांट आवू गुरु सिकर अरावली परवस्तिकला में 1722 मीटर उचाई है यह राजिस्थान का सर्वोच सिकर है इसे गुरु सिकर भी कहते हैं आप लो राजिस्थान क सर्वोच सिकर है अमर्कंटक मैकाल सेंखला में 1666 मीटर उचाई है यह नर्बदा यह वं सौन नदियों नदियां उध्गे में उध्गे में उथ होती है यानि कि यहां से आपकी नर्बदा और सौन नदी निकलती है दूबगड यह भी आपका कईवार कुश्चन बंद पचमड़ी इसी के निकाट आपका देखने को मिलता है कल्सु भाई यह हर्ष्चन सेंडी में है देखने को मिलती है 1646 मीटर इसकी उचाई है अन्ना मुडी अन्ना मलाई सेंडी में है यह आपकी 2695 मीटर उची है यह दच्छन भारत की सर्वोच चोटी है याद रखिये ड सुड़ा जंजाती इसी के निकट भाग में निवास करती है महन्दगरी आपकी पूर्वी गाट की पहाड़ियों में 1501 मीटर के उचाहिए उडीशा के गंजाम जिले में इस्तित पूर्वी गाट का सरवोस सिकर है पूरवी गाट का याद रखिये महन्दगरी कहां का पू वास सिंख लाएं कुछ बात को जो हमारे लिए परीच्छा के पॉइंट डिवी उसे महत्पूण है इनसे भी आपके कुश्चेंस बनते रहते हैं भारत के प्रमुख नगर हैं और नदिया हैं प्रमुख नदी हो गहीं उनके किनारे बस से नगर जैसे आगरा पूचेगा गुबाटी यह बेरंपुत नदी के क्किनारे हैं जबलवूर नर्वदा मदूरे यह आपके बैगाई नदी के किनारे हैं पंड़ जी मांडवी नदी के पूने मूठा नदी के सूरत तापति या तापी नदी भी उलत में जासे उसके किनारे 6 majority आपका सरीव किनारे है, सरीव नदी के किनारे, इसे पहले गहागरा भी बोलते थे, गहागरा नदी, पन्दरपूर आपका भीमा नदी के किनारे है, हैद्राबाद आपका मुसि नदी के किनारे बसा हुए, सम्भलपूर वied आपका महान दी, विजयवाडा, کtw wollt पिरोश पू गंगा नदी के किनारे तटपर है, एहमदाबाद, साबरमती, औरंगाबाद, काउन, कटक, महानदी, फरिद्द्वार, गंगा, कानफूर, गंगा, नासिक, कोदावरी, उज्जेन, यह पता है आपका MP, कोई भी एकजाम होता है MP में, उसमें पूछता है, उज्जेन किस नद नदी के, छिप्परा, स्रीनगार, जेलम नदी, तुरुचेरापल्ली, कावीरी नदी, जौनपूत, गौम्ती नदी, डिप्परुगड, भरंपूत नदी, कोटा, चंबल नदी के किनारे, स्रीनंग, रंगपटनम, कावीरी नदी, दिल्ली आपका यमना नदी, बद्रीना अलग नंदा नदी, लखनव, गौम्ती नदी, अजमे, लुनी नदी, आपको प्रमुक प्रमुक जो भी चल्चा में रहते हैं, उनकी उन्हें याद रखना चाहिए, कभी भी कुश्चन्स बन सकता है आपका, समझ में है, अब चलते हैं भारत की प्रमुक जीलों के बारे म जम्मू में है, वेरिनाग जील, मानस बल जील, नागिन जील, सेश नाग जील, अनन्त नाग जील, यह सब ही आपकी जम्मू कस्मीर में है, कहा हैं, जम्मू कस्मीर में, फिर बात करते हैं राजिस्थान की, याद रखिए, 2021 के बाल ही अच्छे से अपडेट होगा, उसके बाद ही आपको मालू चलेगा कि लगदार्थ में क्या-क्या चला गया है और जम्मु कस्मीर में क्या-क्या है अभी आप लोग इतना याद रखिए इतना नहीं पूच्छे जाएगा राजस्थान, राजसमंद्र जील, पिछोला जील, साबर जील, लुड करन सागर जील, सर जील, जैसमंद जील, फते सागर जील, डेटवाना जील और एक बात आप लोग हमेशा, मैं इसलिए बोला हूँ, मैप्स का पार्ट देख लिजे, आपको पता है कि इस तरफ लगदाद बना दिया गया है, तो आपको मालू तो रहेगा कि ए जीले आए, एक जीले आए, इसलिए बोला हूँ, मैप्स वाला पार्ट पूरा कदम कर लीजे पहले उसी, मुझे लगता है तब आपके questions सभी सही हो रहें तो यह राजिस्तान की जील थी, इसके बाद आपकी उत्राखंड की जील है, उत्राखंड, राज की, इसमें आपका उत्राखंड में साथताल है, देवताल है, नैनिताल, नौकुचियाताल, राकसताल, ख कोलेरु जील सागर जील उडिसा की बात करें थो चिलका जील उडिसा में आपकी चिडका जील माराष्ट में लोनार जील मडीपुर में लोक्तक जील केरल में बिमनाड़ जील, अश्टमुरी जील, पिर्याजील, चौरस सत्य अनप्रभावि छेत्रों वाल, अनप्रभावि दोड़ी वाली छोटी जीलों को पिलाया कहते हैं, अधिक नमकबाली पिलाय को सैली, नास कहते हैं, फिलाय को अरफ रगिस्तान में खबारी और मम लाहा, सहारा में इसे सट कहते हैं। आप से किस तरह से क्ष्छल का जील कहा हैं। किस राज कौन कौन है काविरी डेल्टा नहें या कि कोले रून नदी से निकलती है काविरी नदी की साकार से प्रियार परियोजना प्रियार नदी से निकलती है मैट्वर परियोजना काविरी नदी पर है निचली भावानी नहें यह भावानी नदी पर है काविरी नदी की साहिक नदी यह भवानी इनसे भी आपके questions पूंच लेते हैं प्रयार पर योजना किस नदी पर है प्रयार पर मैटूर किस पर है कावेरी पर याद रखें फिर चलते हैं हम लोग केरल मालम पुछा बांध की नहर यह आपकी मालम पुछा नदी मालावार जिला में है बलायर वलायर यलासर की नहर यह मालम पुछा नदी पर है पिरियार की साहिक नदी है मंगलम योजणा की नहर मालवार जिला में आंदफिदेश चलते हैं चलिए इसी चक्कर में हम लोग पूरा भारध भी गुम लेते हैं सभी राज गोदावरी डेल्टा की नहर है यापती आप कियो है गौमली गोदावरी विशिष्ट गोदावरी डेल्टा चित में गोदावरी की साका से किष्णा डेल्टा की नहर ये किष्णा नदी पर है किष्णा सिचाई उढ़ना की नहर किष्णा नदी पर है किष्णा एनियट से 15 मील उपर है चलते हैं पंजाब में पंजाब लाजी में चलते हैं yak छिंद नहर सतलज नदी से निकलती है घुर्भाद नहर सतलज नदी मां टि पेला Tay पर चलते हैं उत्तर पिदेश उत्तर पिदेश में पूर्वी यम्ना नहेर यम्ना नदी से ओपरी गंगा नहेर गंगा नहेर नदी से हरेद्वार के सभीव निचली गंगा नहेर गंगा नदी नर्वा बोलंद है से साधा नेयड फाना ए kell आ पाणी ठाल्टाह से साल्टा नदी से पश्चमी सौन नहर सौन नदी से तेवेनी नहर गंडक नदी से गंडक बांध ये उजना दो नहर है तिरहोत नहर और सारन नहर ठीक है फिर चलते हैं हम लोग पश्चिम बंगाल में ये आपकी पश्चम बंगाल में मेधना पोर्क नहर कोसी नदी से निकलती है एडन नहर द दामोद नदी की नहर दामोद नदी से निकलती है दुरगापुर जिले। राजिस्थान की अगर हम लोग बात करें तो वीकाने नहर आप की सदलनेज नदी से निकलती है फिरोचपूर के समीब होसैनी वाला से। काली सील परियोजना, काली सील नदी से निकलती है, गंबीरी परियोजना, गंबीरी नदी चित्तोरगर से निकलती है, वाकली परियोजना, सूकरी नदी से निकलती है, पारवर्ती परियोजना, पारवती नदी से निकलती है, गुडा परियोजना, मेजा नदी से, मुरेल पर जग्गर नदी से इंद्रा गांधी नहर। इंद्रा गांधी नहर। आपकी सथलज और ब्यास नदियों के संगम्परिस्तित हरीके BAYRAAST से निकलती है। थिर उसके और महाराष्त तो महाराश्ट में उपकी गोदावरी नहर। यरु आपकी Godawari परवस्य मुला परियोग्ना मूला नदीप बिल परियोज्य नीरा नदीप owitz थर्यापका आंधपदेश क्या है आंध पिदेश रामपत सागर परियुजना गोदारवरी नदीपर है पोला वरम नामकिस्थार पर तुंगबद्द परियुजना तुंगबद्द नदीपर है किष्णा की सायक नदीपर पर्यूजना है, किष्णा और पिर्णार नदीबर, ठीक है? फिर आपकी भारत के प्रमुक जल सरोर, भारत की प्रमुक जल प्रपाथ, यह आपकी जल प्रपाथ हो गया, इस्तिती हो गया, इनकी उंचाई हो गया, ठीक है? जोग या पिर गस उप्पा, जल प्रपाथ, यह महात्मा गांदी जल प्रपाथ भी कहते हैं से आप लो, ठीक है? यह आपकी सरावती नदीबर हो गया, 255 मीटर उंचा है, कितना? 255 मीटर सबसे उंचा है, एना जल प्रपाथ, यह महावली सुर्किय समीप नरवदा नदीबर है, 183 मीटर उंचा है, सिब समुद्रम जल प्रपाथ, काविरी नदी पर है, 90 मीटर उंचा है, गौकक जल प्रपाथ, किष्णा की सायक नदी गौकक नदी पर है, 55 मीटर उंचा है, पायकारा जल प्रपाथ, निरगीरी शित में है, चुलिया जल प्रपाथ, चंबल नदी पर है 18 मीटर है इसकी उंचाई पुनासा जल्पे बाद चंबल नदी पर है 12 मीटर उंचाई इसकी कितनी 12 मीटर मंदहार जल्पे बाद ये भी आपका चंबल नदी पर देखने को मिलता है 12 मीटर उंचाई है विहार जल पे बाद टॉंस नदी पर है सौ मीटर उंचा ही इसकी दुनाधार जल पे बाद नरवदा नदी पर है पचास मीटर देखने को मिलती है होंडरो जल पे बाद सूंडरेखा नदी पर एंठान मेर मीटर उंचा ही इसकी देखने को मिलती है या आपको रटना ही पढ़ेंगे देखिए इसमें कोई भी आपको ट्रिक नहीं है कि आप याद रख सकें या तो आप डिटेल से बस मेप बाले वह पढ़ लीजे तो उस पर माली चल जाए कि सब चित में यह कहां यह है कहां यह कहां तुब यह याद रख सकते हैं आपरों बात करते हैं भारत की किर्सी छित की, भारत की कुल छित पल करें लगबग 59 पिती सत कितना 59 पितीसाद भाग पर किर्सी होती है? चार भूबहग पर 4 गा है राज जी का जो बिसे होता है उस पर राज जी कानून आता है किसी राज जी सूची का बिसे है पूछ सकता है कई बार पूछ भी लिया है कि किस सूची का बिसे है राज जी सूची जिसका उलेक समिधान कि सादवी अनुसूची के प्रविष्ट 14 में किया गया है सादवी मंत्री डॉक्टर राजन पर साथ थे पहले याद रखे पहले मंत्री मंदल मंत्री आपके डॉक्टर राजन पर साथ थे देश की कुल सरम सक्ती का लगबग 48.930 बाग किरसी इससे समंदित उद्धे उधंदों से अपनी अजीव का चलाते हैं यानि कि कुल जंग संख्या का आपका 48.930 बाग किरसी फिर याई इससे कोई धंदा चलता है इससे समंदित उस पर अपनी वह रहते हैं वह अरतमार में भारत के सकल गहरे लिए उत्पाद में इसका यह उगदान 13.930 है कितना 13.930 नेमलिकित आपकी पितार की किरसी की जाती है इन्हें भी देख लिए एपी कल्चर मदुमक्की पालन को कहते हैं पीसी कल्चर मद्सवालन को कहते हैं फिलोरी कल्चर फूलों का उत्पादन से संबंदिते हैं पीटी कल्चर अंगूर की केती वर्मी कल्चर कैचुगा पालन पोमो कल्चर, फलों का उत्पादन, ओलेरी कल्चर, सबजियों का उत्पादन, एरो पोटिक, यह आपका हवा में पौधों को उगाने से संबन्दी थे, हौटी कल्चर, बागवानी से संबन्दी थे, हाइड्रोपॉनिक्स, जल में पौधों को उगाने से संबन्दी थे, स्त पूर्व येउज्नायोग दुआरा निर्दारे कृसी जलवाईव चेत बार आप जानते हैं कि अब नीती आयोग को भी थाबित करकर नीती आयोग्सDisS इसमें आपका जम्मो कस्मी, लग्दाद हमाचल पिदेश में गड़वाल चेत सामे ले पूर्वी हिमाले चेत इसमें आपका सिक्क्यम आता है भूटान अरुनाचल पिदेश आता है, सतलाज का मैदान और गंगा का की उपरी घाटी पिदेश इसमें पंजाब हर्याना दिल्ली पस्चम में पस्चम उत्तर पिदेश आपका देखने को मिलता है, गंगा की मदबती इवं डेल्टा पिदेश में आपका दच्चिड पूर्वी मैदान बिहार पस्चम बंगाल गंगा सागर और डेल्टा चेत देखने को मिलता है, तांस गंगा का मैदान इसमें सिवाली के माले मैदान के मत्द के भावर इवं तराइचेत देखने को मिलते हैं, पूर्वी प पठार एवं पहाडी पदेश, नांगपूर का पठार, चत्यसगण, बगिलखंद, दंडिकारण एवं बस्तर, इसमें सामिल है आगे। पश्चमी पठार और पहाडी पिदिस इसमें लावा का पठार, मालवा, बुंदेल खंट, तेलंगाना का पठार, उत्तरी समुद्री परवत देखने को मिलता है दस छिडी पठार और पहाडी चित इसमें आपका मैसूर करनाटक का पठार, तमिलनाडू का पठार, पष्ट्मी घाट की उँचे पठार, पहाडी वाग सामेले हैं पूर्वी तटिये मेदान और पहाडियां इसमें आपका कुरू मंदल तट उत्कल उत्तरी सरकार देखने को मिलता है पश्चमी तटिये मेदान एबन पहाडियां कोमकड करना तक मालावार तट उंचे गाट और पहाडियां इसमें सामेल हैं आपकी तुरे आपका गुजराद का मैदान और पहाडियाँ, इसमें कच्छिक कठियावाड, सुरास्ट, संकरा ततीवाग, पूरवी इनदी गाटियों की निम्न भूमी गाटियां सामय हैं पश्चिमी सुस्क पिदेश, इसमें पश्चिमी गोजरात, थार मरुस्तर, अरावलेवी एवं पूर्वी सुस्क पिदेश, हर्याणा एवं सीमांत भाग देखने को मिलते हैं दुईपी अपिदेश, इसमें लक्षी दुईप समूव, अंडवान नकुबार, निकुबार दुईप समूव, देखने को मिलते हैं आपके विस्त में जैसा कि आप सभी को पीछे भी बता चुका हूँ, विस्त में चावल उत्पादर में चीन पहले नमबर पर, भारत दूसरे नमबर पर, जिस तरह साथ आपका जनसंख्या में चीन पहले नमबर पर रहे और आप दूसरे नमबर पर, भारत में खाद्यान के अंतर विस्स में ग्यहूं उत्पादन में चीन के बाद भारत का दूसरा नंबर है, चावल के उत्पादन में भारत दूसरे नंबर पर चीन, और ग्यहूं के उत्पादन में भारत दूसरे नंबर पर है, देश के उकल किर्सी भूमी के लगवख 15 पिती सद भाग पर ग्यहूं की के थेती की जाती है, देस में गयों कि उत्पादन में उत्तर पदेश का पिथम इस्तान है, जबकि पिती हेक्टर उत्त पादन में पंजाब का पिथम इसके लिए करेंटपीर से जुड़े रहे हैं, क्योंकि इससे भी आपकर कुछछ्चन चाशन्स बंदे रहते हैं, बिद्धी होई थी, इसके चावल की तुल्ला में गेहूं के उत्पादन में अधिक बिद्धी देखने को मिली थी यह आपकी विवेंट किरांतिया हैं, किरिसी किरांतिया हैं, इनसे भी आपके questions डारेक्ट पूछ लेते हैं हरेत करांती खादियन उत्पादन से सम्बंदी थे, सोईत करांती दोगत उत्पादन से सम्बंदी थे, नेडी करांती मत से उत्पादन से सम्बंदी थे, भूरी करांती और वरक्ट से सम्बंदी थे, रजत करांती अंडा उत्पादन, पिली करांती तिलहन उत्पादन, क्रह नहरी क्रांती फल उतवादन से संब्धिते हैं, अमरित क्रांती नदी जोडो परियोजना से संब्धिते हैं, ठीक है, एक दुबार पढ़िये आराम से याग बने रह जाएंगे आपको, ठीक है, एक क्विश्चन भी आपका कई बार पूच लिए गए, भारत में हरित क्रांत पित्थम हरित करांती के बाद 1983-84 में आपकी दूती हरित करांती की शुरुवात की गई जिसमें अधिक अनाज उत्पादन निवेस और किस्सक की दी जाने वाली सेवाओं का विस्तार किया गया था तिलहन परोद्दोगी की मिसंद आपका 1986 में शुरू हुई थी बारत में नाइट्रोजनी औरवरकों की अपनी खपत का 94 पितिसद फॉस्पेटी औरवकों की खपत का 82 पितिसद का उत्पादन ही उत्पादन करता है बारत दलहनी फचलों की उत्पादन ही तू कोबाल्ट आवसक होता है क्या होता है दलहनी फचलों की उत्पादन ही तू कोबाल्ट आवसक तक थे बारत औरवरक उत्पादन में विस्त में तीसरे स्थान पढ़े जबकि चीन अमेरिका क्रम सा पहली दूसरे स्थान पर है आपका भारत में विश्व उर्वरक उभोकता में दूसरे स्थान पर है पिथम पर आपका चीन है, क्या है चीन है, इन सभी के लिए मैं बता रहा हूँ ना कि आपको करेंट से जुड़ना पड़ेगा, जूम खेती, इसमें जंगलों को काट कर भूमी साप की जाती है, तथा इसके ब क्या होता है, एक जगए आपने जंगल साप किया, उस पर खेती की और फिर उससे छोड़ दिया, अन उर्वर होने के बाद, उस पर जाओ ना खतम होना, उसकी उपजाओ जो चमता होती है, वो खतम हो जाने के बाद, आप उससे छोड़ कर दूसरी जगए चले जाते हैं, इ या फिर दहिया कहते हैं आंद्रतेश में पोडु या पेंडा कहते हैं उडिशा में पामाडावी या फिर कोमान या फिर वरीगा कहते हैं पश्मीगाट में कुमारी कहते हैं दच्छिडे पूर राजिस्थान में वाल्रे या वाल्टरे कहते हैं हिमालय में से खिल कहते हैं ज याद रखे आपके पेपर दब देंगे तब अपडेट करते रहेगा क्योंकि ये बदलते रहते हैं भारत यूरिया के मामले में सौपितीसत आत्म निरवर है यानि कि अपना उत्पादन शुरप कर लेता है और उभोगता भी स्वयम हो जाता है यानि कि जितना उभोगता है उतनी उत्पादन कर लेता है पोटास और वरक का पूरी तरह आयाद किया जाता है यानि कि दूसरे देश्वों पर हम निर्भार हैं पोटास और वरक के लिए आम केला चीकु खटे फल नेवु काजू काली मिर्च नारियल अद्रक हल्दी के उत्पादन में भारत का इस्थान बिस्व में पहला है नेवु काजू काली मिर्च नारियल अद्रक हल्दी के मामली में हम विच्व में पहले इस्थान पर हैं बता देते हैं इन्हें भी फ़सलों उत्पाद में पिथम इस्थान देख लीते हैं लेकिन मैं बार-बार वही बोल रहा हूँ कि इनके लिए आपको करेंट से जोटना पड़े हैं तभी आपको संसॉल कर पाएंगे चावल में पश्चे मंगाल पहले पर आंध्यपिदेश दूसरे नवर उत्तर पिदेश दीसरे पर ग्यहू में उत्तर पिदेश, पंजाब, हर्यान, बाजरा में राजिस्थान, उत्तर पिदेश, फिर उसके बाद गुजराद, मक्का में आंध्यपिदेश, उसके बाद करनाटक, राजिस्थान, चना में आपका मद्यपिदेश, महराष्ट उसके बाद उत्तर पिदेश, अर सरसों में राजिस्थान, उत्तरपिदेश, हरयाणा, सुयावीन में मद्धपिदेश, उसके बाद महाराष्ट, उसके बाद राजिस्थान, सूरेज मुखी में आपका करनाटक, उसके बाद आंद पिदेश, महाराष्ट, कपास में गुजरात, महाराष्ट और तमिलाडू है जूट में पश्चिम बंगाल है, बिहार है, दूसरे नमबर पर तीसरे पर आसम आलू में उत्तर पिदेश है, पश्चिम बंगाल दूसरे पर, बिहार तीसरे पर प्याज में महाराष्ट, गुजरात दूसरे पर, करनाटक तीसरे नमबर पर गन्ना सबसे जाना उत्तरफिदेश उसके बाद महराश्ट तमिलाणू में देखने को मिलता है थलों एवं सब्जियों के उत्पादन में भारत का इस्थान दूसरा है पिथम चीन है ठीक है? बिस्व में तमाकू का सबसे बड़ा उत्पादा को भोगता चीन है आपका जिसमें पत्तियों में वांचित रंग इवं गंद आदी गुड़ों का विकास होता है सबसे उच्चकोटी का कहवा अरेवी का होता है मक्का में व्राइडवर्ड, धान में खेरारो, जस्ता की कमीक से देखने को मिलता है अन्य भंडारन करते समय दानों में नमी 10-30 सिक नीची होनी चाहिए अन्य था कीट विकोब का वह रहता है यानि कि सूखा होना चाहिए दलहनी फसलों के उत्पादन नहीं तू कोबाल्ट आवस से के पीछे भी देख चुके हैं से । रेतूंगों की बात करें हम लोग तो रेतूंगों की आभार पर भी आपका फसवों का भरिगर किया गया है रवी की फसल यह आपकी अक्टुभर नवंबर में बोई जाती हैं 그래도 में काट ली जाती हैं इसे आप लोग रवी कहते हैं इससे questions इस तरह से बनता है कि ग्यमू रभी की फसल है या खरीब की तो आपको याद रखना रभी की फसल जो फसले अक्टूबर नमबर में बोई जाएंगी और मार्च अपरेल के करीब काट ली जाएंगी वो आपकी सभी रभी की फसल होंगी इसमें आपका ग्यमू जो चना मटर सरसो आलू राई इस अभी सामिल है खरीब की फसल जून जुलाई में बोई जाती है और नमबर दिसंबर की करीब काट ली जाती है इसमें आपकी मुख फसले है धान हो गया गन्ना हो गया तिलहन जौर बाजरा मक्का अरहल फिर एक फसल है आपकी जायत फसल यह मई ज पर दिदोन बोई जाती है जुलाई अग्रस्त्रम करण लिजाती है इसकी मुख फसलों में राई मक्का जुहार जूट मटुगा अपिरागी तह STUDENT FR टीक है इन्हें भी याद रखिए पिरमुक फसल का जनमिस्थान यानि कि जनमिस्थान समझते हैं आपका जनमिस्थान आपका छित है उसी तरह धान का जनमिस्थान आपका भारत और इंडोनेसिया है क्या मानते हैं धान का जनम का होगा भारत इवं इंडोनेसिया में गेहूं का मदेसिया में रबड का दच्छडी अमेरिका बिराजिल में अरहर का अफीका में उधर उरत का जिसे उर्दा बोलते हैं आप लो इसका भारत में अमरूत का अमेरिका में बाजरा का अफीका में कहवा का बिराजिल में गन्ना का भारत में गन्ना का कहा हुआ है भारत में ठीक है उसके बाद मक्का का मद्द अमेरिका तमागू का दचड़ी अमेरिका जो का आपका चीन में हुआ है सोयावीन चीन में जुआर भारत में मूंग भारत में मसूर चीन में टमाटर मेक्सको में चायन चाय आपकी चीन में आलू फेरू मे यह सभी फसलों के जनम इस्थान थे यानि कि जहां से इस फसलें आई हुई है अब हम लोग बात करते हैं भारत में सिचाई के बारे में भारत में सिचाई परियोजनाओं को तीन भागों में आटा गया है पहली आपकी बेहत सिचाई परियोजना पर यह मद्यम सिचाई परियोजना, तीसरी यह लगवू सिचाई परियोजना, यानि कि थीन भागों में बांट अगये से, अगर हम लोग सिचाई की साधनों की बात करें, आपके भारत में, तो कुगा और नलकूप से संचित भागे 55.9, यानि कि आप कह सकते हैं कि सबसे जा सबसे जाना कुगा आप से, फिर नहर से तालाब से, ठीक है, बात करते हैं, बेहत सिचाई परियोजना के बारे में, इसके अंतरकत बेपरियोजना ये समले की जाती है, जिसके अंतरकत 10,000 हेक्टर से अधिक किर्सी भूमी होती है, समझ रहे हैं आपको, अगर 10,000 हेक्टर से अधिक किर्सी ये भूमी है, तो उसे बेहत सिचाई परियोजना के बात करें, तो इसके अंतरकत बेपरियोजना है समले थे है, जिसके अंतरकत 2000 से 10,000 हेक्टर किर्सी भूमी यह भूमी होती है याई नी कि इसकी सचाई इतनी होती है लगू सच्णाई परियुजना के इंतरगत बेपरियोजनाहे संपने थें जिसके इसके नंतरगत 2,000 हेक्टर से कम किर्षी योग भूमी होती है। भारत में कुल सिंचिछित का लगभग 373 बड़ी मद्यम एवा मद्यम सचाई पर युजना के दिन है और 633 चोटी सचाई युजनाओं के दिन है। यानि कि 37-37 आपके बड़ी बेहत और मद्यम सिचाई परियोजिना के अंतरगत भूमी है और 63-37 छोटी सिचाई परियोजिना के अंतरगत अधिक है भारत में बोए गए सुद्ध बोए गए छेत कि लगवक 33-33 भाग पर सिचाई के फ्रमों को साधन है यानि कि 13,360 लाग हेक्टर में देश में सरवादिक नलकूप और पंप सेट आपके तमिलाडू में देखे गए है अठारे पिती सिच भाग में और महाराष्ट में दूसरे नमबर पर तो आप समझ सकते हैं देश में सरवादिक नलकूप और पंप सेट का उप्यूग कहा होता है तमिलाडू उसके बाद महाराष्ट में केवल नलकूप का सरवादिक सगंता वाला राज्जाप का उत्तरपदेश है कौँसा है उत्तरपदेश प्रयादीपी है भारत में सिचाई का प्रमुक साधन तालाप है तालाप का सरवादिक सिचाई तमिलाडू में राज्ज में की जाती है तालाप से विस्त का सरवादि चेत आपका चीन है 21 पीटीसत भारत दूसरे नंबर पर है 20 देसंबलोग 2 पीटीसत विश्ट में सरवादिक सिंचित चीन है उसके बाद भारत का नंबर दूसरा है इनसे आपका कुश्चन से पूंचा गया है बहुत बार कई बार एक बार ने कई बार भारत की मतफुन बहुत देशी है नदी घाटी परियोजना है परियोजना का नाम हो गया नदी हो गया उद्देश हो गया इसका लावान भीत होने वाले राच्च हो गया फरक का परियोजना फरक का परियोजना गंगा भागी रती या किसकिस पर गंगा भागी रती पर इसका उद्देश सक्ति उत्पादन सेचाई तथा नौपरीवन के लिए गाद के जमाव को धूर करना इसका उद्देश है पश्चे मंगाल में लावानवित होने बाला जिला है इससे राज्य स्वरी पश्चे मंगाल काकरा पारा परियुजना तापती नदी पर देखने को मिलेग सचाई के लिए उद्देश से इसका बनाये गए गुजरात इससे अरुरत है तवा परीवन में लावान उद्द्देश है और मध्धिदेश सर्वा नांक पूर सक्ति ग्रह परियुजना कुरान नदी पर इसके थे ताप विद्दृत का उदपादन इसका उद्देस है महर महराष्ट में इससे यानि की महराष्ट आपका लावनवित होता है ओकाई परियोजना यह तापती नदीपर है सत्ती उत्पादन और सिचाई के उद्धिस के लिए इसकी स्थापना की गई गुजराथ इससे लावनवित होता है है पौ्छम पाथ परियुजना स्री रामसागर परियुजना बी कहते हैं एक उदावरिन दील पर है सिचाई के लिए इसका उध ЗнаES सिचाई के लिए इस्चाई के लिए कि इस खांबन ना इसे लावानवेत होता है माल पूरबा परियुजनाeleri को इससे लावानवित होता है महानदी डेल्टा परियोजना आपकी महानदी नदी पर है सिचाई के लिए इसकी इसे बनाया गया था गुजरात इससे लावानवित होता है रहन्द परियोजना रहन्द नदी पर्हें जलबिद्धु सक्ति के लिए इसकी उद्देश नहीं उद्तरपदेश से लावन में उत्त हुथ ताहें कुंड परियुजना कुंड नदी परें, जल्बि्द्धू सक्ती और रहं तुमिलाडू, जल्बिद्धू सक्ती और से च्चाइ के उद्धिस्क बनाये गया था और राओनवेत होता है. इससे आपका बश्चे मंगाल और जारकंड लावान वित होता है। इड़क्वी परियोजना तुर्यार नदी बरस्त है। जल विद्धुत सक्ति इसका मैन उद्देश है। और केरल इससे लावान वित होता है। टहरी वान परियोजना भिलंगाना तथा भागीरण नदी पर इसते थे। जल वित्धुत सक्ति के मान उद्देश के लिए इसकी स्थापना केगे उत्राखंड वित होता है। माता टिला बहुत्देश के परियोजना बैदबा नदी पर है। सक्ति उत्पादन और से चाहिए दोनों विवस्ताएं हैं इस पर उत्तरपिदेश मत्पिदेश इससे लावान भी होता है। कुएन परियोजना कुएना नदी पर है उस्ते थे जल बिद्धो जल बिद्धो सकती के उद्देश से से बनाया गया था महराष्ट ऐसे वहलावान भी था राम हम गंगा बहुत देश्यय परियोना दौन धी पर है ए गंगा की साहिट नदी राम कम्का विद्ध हो सक्ति और सचाहि बिवस्ता हैं इस पर उत्तर पिल्पे इससे लावानुद होता है कोफ और डीने किष्णा प्रिजना किष्णा नदी पर से थे तढ्षति सिचाहि से वाती है करनाट कि इससे लावानुद हुता है गाड पर परियोजना गाड पर बहा नदी पर हैं से चाई एबं जलविद्धो सकती इसका उद्देश और करणाटक इससे लावनुर्ट तो आपको बताना पड़ेगा कि किस नदी पर हैं यही पूछता है अहीं जैसे आपकी जाय की वाड़ी पर योजना हो गई या आपकी गोदावरी नदी पर इसकते है सिचाई इसका उद्देश है यह नहीं पूछेगा लगवग लेकिन यह भी पूछ सकता है महाराष्ट यानि कि जाय की वाड़ी परीवजना किस नदी पर है गोदावरी इससे लावरी नदी पर है सिचाई होती ऐसे पंजाबत लॉद वित होता है हीड कल परियूजना गाठ प्रबहार नदी पर है सिचाई यह व्षन सकती इसका मेन उद्देश है करनाटा किससे लावान विद होता है करनाटा किससे लावान विद होता है ते ते ंरा bet बैज्ट सलाल Πरियोजना चेनाब नती परुस्थित है सचाई एवं जल्विथत सक्ति इसका मेनुद्ध से और जम्रुकॉसमीरुस से लावान नारतपार ज्याकरी पुर्ण सतलस नती पर सिचाई एसिया की सबसे वड़ी परियोजना है हिमाचल पिदेश परिष्टे थे पानम परिष्टे थे पानम नदी परिष्टे थे सिचाई इसका मैं उद्देश है गुजरात इससे लावान में उद्दा कोल्टेम परियोजना सतलज नदी परिष्टे थे सिचाई एवं जल जल बित्धुत दोनों इसका उद्धस है पश्य मंगाल इस लावानवित होता है पराम्बी कूलम अलियार परियुजना आठ चोटी नदियों पर परियुजना है जल्विद्धूद भी सकती जल्विद्धूद भी बंदियों सिचाई दोनों उद्देश हैं इसके तमिलाडू और किरल इससे लावानवित होता है भात्ता नागल परियुजना आपकी सतलज नदि बरिश्त है पंजाब के हुस्यारफूर जिले में जल्विद्धूद सकती का उत्पादन और सिचाई दोनों उद्देश हैं पंजाब हर्याणा हर्याणा और हिमाचल पिदेश तथा राजिस्थान इस चारों राज जिससे ल नहर बहुत है राजिस्थान नहर पर याइसे इंद्रां इंद्रा गांदी नहर भी बोलते हैं पंजाब में शच्द्रल नदि पर है शिचाई इसका मुख उध्देश है राजिस्थान पंजाब हर्याणा इससे लावानवित होते हैं दावुदर घाटी परियोगना पर इस्र शकति उत्पादन यानिकि बित्त सकति उत्पादन वसे Idonoris के काम और वुड़ी साल तकि पर यह देखने के विविए इसके लावान बजना कि तुंग भत्वाद्र नदी पारिष्ट थे सकति उत्पाद्न वसे चाहिए दोनों देश इंसके आ चाहिकि आत्पिकत करनाटकस से लावान वीलूत होता है इस चाहिकश़ 2card science सापास्ट प्वश्च मंगाल यह से लावान वीलूत होता है कौनसा पश्च मंगाल नागार्जुन सागर परियुजना ये आपकी किष्णा नदी परिष्टे थे सक्ति उत्पादन और सिचाई ये इनके मेन उत्देशें उत्द पिदेशें से लावान वित होता है कोसी परियोजना कोसी नदी परिस्ते थे बाड़ नेंतन से चाई सक्ति उत्पाधन इसके मेनुद्दे से विहार और नेपालिस से लावान वित होते हैं कि गंड़क नदी परियोजना गंड़क नदी पस्तिते सक्ति उत्पाधन और से चाहिए इसका मेनुद्दे से बिहार और नेपले से लावान वितुते हैं तो यह थी आपकी प्रमोग परियोजना है कि अब चलते हैं भारत में खनिश संसाधन देखते हैं यह आपके खनिश बदार्थ हो गया प्राप्ती सतल हो गया जहां से प्राप्त उता है मुख तत्त हो गया इनकी बारे में तामा याक के जहरखंड सिंग भूमी हजारी बाग से देखने को मिलता है इसकी प्राप्ति उती राजिस्थान के खेतरी जुन-जुनो भीलबाडा अलवर सरोई महराष्ट के कुलापुर करनाटक के चीतल दुरुग हासन रायपुर रायचूर मद्धपदेश के वालगाट और आंध्पदेश के अगनी कुंड ठीक है याद रखी भारत तामा के उत्पादन में बिथ्थम तीन राज्य किर्म साब की पहली मद्धपदेश दूसरा राजिस्थान तीसरा जारखंड तो इन्हें याद रखी है फिर आपका लोह एसक इसके हम प्राप्तिस्तल की बात करें उडिसा उडिसा में सोनाई क्योजार मयूर भंच जारखंड में सिंग्भूवी हजारीवाग पलामू एबं धनवाग चंतिगिस्कड़ में आपका बस्तत दुरुख रायपूर रायगड़ बिलासपूर मद्धपदेश में आपका जवलपूर कर्णाटक में आपका बेलारी, चिकमंगलूर, चितल, दुरु, महराष्ट में रतनागिरी और चंद्र, तमिलाडू में सलेम, तिरुचरापली और गुआ में देखने को यहां से प्राप्ति होती है बारत में लोह है इसके कि उतपादन में पहले दूसरे और तीसरे स्थान पर क्रमसा करनाटक, चतिसगर उडिशा देखने को मिलता है, चौत्रा इस्थान गुआ का है पाँचपा जार गंड का है, ठीक है, मैगनीच, मैगनीच की प्राप्ति होती उडिशा की सुन्दर गढ संबलपूर, बोलंगेर केंचर, कालाहंडी, कोरापूर, महराष्ट की नांगपूर, भंडा प्राटक की से मोगा, बेलारी चित्तव द्रोग विजाबूर, आंध्पिदेश की स्री काहूलम, गुजरात की पंच महिल बड़ोदा, जारकंड की सिंग भूमी, राजिस्थान की वासवर, उडिशा भारत का 34, 34, 34, 35% मैगनीच, पहना करने करके पिथम इस्थान पर, अंध्पिदेश साब का तीसरे नंबर पर, ठीक है, पर आपका बॉक्साइड, क्या है बॉक्साइड, इसकी प्राप्ति होती है, उडिशा जारकंड, उडिशा जारकंड के आपके कोडरमा हजारी बाक से, बिहार, गया और मुंगेर से, महराथ, नागपूर, भंडारा, र में आत्मने बहर है, बारण में ओक्साइड का उत्पादन सबसे दिक आपका उडिशा में देखने को मिलता है, खुल उत्पादन का 42 पितीशत, दूसरे स्थान पर आपका गुजरात है, तीसरे पर आपका यार घंडर, पैटॉलियम, यह असम के डिगबोई, सुर्मा अंकले सुर्, महराष्ट के बंबे हाई से आपकी प्राप्ति होती है, बंबे हाई की कोज 1965 में हुई, यहां से तेल उत्पादन की शुरुवात ONGC के द्वारा 1976 में, और 1974 में हुई थी, कोईला, जार खंड में धनवाद, सिंग भूमी, ग्री हीड, ग्री डी है, पश्चिम मंगाल में रानी गन्ज, आसन सूल, चतीस गड़ में राय गड़, उडीसा में देश गड़, तत्म तल्चर, असम में माकूम, लखीमपुर, महराष्ट में चंद्रा, तेलंगाना में सिंग रे अपका नाम चिक नाम रूप, यहां से प्राप्ति होती है, बारत में कोईले के उत्पाद में पिथम तीन राजी क्रमसा जार खंड, चतीस गड़, उडीसा है, एंथे साइड सबसे उत्तम सणी का कोला, देखने को मिलता है, एंथे साइड, ठीक है, पहले नमर पर आपका जारकंड पर चतीस गड़ फ्रवड़ीसा, ठीक है, पहले आपका अब्वेक, आंद्पिदेश के नेलोड जिला से, जारकंड के पलामू, गुज्रात के खेड़ा, मद्पिदेश के करनी बाला गाड जवलपूर से, और चतीस गड़ के विलासपूर, और राजिस्थान से आद्पिदेश की, वह अरत्मान में आद्पिदेश भारत का 72 पिदेशस से अधेक अब्रग प्यदा करता है, उत्पादन में दूसरा इस्थान राजिस्थान का है, पहला आपका आद्पिदेश, उसके बाद राजिस्थान, ठीक है, अब चलते हैं आगे जस्ता, राजिस्थान के उद्प्र, उर्छिसा, जमूकस्मीर में उत्पादन दूसरा सा, यहाँ से आपको उत्पादन होता है, जस्ता, राजिस्थान उत्पादन में विथम है, राजस्थान के जवार खान जस्ता उत्पादन के लिए पिसिद्ने आपकी तो याद रखिए पहला इस्थान पूछेगा या फिर कोई आप अगर राज का एक्जान दे रहे हैं तो उस राज्य के बारे में पूछेगा और एक बात हमेशा याद रखिए इसमें कोई खान चाल व्रेनियम के बात करें तो जहर खंड कि राजी हजारी बाग सिंग बूमी से उत्पादन उत्ता इसका राप्ती उति है जहर खंड पित्हमिस्थान पर और हैं मैं मेगनिसाइड की बात करें तो उत्रखंड राजिस्थान तमिलाडू आंधृदेश इसका सर्वादि मैं हमेंसे बार-बार आपसे यहीं सब्द क्यों बोल रहा हूं कि आप लोग मौक-टेस्ट लगाईए जितने से जितने हो सकें test दीजे जितने हो सकें जितने क्योंकि आपको कुश्चेंट्स पकडना सीख गये कुश्ट्न बनाना सीख गये तो कोई भी कुश्चन से गलत नहीं होगा अब आपने पूरा पढ़ लिए परियोजनाएं पढ़ लिए आपको पता ही ना हो कि कुश्चन किस तरह से आते हैं तो आप कुछ नहीं कर पाएंगे इसलिए बोलना हो बार बार की जितने से जितने जानदा हो सकते हैं मौक टेस्ट ल लगवा दिये हैं और जीबिग्जयन के भी लगवा दियां है तो आप देख सकते हैं 1100 कुश्चन के मुझे नहीं लगता है कि 1100 कुश्चन से बाहर कोई आपका कुस्टिन बनेगा क्योंकि उनकी व्याच्ख्याजरी कि और 1100 कुश्चन से देखेंए बहुत ज्यानदा हो खान और अनंत्पुर तेलंगाना में वारंगल तमिलाडू में नेलगिरी और सलेम जार खंड में हीरा बुद्नी खान सिंग्भू देश की कुल उत्पादन का अंठानवे अंठानवे पितीसत भाग अकेली कर्नाटक राज से प्राप्त किया जाता है दूसरा स्थान अंठानवे पितीसत भाग अकेली कर्नाटक से देखने को मिलता है और सबसे पिसे द्यापकी कोलार खान इसके लिए चादी चादी राजिस्थान के जवारखन करनाटक चित द्रोग और बैलारी आंद्रपदिश के कुड़ापपा गुटन टूर जारगंट के संथाल परगना सिंगुमी से लिगनाइट ए तमिलाडू राजिस्थान से इसका सरवादिक भंडार आपका तमिलाडू में देखने को मिलेगा टेन चतिसगड से इसका लगवक संपूर भंडार एवं उत्भादन चतिसगड की बस्तर जिली में होता है थोरियम राजिस्थान पाली और भीलबाडा से विसका सबसे बड़ा थोरियम निर्माता दिस भा साइड़ाइडस से इसके उत्भादन में उल्णिसषा पितमिस्थान बहें तंकिश्टन राजिस्थान Темिलाडू करनाटर यह इसकिंस आपका देगाहान राजैस्थान में सिसद आपका ज्यहरंकंड राजिस्थान हीरा मदपिदेश पन्ना से पन्ना की खान सुनी होगी आपने हीरा यहीं से देखने को मिलता है बारत के सीज पांच खनेज उत्वादक राज्यों की बात करें तो उडीशा राजिस्थान आंदपिदेश 36 गड़ जार कंड़े उडीशा राजिस्थान चट बारतिय खान भीवरो इसका मुख्याल है नांगपुर में तो एक कई बार पूच लेगा कि आपका खनेज येवं सर्विक्षन का येवं विकास किसके द्वारा किया जाता है तो जीओ जीओ लॉजीकल सर्वेय उप इंडिया इसका मुख्याल है कहा है कोलकाता नम भारतिय खान भीवरो इसका मुख्याल है आपका नांगपुर में देखने को मिलता है ठीक है अंकलेशों में 1960 में खोदे पहले को एक अनाम था वसुधारा क्या था वसुधारा तो यह थे आपके फिरमोख खनेज अब चलते हैं भारत के उद्धिवों की तरह तो सबसे पहले बात करते हैं लुए इस पात उद्धिवों देश में पहला लुए इस पात कारखाना 1874 में तब 1874 में वराकर नदी की किनारी कुल्टो आसन सोल पश्चे मंगाल नामक इस्थान पर बंगाल आयरन वर्क्स की रुग में इस्थाफित किया गया था तो याद रखी कव 1874 में कहां पश्चे मंगाल में देश में सबसे पहला बड़ी परमाने पर कारखाना 1907 में जारखंड राज में स्वर्ण रेखा नदी की घाटी में साक्ची नामक इस्थान पर जमसे टाटा जी जो आज आप नाम सुनते हैं जमसे सहाब का इनके द्वारा इस्थाफित किया गया था 1907 में बारती लोग इस बात कंपणी की बात के न तो इसकी स्थापना मैसूर आज बरत्मान जैसे आप लोग करनाटक कहते हैं पहले करनाटक को आप लोग मैसूर की नाम से जानते थे कि भद्रवती नामक इस्थान पर इस्थाफित की गई थी इसका बरत्मान नाम इस्टील कॉर्पोरेशन और बंगाल इसकी स्थापना 1937 में वर्णपूर पश्चे मंगाल में की गई थी बाद में 1953 में से भारतिय लोए इसपाथ कंपणी में मिला लिया गया बहलाई इस पाथ यह आपका कई बार कुश्चे से बन चुका है इससे बहलाई इस पाथ से इसकी स्थापना 1955 में ततकालीन मद्विदिस की बहलाई द्रुग जिला में अब लेकिन अब यह आपका 36 गड़ में पहुचता है क्योंकि आप सभी जानते हैं कि 1955 में पिख दो आप जाएग अब यह आप पूचता है किसके सहयोग से लगाई गी थी पूर सोवियस संगत यानि कि जैसे आज हम लोग रूस के नाम से जानते हैं यह पहले सोवियस संगत कहा जाता था इसमें कई देश और भी सामिल थे पंद्रे के करीब इसके साहता से इसकी स्थापना की गई थी तरयापका हिंदोस्तान इस्टेल लिमिटेड रावल किला इसकी स्थापना उडीसा के रावल किला नामकिस्थान पर की गई थी यह आपकी पश्चिमें जर्मेनी की साहता से की गई थी भिलाई की स्थापना आपकी सोवियस संग की मदस्ते राउल किला की जर्मनी की मदस्ते हिंदुस्तान इस्टील लिमिटेड दुर्गापुर इसके स्थापना 1956 में की गई थी पश्चमंगाल के दुर्गापुर नामकृस्तान पर यह बेटरिन की साहता से स्थापना की गई थी बोकारो इस्थील पिलांट इसके स्था सलेम स्पासयंत सलेम दमिलाडू में विसाका पर्द्नम विसाका पर्द्नम अन्धपिदीच में देखने को मिलता है विजे नगे स्पासयंत हॉस्पेट बीलारी जिला कनणाटक में इस्टील अथोर्टी ओव इंडिया सेल 24 जनवरी 1973 को 202,000 करोर पुँजी के साथ भारत इस्पाद प्राधीकन का भिलाई दुर्गापूर बुकारो राओकिला वन पूर सलेम विस्वेस्वेरिया लोह इस्पाद कार खाने को एक्सात मिलाकर संचालन करने की जिम्मेदारी दे गई थी बारत का पहला तटवर्थी स्पात कार खाना पीसा का प्रणम आंठ्पिदिस में लगाए गया था एलोमिनियम उद्द्योंग की बात करें भारत में एलोमिनियम का पहला कार खाना 1937 में पष्चनमंगाल में आसन सोल कि निकन जे के नगर में स्थाबित किया गया था कब 1937 में 1938 में चारकार खाने ततकालीन बिहार राज के मुरी केरल के अलवाई पश्चे मंगाल के वेलूर ओडिशा के हेराकुंड में इस्थाफित किये गए थे 1938 में हिंदुस्तान एलूमिनियम कोरपरेशन हिनडाल को की श्थापना ततकालीन मदिपतेश की कोरबा नामा के स्थान पर की गई थी मदरास एलूमिनीयम कंपणी तमिलाडी के मैट्टूर में इस्थाफित की गई थी bharat की पिरमुक एलूमिनियम कंपणी इनने में याद रखिय एक कम्पनिय हो ही सहायक देश जिनकी मदद से इन्हें इस्थाफित किया गया था प्रमुक्यन बाल को एसोवियसंग की मदद से इस्थाफित की गयी थी कोर्वा एवं कोर्णा में इसका प्रमुक्यन था हिंडाल को एफ फ्रांस की मदद से इस्थाफित हुई थी दामन अब elly की मदद से की गई थी जंबू कुजिमी नगर में मुझी और अलवाई में इसका कांदे मांल इटली कि मदद से की गई थी चैन्नाई मेंनटूरह जलेम Im is का पशित एलूम्हें ऑधनाatu 1955 यहाल सुगुड़ा इसका पूर्य में चैन्द एलूमिनियर उत्पादन करने में भारत का विश्व में आठवा इस्थान है एट्थ इस्थान है आठवा एलूमिनियम नेशनल एलूमिनियम कंपनी लिमिटेड नाल को देश के सबसे बड़े समनवीद एलूमिनियम सेंद परिशें का गटन साथ जन्मरी 1981 को किया गया था इसका पंजी केड कार्याल है भुबनेश्व में काए भुबनेश्व में और अषी उसके बाद है आप का सुथी बस्थ उद्ध्यू सबसे पुराना सुथीबस्थ की पहली मिल किस्थावना 1808 में आप समझ रहे हैं 1888 में कोल्काता की समीप फोर्ट गिलोश्टर में की गई थी किन्तु यह आज सफल रही थी सबसे पहला सफल आद्मनीक सूती कपड़ा कार खाना 1888 में बंबई में कवास जी डावर द्वारा खोला गया था जिसमें 1856 में से उत्पादन प्यार हुआ तो याद रखी वेसे तो इस था अपना 1888 में की गई थी लेकिन यह सफल नहीं हुआ था तो पहला सफल कार खाना 1888 में कवास जी डावर द्वारा खोला गया था इसमें 1856 में जाकर उत्पादन शुरूआ सूती वस्त उद्धियो तसरवादी केंदी यह करन महराष्ट और गुजरात राज्य में है अनपिर्मुक राज्यों की बात करें तो पश्चेमंकाल मद्वदेश तमयलाणू आंधवदेश केरल उत्तरवदेश है मुंबई को भारत के सूती बस्त्रों की राध्धानी के उक नाम से भी जानते हैं किसे मुंबई को भारत के सूती बस्त्रों की राध्धानी के नाम से जानते हैं आप लोगे कानपुर को उत्तर भारत का मैंचेस्टर के कहा जाता है कुएमबटूर को दच्छन भारत का मैंचेश्टर कहा जाता है एहमदाबाद को भारत का वोष्टन कहा जाता है कारपुर को उत्तर भारत का कुएमबटूर को दच्छन भारत का एहमदाबाद को भारत का ठीक है भारती एद्वेस्था में कपड़ा उत्युक का स्थान किर्स कीड़ी के बाद दूसरा है या उद्योग देश में औ के बाद रोजगार पदान करने वाला भी दूसरा सबती ब Karen का चसक में मिलता है, उसके बाद सूती उद्दो CJ नाम से मसूर जूट के देशों से सामानों को निर्मार करने में भारत विश्व में पित्थमिस्थान इसका पहला कारखाना कुलकाता की समीब रिसरा नामाकिस्थान पर 1869 में इस्थावित किया गया था कहां कुलकाता की समीब रिसरा में 1869 में भारत भारतिय जूट नेगम की स्थापना 1971 में की गई जूट के आयात निर्यात आंत्रिक बाजार की देखवाल के लिए की गई थी इसकी भारतिय जूट नेगम की स्थापना जूट उद्दोग से संबंदित पिनमोख इस्थान की बात करें तो बश्चे मंगाल में टीटअगड रेसराब बाली अगर पाड़ा वासबेरिया कान किनारा उलू बेरिया सीरामपुर बजबज हावडा स्यामनगर सिरपूर स्याल दय गरिलापूर हौली नगर बैरकपूर आंध्विदेश की बात करें तो विशाखा पतनम और गुंदूर उत्तरपिदेश की कानपूर सहर जिनावा गूरकूर बिहार की बात करें तो पूडिया कटियार सहर साथ दर्भंगा फिर आपका चीनी उद्द्योग बारत में आधूनिक चीनी उद्द्योग की बिहार में पहली चीनी मिल की स्थापना के साथ हुई थी कहां बिहार में पहली 1903 में भारत के निम्राज चीनी उद्द्योग से सम्मंदी थे महराष्ट मनसद नासिक एहमतनगर पूना सोलापूर कोलापूर बिहार की बात करें तो मोतिहारी सुगोली मजहुलिया, चर्पटिया, नर्कटियागन, मडोरा, सिगवलिया, सासा मुसा, मोतिहापूर, गोपालगन, डालमियानगर, साहरन, समस्तिपूर, दरवंगा, चंपारन, हसनपूर, आदी अगर उत्तर पिदेश के हम लोग बात करें तो देवरिया, भटनी, पडरोना, गोरकपूर, गोरी बाजार, सिसवा बाजार, वस्ती, बलरामपूर, गोंडा, बारावंकी, सीतापूर, हर्दोई, विजनोर, मेरट, सहरानपूर, मुरादाबाद, बोलंसय, कानपूर, अमीरा, फगवाडा, अमरस्सर, हर्याडा की बात करें तो जगधारी, रोहतर, तमिलाडू की बात करें तो अर्काट, मदूरे, कुएमबटूर, तिरूची रापल्ली, यह आपके तमिलाडू में देखने को मिलेंगी, आंध्विदेश की बात करें हम लोग, तो आंध्व का सेमेंट, पुद्यू, विसमें सबसे पहले आधुनिक रूप से सेमेंट का निर्माण 1824 में, वेटेन के पोर्ट लेंड नामकिस्थान पर हुगा था, तो याद रखिए, विसमें सबसे पहले आधुनिक रूप से सेमेंट का निर्माण कब हुगा, 1824 में कहां, वेटेन के पोर्ट लेंड नामक इस्थान पर अगर भारत की बात करें तो भारत में आधुनिक धंग से सिमेंट बनाने का कार खाना पहला कार खाना 1904 में अब समझ सकते हैं कि बेटेंड में कब 1924 में और भारत में 1904 में मद्रास में लगाए गया था जो आसा फर रहा था इसोसीट सेमेंट कमपनी लिमिटेड एसीसी की स्ताफना 1936 में की गई थी अगर भारत में प्रमुक सेमेंट उत्पाद अगराजियों की बात करें तो आंध्पिदिस में आपका किष्णा बिजय बाड़ा मंचेरियल मचेरि भद्राबती बागल कोट बंगलों तमिलाड की बात करें तमिलाडू की तो डाल मियापुन मधूख कराए तोलका पट्टी है मदवदिस की बात करें सतना कटनी जवलपूर रतला में 36 गड़ू की बात करें तो द्रुग जामूल तिल्दा मंदार अकलतारा है जारकंड की बात करें लो तो जपला खेलारी कल्यानपूर सेंदरी छिंक पानिय गुजरात की बार करें पूरवंदर द्वारका सीखा भावनगर सिवालियम और राना यार पंजाब की सूरजपूर में राजिस्थान जैपूर लखेरी हर्यान चर्की दादरी उडिशा उड़ड दचाएँ परियापका कागज दों कागज का पहला सफल कारकाना 1889 में लखनों में लगाया तो याद रखिए सबसे पहली आपका उत्तरकी देश लखनों में पहला कारकाना लगाया था 1889, मद्ध विदेश के नेपा नगर में ये भी मद्ध विदेश के कई मद्ध विदेश देख जाओं हो थे जो MPPSC, SIV, ब्यापम इसमें अधिक बार पूछा गया है मद्ध विदेश के नेपा नगर में अखवारी कागज और होसंगाबाद में नोट चापने के कागज बनाने का सरकारी कार खाना है नोट चापने का कार खाना होसंगाबाद और अखवारी कागज बनाने का कार खाना नेपा नगर में देख लिए जे नेवी कागज की प्रमु खुतपादर ग्राज्य जारकंड में संताल परगना बिहार में पटना बरोनी समस्तिपूर पश्चे मंगाल में टीटागन रानी गंज नेहाटी तिर्वेनी कोलकाता हुगली बड़ा नगर सिवराम सिवरा हुगली अधिपदेश की बाद करें तो राज महिंदी तिरूपती तेलंगाना में सिर्पोर कागज नगर उत्तरबद इसमें आपका सिखंद्राबाद मेरक सहरान पोर पिपराइच मुझपर नगर पिल्फ हुआ लठ्णों नेजी मद्वेदेश की बाद करें तो नयपान अगर अख अप्टी पलायम सलेम चरन महादेवी तिरोन तिरूनल बेली ततना पालने महराष्ट की अगर बात करें तो मैपूरे बलारपुर चंदपुर कल्यार कल्यार करान पिंपुरी भेवंडी रुखा गुजरात की बात करें तो वापी सूरत पडोद्रा राज़कोट बर्जोत रसायनिक और उबरा कुद्देव एतियासिक रूप से देश में सुपर फॉस्पेट और वर्वर्वक का पहला कारखना 1906 को तमिलाडू के रानी पेट नामक इस्थान पर इस्थापित किया गया रहा उननी सो चबालीस में करनाटक के बेलेगुला नामक इस्थान पर फर्टीलाइजस की नाम से अमोनिया उर्वर्वक का कारखना लगाए गया फिर 1947 में आपका अपका अमोनियम सल्पेट का पहला कारखना केरल के अलवाय नामक इस्थान पर खूला गया भारतिये उर्वरक नेमा उर्वरक निगम की स्थापना 1929 में किया जिसके अंतरकत एस भुखता भी तीसरे नंबर पर उर्वरक उत्पादन के मारे में तीसरे नंबर पर भारत की स्थिति भारत पोटास उर्वरक के लिए पूरी तरह आयात पनने पर है यानि कि अन्न देशों पर निर्भार रहते हैं भारत में पिती हेक्टर उर्वरक खपत में पित्थम इस्थान पंजाब दूसरा तीसरा आपका आद्विदेश और हरे नाड़ा है को कादारिक उर्वरक एकाईया तल्चर उडिशा रामा गुन्नम आद्विदेश कोरवा चत्तीस गड़ में अवस्थिति भारत में पिर्मो कुरासायनिक और वरक उत्वादक राजियों की बात करें तो जहरखंड सेंद्री राजिस्थान खेतरी सलादीपूर कोटा बिहार में आपका बरोनी उडिशा में रावकिला तल्चर उत्तरविदेश में कानपूर गुरकपूर इलावाद फूल महराष्ट में आपका मुंबई, ट्रामबी, अमरनाथ तथा लोनी वश्चे मंगाल में ववणपूर, हल्दिया, रिस्तरा और खारदा है करनाटक में मंगलूर, बेलागुला, मुलीराबाद गुजरात में कांडला, बडोद्रा, हजीरा, भावनगर अंध्पिदेश में विशाका पत्नम, तादिपली, तनूक, तमिलाडूने में नेबली, रानी पेट, इन नौर, कुएमबटूर, तोती कोरिन, अबाडी, मनाली उत्तरपिदेश के साहजाहपूर, एवं जगदीशपूर के कारखाना भी गयसाधारित है क्रभोंक का गयसाधारित प्यूरिया, अमोनिया, सेंथ आपका हजीरा, घुजराथ में देखने को मिलता है इसके बाद है आपका मौटर गाडी उद्देव कौंसा? मौटर गाडी उद्देव मौटर गाड़ी उद्ध्योग को विकास उद्ध्योग के नाम से भी आपनों जानते हैं इस उद्ध्योग से सम्मधित पिर्मों के काई यां हिंदुस्तान मौटर खुल गाता प्रीमियम ओटर प्रीमिये आटो मॉबाइल्स लिमेटेड मुंबई असोक लेलेंद चेनड़ी टाटा इंजिनिरिंग एंड लोको मोटिव कंपनी लिमेटेड जमसेत पुल महंद्रा एंड महंद्रा लिमेटेड उडे मारूती उद्ध्योग लिमेटेड गोड़गाउं हर्यान संद्राइज इंडर्स्टी इस्टन्डीज बैंगलोर का बैंगल सिंद्या इस्टीं में ट्रसाइओ इस्टेंड उन्हें 9 कि 1952 में भारत सरक्वात द इसका अधीज़्ास्तान ग Gold उन्हें करते हिजटीं के अन्निकाईवां जो जले alley theor लिमार करती है गाइडेन रीच बरक्सॉप लिमिटेड कोलका था पस्टे मंगाल में गौा सिफगार लिमिटेड एक गौा में मजगाव डाक्स लिमिटेड मुंबई महराष्ट में फरे आपका बायू निर्माड उद्ध्योग बायू यान निर्माड का पिथम कार खाना 1940 में कब 1940 में बंगलोर में हिंदुस्तान एरक्राप कमप्टिंग के नाप से इस्थापित हुआ अब इससे आप लोग हिंदुस्तान एरोनोटिक्स लिमिटेड के नाप से जानते हैं आज बंगलोर में इसकी पांच एकाईयां तथा कोरापुट, कोरवा नासिक, बेरकपुर, लखनव, हैदराबाद और कानपुर में एक एक एकाईयां बायू यान की निर्माड कार में स्रलगन हैं आपकी सरयापका सीशा उद्ध्योग भारत में सीशा का केंदी कंड रेल की सुविधा बाले इस्थानों में देखने में मिलता है इस उद्ध्योग का भिकास मुक्रूप से पश्चेमंगाल उत्तरपदेश महराष्ट तमिलाणू राज्य में हुआ है फिरोजाबाद से कोभाबाद भारत में सीशा उद्ध्योग के मात हूँ केंद देखने को आपको मिलेगे सीशा उद्ध्योग केंद की बात करने तो जैसे आपका गुजरात में बड़ोदा मोर्वी बिहार में पठना कहल गाओं पश्चे मंगाल में बेल गच्छिया, स्तीता रामपूर, रिसरा, बर्दमार, रानी गज, आसन सोल, जारकन की बात करने तो जमसेतपूर, हजारीवाग, धनबाद, माराष्ट में मुंबई, पूरे, दादर, सतारा, सोला, पुर्णागपूर, उतरपदिस में नैनी, राम पूर्बंगलोर, गुहार्टी में भी सीसा उत्देख देखने को मिलता है, यह आपके कुछ मत बोर्ड हैं, इन्हें भी यात रखे, कुटीर उत्देव बोर्ड, 1948 में बना, क्यंद्रिय सिल्क बोर्ड, 1949 में बना, अकिल भारती हथकरगा बोर्ड, 1955 में बना, 1950 में सोरी, अ आखिल भारती खादी एवं गिरामबोर्ड उत्देव, यह उन्नी सो चंगन में, लगूद्दोग उन्नी सो चंगन, केंद्रिय विक्रय संकठन चेंड़ी में, 1958 में, कब? 1908 में, अगर दवा निर्माड उत्देव की बात करने तो प्रमोकिस्थाने मुंबच दिल्ली रिसी केस अहमदाबाद, पूरे, पिंपरी, पैंसिलीन, मतुरा है थ्रावाद में, आपको दवा उत्देव की मिलेंगे, अभियांत की की बात करें, उत्देव की तो प्रमोकिस्थाने हटिया, दुर्गापूर, विशा का पटनम, नैनी, बंगलोर, अजमेर, जादवोर, भारी इंजिनेंट निगम लिमिटेड, यानि की HEC की स्थापना, राची में की गे थी, 1958 में, कब 1958 में, रेल उपकर्ड उद्देव की बात करें, तो चितरंजन, पश्टे मंगाल रेल के इंजन बनाने का सबसे पुराना कारखाना, आपको देखने को मिलेगा पश्टे में, इस कारखानी की स्थापना, 26 जन्मरी 1950 के दिन, चितरंजन लोकोमोटिव बक्स के नाम से हुई थी, वर्तमार में होगा है, विद्धूत इंजन का निर्माड हुरा है, यहाँ पर, डीजल से चलने वाली इंजनों का निर्माड वराड़ सी में, उत्तर पिदेश में, रेलवे उनजन निर्माड का कार जमसेदपूर जहरकंड में भी होता है, आई-ाइटी रोड़की में देश का पहला रेलवे उनजन थामसं को सरक्षित रखा गया है, आई-ाइटी रोड़की में, रेले के डिपए बनाने का प्रमुक्य चेंड़ई के समीब, प्रामबूर नामकिस्तान परसन 1952 में स्थापित किया गया है इसमें उत्पादन की सुरुवायत आपकी 2 अक्टूबर 1955 को देखने को मिली 2 अक्टूबर 1955 इसके अन्य प्रमुक्यन्द की बात करें तो बंगलो और कोलकाता में देखने को आपको मिलता है पंजाब में आपका कपूर थला में इंट्री गेल कोच फैक्टरी की स्थापना की गई रायवली ली उत्तरपुर उत्तरपिदेश कचारा पारा पश्टे मंगाल रहें रेल भी कोच फैक्टरी की नई उत्पादनिकाईयां लगाएंगे केरल के पाला कार में भी रेल कोच फैक्टरी लगाया जा रहा है बिहार के मडोरा में डीजल इंजिन और मादीपुरा में बिद्धूत इंजन कारखना लगाया जा रहा है शपरा बियार में रेल भील फैक्टरी श्थाफित की इड़ी पश्चिमबागाल में दनकूनी में बिद्धुत डीजल इंजन के अभग बनानी की दो फैक्टरीयां लगाई जा रही है बिजली के समागन की बात करें तो भुपाल हरित्वार रामचंदपुरम हैदरावाद तिरु शुरापली और कोलकाता में देखने कू मिलेगी टेली पाउन की बात करें तो बैंगलोरू नारायनपुर कोलकाता में देखने को मिलेगी उनिवस्थ एवी बहुत मात्पून है बारत में उनिवस्त की पहली इन मिल यानि की उद्द्यूग आपका 1876 में कानपुर में स्थापित किया गया था परंतुई सजुद्यव को बास्तवी विठास 1950 में के बादी अध्कू पंजाब में लुद्याना जलंदर धारीवाल अमरसर मात्वून केंदर्स की उनिवस्त के उनिवस्त के मात्वून के अंध्रों की बात करने तो करनाटक में आपके बंगलोर मैसूर हो गया पंजाब में अमरसर धारीवाल जम्मू कस्मिर में सिरी नगर उत्तर पिदेश में मिज्यापूर आगरा मुजब पून नगर सायजापूर राजिस्तान में जैपूर जर्मनी आदी भारती एक कालीनों के मात्वून आया तक थे आप जाते हैं कि बड़े साही परिवार भी पहले हमारे यहां की सूती बस्त हो गया उनिवस्त हो गया इन्हें मंगवा आया करते थे बहुत फैमस विरहा करते थे इसी के चक्र में मसाला और इसी उद्द्यों के साथ रेस्णों को अउत्पादन नोगוד मुगा रेस्ण में भारत को एकादिकार है कि एकादिकार कहने का मतलब है कि जैसे आक किसले compr área को काम कर रहे हूं कि दूसरे को उसकी अनमतिया कि दूसरा कुछ कोी करिक न आरा हो तो उसे एकादीकार कर लेते हैं आपने देखा होगा कि पहले अंग्रेजियों को एकादीकार थभ्यापार करने का फिर उसके बाद 1918-1913 में खतम हुआ फिर 1839 में फूरी तरह से उनका एकादीकार खतम हुआ कर्णाटक देश का एक 31.37 पे इक कच्चा रेशा मुथभादन करता है यहां सहयत्तूती मलवरी रेशाम बनाए जाता है यहां देश का 56 फिष्टी यानि कि 56 पितिसस रेशमी दागा बना जाता है कहां कर्णाटक में संस्थान है पहले से रहेसा मुत्पादन आंद्रपिदेश में आपका दूसरे नमर पर 35 भारत के कुल कपड़ा निर्याद में रहेसमी बस्तों का गयोतान लगभग तीन पितीच सकते गयर सहतुती रहेसम मुक्ता असंभिःद्र मद्रद मेर से पिराप्त हुता है इन संस्थानों को देख ली चीँ स्थान यह आपका मैसुर ब्रह्मकुत में मिले अब को देखने को केंदी ये रिए रेसम अनुसंदान ये आपका मेंधी पातर मेगालाय में मिलेगा केंदी ये टसर अनुसंदान पे जिक्चन राची जहार खन्ड में देखने को आपको मिलेगा ये रेसम उत्यों के केंद्रों की बात करें होगा रमलो तो करनाटय में बंगलोर मैसूर जम्मू कस्मिर में सिरीनगर जम्मू उदंपूर अनंतनान बारामूला पंजाब में अमरस्तर गुरुदासपूर हुसिहारपूर लोध्याना तमिलाड़ू में आपके सलेम तंजोर शिरापल्ली कुएमबट्व पश्यम बंगाल में मुर्सीदाबाद वंकूडा हावडा 24 परगना गुजरात में आपका एहम दाबाद सूरत सूरत भावनगर पूरबंदर बिहार में भागलपूर गया पठना उत्तरफ देश में मीर्जापूर वराणसी साह जहांपूर बारत चीन के बाद विश्कत दुतिये रेसम उत्पादक देश है पहले पर आपका चीन दूसरे बार बारत आप देखते हैं हर जगे आपका ग चरम उध्यूग के मुख केंद आपकी कानपूर आगरा मुंबई कोलकाता पटना और बैंगलोर में देखने को आपको मिलें कानपूर चरम उध्यूग का सबसे बड़ा केंद यह जूते बनाने के लिए पशित है आपने देखा हो है चम्रा उध्यूग आपका अधिकतर का जा रहा है या गहीं स्थापित किया जा रहा है तो यह थी आपके प्रमोख कोद्द्यों हमारे देश की अब हम लोग बात करते हैं भारत में परिवहन बिवस्था के बारे में सबसे पहले बात करते हैं सड़क परिवहन भारत की भारत की सबसे बड़ी सड़क प्रिणाली वाले देशों में से देश में सड़कों की कुल लंबाई आपकी लगभग 46 से समलोग 9 लाग किलोमीटर है यह भी आकड़े आके बदलते रहते हैं टाइम-टाइम पर अब आप भी जाते हैं कि नई सड़कों का भी निर्माड उता रहता है तो इसलिए करेंड से जोड़े रहिए इसलिए राष्टिय राजमारगों की बात करें अगर हम लोग तो इसका निर्माड प्रबंदन इवं रख रखाओं की जिम्मेदारी भारा सरकार द्वारां निभाई जाते हैं इसका नियंतन के अंधरी ये लोग निर्माड बिभाद द्वारां किया जाता है आर्थिक समिक्षा 2015 सुले के नुसार राष्टिय राजमारगों की कुल लंबाई 96214 किलोमीटर है यह संपूर्ण देश की सड़कों की कुल लंबाई का लगवग एक दसम लोग 9 किलोमीटर है जो सड़क परिभान का लगवग 40 पितिसत यातायात संपन कराती है तो याद रखिए जो भी आर्थिक समिक्षा आती है मतलब 2019 भी साया हुआ है भी तो आपको उसी के साब से याद रखा करिएगा ठीक है बस इसमें आपके लिए दो ही पाइंट महत्कून है इसके निर्मा राजमार विवाग की तहट इससे आपके कुश्टेंस पूचे जाते हैं कई बार पूच लिए गया है पिरमुख राष्टी ये राजमार है ये आपके राष्टी मार कहां से कहां तक ये जाता है कुल लंबाई इसकी राष्टी है राजमार एक एनेच फष्ट संख्या फष्ट इसकी लंबाई है 1226 किलूमीटर राष्टी है राजमार टू संख्या टू दिल्ली से कोलका तक तक जाता है इसकी लंबाई है आपकी 1490 यानि की 1490 किलूमीटर राष्टी है राजमार टूरी ये आपका आगरा से मुंबई तक जाता है इसकी लंबाई है 1161 किलूमीटर राष्टी है राजमार शंख्या चार ये आपका मुंबई से चन नहीं तक जाता है इसकी लंबाई है 1415 किलूमीटर राष्टी है राजमा सथ किलो मेर्क क्ट्ष संख्या 6 एक ओल काता से मुंबई तक जाता है इसकी लंबाई 1945 किलो मेटर राश्टियर्ज मार्क 7 यह सबसे बड़ा है सबसे लंबा वरामरडर्शी के कन्याकमारी तक जाता है उत्तरक्षपधिश म्रeं सम्रसी के तमिलानू कन्याकमारी तक जाता है इसकी कुल लंबाई है आपकी 29, sorry 2389 km, राष्टिय राजमार्ग संख्या 8 दिल्ली जैपुर मुंबई तक जाता है, इसकी लंबाई 2058 km, याद रखे राष्टिय राजमार्ग जो आपका 7 है, इसे राष्टिय राजमार्ग 44 भी कहते हैं, NH 44, यह सबसे लंबा है, बारत में सबसल सबसे लंबा राष्टिय राजमार्ग सेविन है, जो आपका उपतर पिदेश में 128 km, इसकी लंबाई है, मद्पिदेश में 504, मायराष्ट में 232, आंद पिदेश में 753, करनाटक में 125, तमिलाडू में आपकी 627, तो आंद पिदेश में आपकी सबसे जाना है और करनाटक में इसकी लंबाई सबसे कम है, राष्टिय राजमार्ग संख्या 1 और 2 समलेत रूख से आपकी Grand Trank Road कहा जाता है, इसे GT Road कहते हैं आप लोग, राष्टिय राजमार्ग संख्या 1 और 2 को मिलागा, राष्टिय राजमार्ग संख्या 1 A में जवाहर सुरंग आपक देखने को मिले गया को, राष्ट्टी राजमार्ग संख्या 1A लेह को जोजील दर्रा होते हुए कसमी घाटी से जोडती है, यहां राजमार्ग जलंदर से जम्मू एवं श्रीनगर होते हुए उरी तक जाता है, आपना उरी हामला सुना था वहीं तर जम्बू और सिनिर्णगर को जोड़ने वाली वनिहाल दर्रे में ही जवार सुरंग आपको देखने को मिलेगी भारत का सबसे छोटा अगर राश्टी राजमार्ग की बात करें तो 47A है 47A जिसकी लंबाई मात 6 किलोमीटर है यह आपका केरल के बिम्मिनाद जील में इस्तिप बिलेंगटन दूइप मैस्ते थे राश्टी राजमार्ग 15 राजिस्थान के मरुस्तल से होकर गुजरता है राश्टी राजमार्ग 15 यह आपका कईवार पूच लिया गए है स्वाडेम चत्रुभ जेवजना के इंतरगर अपकी 5846 किलोमीटर लंबे राश्टी राजमार्ग द्वारा चार महानगरों को कौनकोने दिल्ली, मुंबई, चैन्नई, कोलकाता यह आद रख लिजियन को दिल्ली, मुंबई, चैन्नई, कोलकाता को जोड़ा जाएगा राश्टी राजमार्ग विकास कारक्रम के इंतरगर बनने वाले उत्तरदच्चन कल्यारा से स्री नगर को कन्याकुमारी सित्हाँ पूर्पश्चम गल्यारा से सिल्चर को पूरबंदर से जोड़ा जाएगा यह भी आपका पूंच लिया जाता है तो इसमें राश्टी राजमार्ग विकास कारक्रम के तहट उत्तरदच्चन कल्यारा से आपको स्री नगर को स्री नगर जम्मुकस्मीर से कन्याकुमारी को और पूर्पश्चम में आपका सिल्चर को पूरबंदर से जोड़ा जाएगा इसकी कुल लंबाई 7522 किलो मीटर होगी कितनी 7522 किलो मीटर अगर हम लोग राजमार्गों की बात करें तो इसका निर्मार एवं रख रखा हो कि जिम्मेदाई आपके राज सरकार की होती है किसकी राज सरकार की जो राजियों की राजमार्ग की लंबाई वरतमान में आपकी 1,42,613,687 है मैं बार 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 बोल रहा हो इसके लिए आपको करेंट से जुड़ना पड़ेगा अगर आप चाहते हैं कि जब पेपर देने जा रहे हैं तो तो उस समय आपको याद रखना अगर कुश्चिन पूछे जाएगा तो उसी समय का पूछा जाएगा आज के बारे में नहीं पूछा जाएगा कि आज कितनी लंबाई है आप जिस समय पेपर देने जा रहे हैंगे उसी की समय पूछा जाएगा भारत में सड़कों की सरवाधिक लंबाई आपकी महराष्ट में देखने को मिल में का स्यक्के में बारत में अगर सरवादिक सड के घंत किरल राज में देखने को मिली गा कि 526789 किलूमीटर पिती एक 122 किलूमीटर चेतफल में देखने को मिली गा कि अगर अगर सबसे कम की बात टो यह जमू कस्मीिद में सड़कों का गनत देखने को मिलेगा सबसिकम केंद सासे प्विदेशों में सरवाधिक सड़क गनत आपका दिल्ली में 19,931.89 किलोमीटर पिती 1000 वर किलोमीटर चेतवल में दूसरा इस्तान आपके चंडीगड़ का है सड़क निर्माड चेत में निजी भागेदारी को बढ़ावा देने के लिए सरकार ने बनाओ चलाओ और हस्तानतित करो यानि कि बीयोट की नेती अपनाई है इसके तहित क्या होता है कि कोई प्राइबेट कंपनी किसी सड़क का निर्माड करती है उस पर जो भी टेक्स होता है उसे वही बसूलती है जब तक कि उसका बनाया जितना निर्माड किया गया है उसका ना निकलाए और कुछ फायदा ना हो जाए उसके बाद है सरकार को सौप देती है माल परीवान का लगवाग 65 पिती सड़क यातरी परीवान का 80.4 पिती सड़कों से आपका देखने को आपको मिलता है फिदान मंत्री गिराम सड़क ये उजना के इंतरगर 500 की आबादी वाले सभी गाओं को बाहर मासी सड़कों से जोड़ना होता है यानि कि जहां 500 आबादी है आपके किसी भी गाओं में वहाँ पितान मंत्री शड़क योजना बनाई जाएगी यह आपके लिए आंकड़े इसके इन सोट ले लीजिए अगर आपको लगता है जिरूरी बना मैं तो यही कहूंगा कि जो नए आर्थिक सर्वेक्षण आती हैं उनको याद रखें क्योंकि उनसे questions नहीं कुछे जाएगे आपके जो हाल में रहते हैं उन्हीं से कुछे जाते हैं विस्त का सबसे उचर सड़क मार्ग ले शिरिनंगर मार्ग है जो कारा कुरम दर्रे को पार करता है इसकी लंबाई की बात करें उचाई की लवल 3450 मीटर कितनी है 3450 किलो मीटर है 2006 में से राष्टी राजमार्ग 1D NH1D घोसित किया गया है एसिया का सबसे बड़ा रोप बिमार्ग यानि की रज्जु मार्ग गड़वाल से गड़वाल में जोसी मट और ओली को जोड़ता है जिसकी लंबाई आपकी 500 मीटर है कितनी 500 मीटर है यह आपके अबर भारत में राष्टी राजवालग को राजवाल इपसूची दी गई है इसमें एक ही बात कहूँगा मैं क्या कहूंगा यह राजी के नाम होगा इस तरफ तो राष्टी यह राजमाराग संक्या ओकुल लंबाई अपने अपने राजी का नाम याद रखे क्योंकि आप स्टेट PCS देते हैं या फिर कोई एक्जाम देते हैं स्टेट का तो उसमें पूंचा जाएगा और इसमें जो फ देश यहां से आपका राष्टी राजमाराग संक्या NH4, NH5, 7, 9, 8, 9 के बाद 16, 16, 18, 18, 43, 63, 202, 205, 214, 214, 211, 211, 212, 222, 232 यह सबी राष्टी राजमाराग संक्या दे गई है 4, 5, 7, 9 तो यह तेलांगा राष्ट यह सबी आंपिदेश से गुजरते थे हैं कुल लंबाई इसकी 7,028 किलूमीटर थी अन्वानने को बार की बात करें तो यहां से आपका राष्टी राजमाराग संक्या 223 गुजरता है इसकी लंबाई 231 किलूमीटर अरुणा चल्पिदेश की बात करें तो बब यह आक की इसकी कुल लंबाई है 380 अरुणा चल्पिदेश में इन सभी राष्टी है राजमाराग की असम की बात करें तो 31, 31B, 31C, 36, 37, 35, 38, 49, 49, 51, 52, 52B, 53, 51, 62, 162, 159, 152, 153, 155, 127B, 315, 1 यह सभी आपकी असम में देखने को मिलेगी और इनकी लंबाई यह 3575 किलोमेटर अगर बिहार की बात करें तो NH2, 19, 28, 28, 30, 31, 57, 78, 81, 82, 84, 85, 99, 91, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 110, 131, 327, 333, 527 यह सभी आपके बिहार में आपको देखने को मिलेगी इसकी कुल लंबाई 4549 किलोमेटर देखने को आपको मिलेगी फ़रे आपका चंडी गड़ अगर चंडी गड़ की बात करें तो NH21 आपको देखने को मिलेगा 15 किलोमेटर की लंबाई है 36 गड़, 36 गड़ में आपका राष्टी ए राजमार्क संख्या 6 यानि कि NH 6, 21, 16, 43, 78, 21, 21, 21, 21, 233, 3078 फुल इसकी लंबाई है किलोमेटर में अगर दिल्ली की बात करें तो 1, 2, 8, 10, 24, 336 NH है मतलब राष्टी ए राजमार्क संख्या है अस्ती किलोमेटर इसकी गुवा की बात करें तो फोरे, 17, 17E और 17B इसकी को लंबाई 262 किलोमेटर है गुजरात की बात करें तो N, E, 1, 6, 8A, 8B, 8C, 8D, 80, 14, 15, 69, 113, 228 इसकी को लंबाई आपको मिलेगी गुजरात में 3,930 किलोमेटर अगर हर्याणा की बात करें तो NH 1, 2, 8, 10, 21A यानि की 21A, 22, 65, 71, 71A, 72, 73, 73A 2557 यानि की 2557 किलोमेटर इसकी लंबाई देखने को मिलेगी हे माचल प्रिदेश की बात करें तो इसमें आपका राष्टी राज मार्ग संख्या 1A, 20, 21, 21, 22, 72, 88, 73, 305 राष्टी राज मार्ग आपके हमाचल के देखने को मिलेगी इसकी को लंबाई 2360 किलोमेटर है आपके 2396 किलोमेटर है आपकी हमाचल प्रिदेश में अगर हम लोग जम्मू कस्मीर की बात करें तो 1A, 1B, 1C और 13 का विस्तार मिलेगा 2319 km लंबाइस की देखने को मिलेगी जम्मीर कस्मीर है जार खंड नहीं दो 613, 23, 31, 26, 31, 32, 33, 75, 78, 99, 99, 100, 114, 333 इसकी कुल इन सभी की कुल लंबाई आपको जहार खंड में 297 km देखने को मिलेगी करना टक क्या है करना टक या चार नहीं चार चार चारी 7, 9, 13, 73, 48, 63, 206, 207, 209, 202, 218, 234 किलोमीटर इसकी लंबाई देखने को मिलेगी केरल 17, 47, 49, 208, 212, 233, 320 यहां आपकी 1812 लंबाई देखने को मिलेगी मत्पिदेश की अगर हम लोग बात करें MP की MP में आपका NH3, 7, 12 यहां की बार है बार है यह 25, 26, 27, 69, 79, 85, 78, 89, 86, 92, 26, B, 89, 972 से देखने को मिलेगी कुलिस की लंबाई मिलेगी यहां 5185 किलोमीटर टेक है इन सभी मार्कों की अगर महाराष्ट की बात करें जाए तो NH3, 4, 4, B, 6, 7, 8, 9, 13, 16, 70, 50, 50, 69, 204, 211, 222, 26, B, 360 देखने को मिलेगी इन सभी की टोटल लंबाई होगी महाराष्ट में 6,335 किलोमीटर मड़ीपुर की बात करें तो 49, 53, 150, 125, 102, 102, A, 102, B, 133 इन की टोटल लंबाई होगी 154 किलोमीटर मेगाले में आपका 40, 44, 59, 62, 117, 124 इसकी कुल लंबाई मिलेगी मिजूरं 44, 55, A, 55, B, 150, 155, 502, A इसकी कुल लंबाई 1180 देखने को मिलेगी नागलेंड की बात करें तो 36, 49, 61, 150, 155, 502 देखने को मिलेगी इसकी कुल लंबाई मिलेगी आपको 1046 किलोमीटर औरीशा की बात करें तो 5, 55, 23, 42, 43, 60, 200, 201, 203, 215, 270 इस अभी आपकी इनकी लंबाई होगी 4,685 किलोमीटर में पॉंडो चेरी में आपका देखने को मिलेगी 45 और 66 राष्टी अराज महार्ट संख्या 45 और 66 इसकी 64 किलोमीटर लंबाई है यहां पांडी चेरी में हैं अगर पंजाब की बात करें तो इसमें एनेजबन वने 10-15-20-21-24-74-71-95 इसकी कुल मिलाग के लंबाई है 21-36 किलोमीटर पंजाब में राजिस्थान राजिस्थान की अगर हम लोग बात की जाए तो यहां एनेज त्री यानि की राष्टी राजमायक्षन के थीन आठ ग्यारे ग्यारे यह बारे 14-15-65-76-39-89-90-11-13-12-11-16- इसकी टोटल लंबाई मिलाकर 7806 किलोमीटर है राजिस्थान सिख्किम की बात करें तो यह 31-310-309 की कुल टोटल लंबाई है तमिलालू यह एनेज फोर यानि की राष्टी राजमायक्षन किया 45-7-7-45-45-45-47-49-66-66-66-67-67-205-207-208-209-210-219-220-226 इसकी कुल मिलाकर टोटल लंबाई लित्मिल लाड़ू में आपकी 5006 किलोमीटर है तिप्पुरा में आपका 44-44 यह देखा जाएगा इसकी लंबाई 562 है उत्राकंडे की बात करें तो राष्टी राजमायक्षन 252 बात्र बात्र यह देखा जाएगा इसकी टोटल लंबाई मिलेगी आपको 2365 किलोमीटर कितनी 2365 किलोमीटर अगर उत्तर विदेश की हम लोग बात करें किसकी उत्तर विदेश की तो यह आपको राष्टी राजमायक्ष संख्या दो दो यह तीन साथ ग्यार है उननेश च 24 25 25 26 26 829 56 चपन चपन अचपन भी 58 बात्तर बात्तर यह 53 चौटर पचतर चैतर 80 87 91 92 93 96 97 97 1923 31 देखनों को मिलेगी इस सबी की टोटल लंबाई मिलाकर उस्तर पिदिश में आपकी 7863 देखनों को मिलेगी पष्चि मंगाल की बात करें तो राष्टी राजमार्च संक्या 2, 6, 31, 31, 31, 32, 34, 31, 55, 80, 81, 84, 114, 117, 116, 231, 232, 29, 10 km देखने को मिलेगी इसकी लंबाई, दादर नागरावेडी, 448, 31 km देखने को मिलेगी लंबाई, दमन अदुई, 448, 251, 22 km देखने को मिलेगी, ठीक है, इस तरह से टोटल लंबाई की वाद करें, 92,849, 258, 59 km देखने को मिलेगी, राष्टी राजवानगू की संख्या, ठीक है, तो यह थे आपकी राष्टी राजमार, अब चलते हैं लोग रेलवे परिमार की होगे, बारती रेल एसिया का सबसे बड़ी है, और विस्क की चौती सबसे बड़ी रेल वेवस्ता है, सोच रहे हैं आप लोगे, जो आपकी बारती रेल वेवस्ता है, एसिया की सबसे कि बाहरत में सरप्थम रेल वेवस्ता कारंब आपका अप्रेयल अठाएit मुंबई से थाड़े की समय हुआ था या के लौड डलवजी की समय हुआ था ठीक है कहा से कहा तक चली थी मुंबई से थाड़े तर ए 34 किलो मीटर की दूरी थी इसके बीच और आप याद रखेए कि सबसे पहले आपकी अपरेल 1803 में चली थी रेल टीक आपके देश में विस भारती रेल वे बोड की स्थापना की बात करें तो मार्च 1905 में की गई थी भारती रेल वे बोड की बात की सबसी तेज रफटार ट्रेंड की बात करें तो दिल्ली जहांसी गतिमान एक्सवरेस इसकी अधिकतम रफटार एक सो साट किलोमीटर पिती घंटा है अभी आपकी एक बंदे मात्रम चली हुई है इसकी भी रफदार सबसे अधिक है ठीक है यह आपकी दिल्ली से बना रस्त तक चलती है देश में तीन पिकार की रेट बे होते हैं इन्हें याब रखना है आपको बड़ी लाइन इसके पटिरियों की चोड़ाई होती है 1.676 मीटर मीटर की तो इन्हें याद रखना है रेल बित्वर्स को 1924-25 के बाद एडवर्ट कमेटी की सिफारिश पर सामान राजस से अलग किया गया था लेकिन आप सभी को पता होगा कि 2016 में इसे पुना सामान बजट में सामिल किया गया है यानि कि पहले रेल बजट अलग से पेस किया जा जिस तरह से आप लोग जानते हैं कि आपकी बैनकों का राष्टी कर नंचसि एकन उन्नीस औरे न्यसी एकन का चौनथिinaire इस तरह बारतिये रेल बैंकों का राष्टी कर नंचस स्में अलगा होता है कि सब के लिए खोल देना किसी भी चीच निफ भी चीच को सामानर्त यह बारतियर रेल पिसासन तत्हा प्रवंद की जिम्मेदारी रेलवे बोड़ पर है रेलवे में आपके 17 मंडलों में से जो पहले 9 थे बांट अगया पितेक मंडल का प्रावदान महाप्रवंदक होता है याद रखिए अब आपके 18 है बोची के आंद विदेश में भी एक नया रेल बिजोन बनाए गया कितने 18 है अगर हम लोग मंडलों की बात करें इसकी है तो इसमें आपके लिए नीचे दिए रहे हैं देखिए इस चेत्री रेल पे होगया मुख्याले होगया स्थापना बावर्स होगया उद्च्छन रेल भी इसका मुख्याले चेन्नी में है इसकी स्थापनापकी 14-4 उन्नी से इंग्यावन में हुई थी और उसके बाद मद्रेल भी इसका मुख्याले चेत्पती सिवाजी टर्मीनल मुख्याले में है इसकी स्थापना पांच ग्यारे 1959 में हुई थी पांच नवंबर 1911 में उसके बाद पश्चमी रेलबी यह मुंबई चर्च गेट है इसका मुख्याले और इसकी अगर हम लोग स्थापना की बात करें तो पांच ग्यारे 59 इंग्यावन में हुई पूरुव रेल भी इसका मुख्याल है आपको कुलकाता में देखने को मिलेगा 14.1953 में इसकी स्थापना हुई थी उत्तर रेल भी इसकी स्थापना आपकी हुई थी 14.1952 में नई दिल्ली में इसका मुख्याल है उत्तर पूर्वी रेल भी गोरकपूर में इसका मुख्याल है 14.1952 में इसकी स्थापना है दच्छेंट पूर्वी रेल भी कोलकाता है इसका मुख्याल है 18.1955 को इसकी स्थापना की गई थी फिर आपका पूर्वुत्तर सीमा रे माले गाओं इसका मुक्याले 15-1-1988 में इसकी स्थाफना की गई थी और दच्छन मंद रेल भी इसका मुक्याले सिकंदराबाद में 2-10-1966 को इसकी स्थाफना की गई थी पूर्वंद्द रीलानों पूर्वै, में इसका मुख्या लाई इसका आपका 8-8-1996 में इसकी इस्थापना की गिए उत्तर मद्द रेल भी इलावाद में इसका मुख्या ले 28-8-1996 को इसकी इस्थापना की गिए थे दच्छे पश्चे में रेल भी हुबिली में इसका मुख्या ले 11 एक नवंबर 120 के इसकी स्थापना की गी थी। बिलासपूर में की गई थी exits 20 1998 अंठानुबे में की गई थे 291998 में ठीक है कुलकाता में ट्रू एम आर इसका कुलकाता में इसका मुख्याले और 31 बार है 2010 को इसकी स्थाफना एक नए जॉन की बात कर रहे थे दच्छिड तर्टर रेल भी इसका मुख्याले आपका विसाका पटनम है ठीक है याद रखिए 18 बार आपका दच्छिड तर्टर रेल भी है इसका मुख्याले आपका विसाका पटनम है चलते हैं आए अपनो देश में सबसे लंबी दूरी तैय करने वाली रेलगाडी की बात करने तो यह बिवेक एक्सप्रेस है जो आपकी डिपुरुगर्ड असम से कन्या गुमारी तमिलाडू तक चलती है असम से तमिलाडू तक ठीक है? इस दोरान वह है आपकी 2200 कितनी है? 2286 यानि 4286 किलोमीटर दूरी तैय करती है इससे पूर्व हिमसागर एक्सप्रेस जो जम्मू तभी से कन्या कुमारी तक 3726 किलोमीटर तक जाती थी सबसे लंबी दूरी तैय करने वाली रेलगाडी थी लेकिन आप आपकी बेवेक एक्सप्रेस है 20 का सबसे लंबा रेलमार्क की बात करें तो ट्रांस साइबरियन है जो आपका लैनिन गराड से बिलाडी वुष्टर तक 9,438 किलोमीटर लंबा है हम लोग 20 के भूगल आपका जब 20 का भूगल देख रहे थे तब इसके बारे में बात की थी और मैप्स बाली आपकी जो किलास हैं लिए गए हैं उसे आप लोग दीख हैं उसमें पूरा बताए गया है कहां से कहां तक गया हुआ है मैप्स में ठीक है आगे चलते हैं भारतिय रेल बेवस्था के अंतरगत 31 मार्च 2008 तक कुल आपकी 67312 किलोमीटर लंबा रेल बार बिचा हुआ है जिसका कुल रेलवे नेटवर्क एक लाग 15,000 किलोमीटर है तो यह आगे बदलते रहते हैं यह आपके लिए जाना जरूरी नहीं है बिजली से चलने वाली पिथम गाड़ी की बात करें तो यह रेलवे गाड़ी की तो यह डेकन कुईन थी जो आपकी बंबई से पूरे के मत्द चली थी इस तरह के कुश्टेंस आपके बंते आएते ह वन डेक जान कि बिजली से चलने वाली पहली ट्रेन कहां से कहां तक चली थी और कौन सी थी यह देकन कुईन थी जो बंबई से पूरे तक चली थी कुमकर्ड रेल वे यह महराश्ट के रोहा से पैरम होकर गुआ के मड़गाओं तक जाती है अब करनाटक के मांगलोर तक ज रेल परीचालन आपका 26 जन्मरी 1998 को हुगा था इस रेल वाग से लावानवित होने वाले राज महराश्ट गौआ करनाटक और केरल हैं कोलकाता मेट्रो सबसे पहले आपको पता होगा कि कोलकाता में ही मेट्रो चलाई गे थी 1902 में बनी थी यह उजना 1975 से अमल में की गई थ तक इस भूमीगत रेलवे की कोल लंबाई 16.45 किलोमीटर है कोलकाता मेट्रो की सुरुआ 24 अक्टूबर 1984 हुई थी 24 अक्टूबर 1984 अगर हम लोग दिल्ली मेट्रो की बात करें तो यह परियूजना जापान और दच्छण कोरिया की कंपनियों के सहयोग से बनाई गई जाप 102022 अगर हम लोग बंगलौल मेट्रो रेलवे की बात करें तो इसकी तुरूबर अपकी 20 अक्टूबर 2014 से नम्मा मेट्रो की नाम से शुरूव की गई थी इसके धाचागा सुगदा का अभिकास जापान के सहयोग से किया गया अगर मॉंबई मेट्रो की बात करें तो इसकी कारगत हैं और तेरानवे इस टेशन बनाने की कियो जना है जैपुर एड़ेवां चेंडड़ी में मेट्रो रेल की सेवा सुरू हो गई है विसकी पहली मेट्रो रेल लंदन में चली थी जिसकी शुरुआ आपकी 10 माई 1963 को हुई थी यह विसकी दूसरी सबसे लंबी मेट्रो के लमबाई आपकी 402 किलिम्टर कितनी फोर्स जीरुवन 402 को है कि जीन की संगवाई मेट्रो विसकी शबसे लंबी मेट्रो है इसकी लंबाई 434 किलोमीटर है याद रखिए रेल इंजन निर्माड के कारखाना चितरंजन दार, चितरंजन ये बराण रसी में वह वाल में इस्तित थे मध्य पिदिश में सवारी डिब्मों का निर्माड पैरामबूर, चैन्ने की निकट, कपूर थला, कोलकाता और बंगलोर में देखने को आपको मिलेगा रेल इंजन बनाने का निया कारखाना मधेपुरा, इलेक्टोनिक इंजन और मडोरा डीजल इंजन बिहार में इस्तावित किया गया है पहिया बनाने का कारखाना छपरा बिहार और रेल कोच फेक्टरी बनाने का कारखाना आपका राइबरी उत्तरपिदिस्त में इस्ताविद किये गए पहले आपका क्या था कि सिक्किम में रेलवी लाइन नहीं थी लेकिन आप सिक्किम को भी रेलवी लाइन से जोड़ा जा रहा है ठीक फिर आता है आपका वायू परिवहन बारत में वायू परिवहन की सुर्वायत 1911 में हुई जब आपका इलावा से ननी की बीच 20 वी सरपितम बिवान डांक सीवा का परीबन हुआ था 1911 में जो आप लोग बायू परीबन देखते हैं न हवाई जियाज हो गया इसी की बात की जारी 1933 में आपके इंडिया नेशनल इयर वेज कंपनी की स्थापना भी 1933 में इस भी में सभी बिमानी कंपनीयों का राश्ठी इकनकन की उन्हें नाव निर्मित निगमों के अगदीन राखा गया जैसे आपका भारतिय बिमान निगम हो गया है इयर इंडिया हो गया बारतिय विमान निगम देश के अंत्रिक भागों के अंत्रिक समीबरती देश ज़र नेपाल हो गया भारत हो गया नेपाल, पाकिस्तान, स्री लंगा, बंगला देश, माल दीव, म्यानमार, अफगानिस्तान को सेवाएं भी उपलब्द कराता है इन्डिया की बात करें तो बिदेशों के लिए सेवाएं उपलब्द कराता है और भारती बीमान निगम, ईयार इंडिया, इयार बिलाएंस के भिलाए हो गया, और यह दोनों कमपनिया आब नेशनल एवीए सनगन्पराजेल अपे नाम से कार्गत हो गए है कमपनिदी का ब्रांड नाम है यार इंडिया क्या नाम है यार इंडिया अगर हम लोग इनसे भी कुश्चेन से बनते हैं आपके देश के प्रमुक अंतराष्टी है हवाईड़ी हैं कई बार पूछ लेता है जैसे पूछेगा कि इंद्रा गांदी अंतराष्टी हवाईड़ा कहा है आपको बता देना है नहीं दिल्ली अगर पूछे कि शत्यस्पत्ती सिवाजी अंतराष्टी हवाईड़ा कहा है तो मुंबई में नेताजी सुवास्चंद बोस अंतराष्टी हवाईड़ा कहा है कोलगाता में अन्ना अंतराष्टी हवाईड़ा कहा है चन्री में बाबा साब भीमराम बिड का अंतराष्टी हवाई डखा है नामपुर में सरदार बल्लब भाई पटल अंतराष्टी हवाई डखा है एहमदावाद में गोपिनाद बार्दोलोई अंतराष्टी हवाई डखा है गुआटी में चौदरी चैनल सिंग अंतराष्टी हवाइड़ा का है लखनौ में, स्री गुरु रामदाश जी अंतराष्टी हवाइड़ा का है अम्रस्थर में, तिवेंदम अंतराष्टी हवाइड़ा का है तिरू अनंत्पुरम में, काली कट अंतराष्टी हवाइड़ा का है कोची कोड म गया अंतराष्टी हवाइड़ा आपका गया बिहार में है राजीब गांदी अंतराष्टी हवाइड़ा आपका हैदरावाद में है कोचिन अंतराष्टी हवाइड़ा कोची में है आपका पतना अंतराष्टी हवाइड़ा पतना में है दाबुलिम अंतराष्टी हवाइड़ गवा में केंप गोड़ा अंतराष्टी हवाइड़ा अड़ा आपका बंगलूर में मैंगलूर अंतराष्टी हवाइड़ा यह भी आपका मंगलूर में है फूने अंतराष्टी अड़ा पूरे में जैपूर अंतराष्टी हवाइड़ा जैपूर में कुएमबटूर अंतराष गत्राश्ठ प्त। में कंनूर अंतराश्टी है वेड़ा कंव org नवीमंबई अंतराश्टी हुआ नवीघ मुद्वाइं ग्जू पूड्य अंतराश्टी हुआ वजा दा पूंड ने बाती ये बिमान पतन प्राधीकन को गठन 1 अप्रेल тебе 25 सब्धेन इर इन वेड़ डिया यह यह इसका मुख्याले आपका नई दिल्ली में है और नेगित मुख्याले मुंबई में है सुभंकर इसका महराजा है और पितिक चिन्न है ओड़ते हुए हंस में नारेंगी रंग का कोड़ार यह लाइंस का सदस्द से चौदे से इसमें याद रखिए इनसे पूंच लेगा कोई कोश्चन समुख्याले मुश्टक्ता है सुभंकर यानि की मास को पूंच दगता है लोगों पूंच सकता है फिर आते हैं आपके जल परिभान की बात करते हैं यहीं जल परिभान केंदरी अंतराष्टी यह जल वायू जलमार्ग परादीगंड की स्थापना 1987 में हुई कव 1987 में हुई इसका मुख्याल है कूलकाता में देश के जलमार्गों को दो भागों में बाटा गया है एक आपक वहता है जैसे आपका हल्दीया से इलावात तख जलमार्ग को आप लोग 22 अक्टूबर 1986 को सथियराजमार्ग संध्या एक घोसितक किया गया तो आपसे पूंचें कि यह जलमार्ग संध्या एक कहां से कहां तक है हल्दिया से इलावात तर यह आपकी 26 अक्टूबर 1986 को बनाए गया थे से फिर आपकी समुद्री राजमाग जलमाग इस दरेश्टी से भारत का संपूर्ण प्राइदी पिये त्टिये भाग काफी मातपूर भूमि का निवाता है देश की मुख भूमि से चप्पन सो किलो मीटर 5600 किलो मीटर लवी तठ रेका पर बारे बड़ी एक सो पचासी चुटी मजूली बंदरगा इस्तित्याप की ठीक है यह आपके भारत की राष्टि एजलमार्ण ठीक है जलमार्ण की संख्या हो गई कहा से कहा तक यह गए हुए है उसकी और दूरी न की तो NW1 यानि कि जलमार्ग संख्या एक एलावा से हल्दिया तक जाती है इसकी अगर दूरी की बात करें तो 1620 यानि कि 1620 किलूमीटर दूरी है लंबाई इसकी NW2 यह आपका सदिया से धुबरी तक जाता है ब्रंपुत नदीब 891 किलूमीटर ही NW3 यह कुलम से कुट्टम पुरम तक जाता है 205 किलूमीटर इसकी लंबाई है NW4 काकी नाड़ा से मरका नम तक जाता है 1100 किलूमीटर इसकी लंबाई है NW5 यह आपका तल्चर से धामरा तक जाता है 623 किलूमीटर लंबाई है एन डबलू 6 लखी पूर से भंगा तक जाता है 121 किलोमीटर इसकी दूरी है तो याद रखिए इस तरह से कुष्चन बनेगा इससे एन डबलू एक या फिर जलमार्क संख्या एक कहां से कहां तक जाता है इलावा से हल्दिया थै इस तरह से ने याद रखिए इससे लंबाई इसी की है ठीक है 1620 किलोमीटर अब भारत की प्रमुख बंदरगाहों के बारे में बात करें दो तो भारत में बारे प्रमुख बंद सासी छोटे बंदरगाय आपके देखने को मिलते हैं बड़े बंदरगाहों की देखरेक केंद सरकार द्वारा और चोटे बंदरगाहों की देखरेक जराफ सरकार द्वारा की जाती है जो आपके बड़े बंदरगाय देखने को मिलते हैं इनी की देखरेक आपकी केंद सरका करती हैं अगर हम लोग बारे बड़े बंदरगाहों की बात करें तो इसमें आपकी सामिल हैं कौन-कौन हैं मुंबई जवाहलाल नहिरू न्यावस सेवा कांडला मारमागुवा न्यू मंगलोर कोची कोलकाता या हल्दिया इसे ही होलते हैं पारादी विसाका पुतनम चैन्ड से अन और तूती कुर्य यह आपके बारे बड़े बंदरगा हैं मुंबई पराक्तिक बंदरगा और देश का सबसे बड़ा बंदरगाह आपका मुंबई यहीं पर भाड़त का अधुनीक बंदरगा न्यावस सेवा अवस्तित थे आपका जवालाल नहिरू बंदरगाher यहा प्रेश्ट पिदेश सबसे अधिक है यह ज्वारिय बंदरगा है यह भारत का पहला बंदरगा है जो नदी पर इस्तित है उसके बाद चैननाई यह भारत का तीसरा बड़ा बंदरगा है यह किंतिम बंदरगा है यानि कि इसे बनाये गया है तथा पूर्भी तट पर इस्तित भारत का सबसे पुराना बंदरगा है यहां पोतों की सुरक्षा के लिए समुद्र में दिबार बनाई गई है विसाका पतनम बंदरगा यह भारत का सबसे गहरा बंदरगा है विसाका पतनम यह एक आपका प्रैक्टिक बंदरगा है जयापान को आपकर यहां से लोहा बेझा जाता है pahadwi ओडी-अभी आपका प्रैक्तिक बंदर का है यहां से लोय जापान को निर्यात किया जाता है इसकी इस्थापना 1982 में उई धी, कव ? 1961 में अ, ठीक है, फिर आपका Anor यह आपका तमिलाडू मिश्तित है भारत का सबसे नया और बारहवा बंदरगा है चैन्ने के भार को कम करने के लिए इसका निर्माड किया गया था इन नौर यह देश का पितम सबसे बड़ा कम्प्यूटराइट और निगमित बंदरगा है इसे ACI विकास बैंकी सायता से विक्सिद किया गया था तमिलाडू मिश्तित है और यह किंतिम बंदरगा है कांडला यह गुजरात में है यह आपका प्राक्ति किया गया है यह भारत का दूसरा सबसे बड़ा बंदरगा है मर्मु गवा बंदरगा यह गवा में यह प्राक्तिक बंदरगा है यहां से लोहाद जापान को निर्याद किया जाता है नियु मंगलोग यह करनाटक में आपका यह आपका प्राक्तिक बंदरगा है यहां से लोहाद जापान को निर्याद किया जाता है किसे जापान को भेजा केनारे इस्ते थे देश का सबसे बड़ा बंदरगा है मुंबई में इस्ते थे कहा है मुंबई में बंडे बड़े बंदरगाहों को नेयंतर्ण केंसरकार करती है जबकि छोटे बंदरगाहों बंदरगाह समिधान की संबर्थी सूची में सामिल है जिनका प्रबंदन आपका स औराक्तिक बंदर्गा है एक जवारिय बंदर्गा है या मुक्त व्यापार्च फेत वाला बंदर्गा है कोचीन शिभार्ड कमोख्याला कहरो केसी केल में इसकीोस्तापना present τι कब 1972 में एदेश का जहाज निर्मार और मरमत का सबसे बड़ा चंता वाला सिभगार है दाहेज याकू गुजरात देश में देश का पिथम बंदरगा है जो रसायनों की निप्टान ही तू इस्थापित किया गया इसलिए इसे रसायनिक बंदरगाह की नाम से भी आप लोग जानते हैं बारत की पिरमों बंदरगाहों को दिख लीज़े ये नाम हो गए राजी के अंदर सासे पिदेश जहां इसते थे हैं और नदी खाडी या समुद्ध में जहां इसते थे हैं ते हुगली नदीपन, बोंबंबेयी महारास्ट में अरब सागर के पास चैन्नवैं तमिलाडू में भंगाल की खाड़ी कोचीं केरल में आरब सागर विसाकपत्नम आंदर पिदेश भंगाल की खाड़ी में पारादीप ये आपका उडिशा बंगाल की खाड़ी में तोती कोरिन ये तमिलाडू बंगाल की खाड़ी में मार्मा ग्वा ग्वा में अरब सागर में कांडला गुजरात में अरब सागर न्यू मंगलोर करनाटक में अरब सागर नेहा और सेवा ये आपका जे एल यानि की जवालाल नहरू ये महराष्ट में अरबसागे में ये नौर तमिलाडू में बंगाली की खाड़ी में पोडविलेर अंडवान और बंगाली की खाड़ी में थे थे ठीक है अब है आपकी प्रमुख भारतिय दर्रे इनसे भी आपका questions डारेक्ट बन जाता है सबसे पहले है आपका काराकुरम दर्रा कहां है आपका काराकुरम दर्रा यह जम्मू कस्मीर के लगदाक छित में इस्ते थे यहां से चीन जाने के लिए एक सड़क भी बनाई गई है कारा कुरम दर्रे से बर्स 1962 की भारत चीन योद की समय से चीन ने इस पर अतिकेमर कर रखा है तो राचीन काल में भारतिये लोग इसी दर्रे से यारकंद जाय करते थी दूसरा है आपका जोजीला दर्रा ये भी आपका जम्मू कस्मीर में ही इस्ते थे या जम्मू कस्मीर राज के जासकर सेड़ी में इस्ते थे जोजीला दर्रा स्रीन नगर से ले जाने कमार इसी दर्रे में होकर जाता है आपका question पूछ लेता है कि सीरी नगर से ले जाने कमार किस दर्रे से जाता है जोजिला दर्रे से फ़रे आपका पीर पंजाल दर्रा या भी आपका जम्मू कस्मीर में है दच्छण पश्चिम जम्मू कस्मीर में पीर पंजाल सेडियों के मत देशते थे कुल गाम से कोठी जाने का मार्ग किसी से होकर जाता है किस से पीर पंजाल दर्रे से फ़र आपका वनी हाल बनी हाल दर्रा ये भी आपका जम्मू कस्मीर में ही स्तित है या दच्छर पश्चेम जम्मू कस्मीर के पीर पंजाल स्याणियों में स्तित है जब जम्मू से आप लोग स्री नगर का मार्ग इसी दर्रे से होकर जाता है तो याद रख़िए जम्मू से स्री नगर का मार्ग किस दर्रे से होकर जाता है बनी हाल दर्रे से थरे आपका सिपकीला दर्रा या आपका हिमाचल पिदेश में देखने को मिलेगा यह हिमाचल पिदेश में जासकर सेंडियों में इस्तित है सिमला से तिबबज जाने कमार इसी दर्रे से होकर जाता है सिमला से तिबबज जाने कमार किस दर्रे से होकर जाता है सिबकिला दर्रा सरयापका रोहतांग दर्रा इहहमाचल पिदेस में देखने को मिलेगा? या हमाचल पिदेस में पीर-पंजाल सेंडीयों में इस्तित है है इस दर्रे की उच्राई 4631 मीटर है बाराला दर्रा या हिमाचल दर्रा कौसा Mana δर्रा यह आपका उतराखंट में आपको देखने को मिलेगा यह उतराखंट राज में कुमायू सेंगिएों मिश्तित है भारतिय तीर थ्याक्तरी इसी माँसरोबर कयलाज के याकरा करते है ठाट है नीती दर्रा ये भी आपका उत्तराखंड में ये भी उत्तराखंड के कुमायू सेट में ही इस्ते थे मालसरोवर तरह केलास जाने वाले जाने कमार किसी दर्रे से नीती दर्रे से होकर जाता है नाथूला दर्रा यह आपका सिक्किम में नाथूला दर्रा का है? सिक्किम है यह दर्रा सिक्किम में डोगे क्या सैणी मिश्ते थे भाराच चीन एउद में अपने सामरीक महत्रे के कारण यह बहुत चर्चित भी रहता है दारजिलिंग और चुम्मी घाटी हुकर तिबबत जाने का मार्ग इसी से होता है नातूला दर्रे से जे लेपला दर्रा जे लेपला दर्रा एवी सिक्क्य में है भूटा जाने का मार्ग इसी दर्रे से हुकर जाते है इसकी उचाई 4,270 मीटर है फिर आपका भुंगला दर्रा ये आपका अरुणाचल पिदिस में है ये अरुणाचल पिदिस के उत्तर पश्चमी भाग में इसते थे बॉमडीला से तवांग जाने कमार इसी दर्रे में देखने को आपको मिलेगा यांग याप दर्णा यापका अरुणाचल पिदेश में देखने को मिलेगा अरुणाचल पिदेश के उत्तरपूर भाग में इसते थे इसी के पास ते ब्रह्मपुत नदी अरुणाचल पिदेश में प्रिभिश करती है उपसे ठीक है याद रखिए फिरे आपका दिफू दर्णा कौनसा दिफू दर्णा एवी अरुणाचल पिदेश में देखने को मिलेगा अरुणाचल पिदेश की पूर में म्यानमार की सीमा पर रिस्तित्य आपका दिफू दर्णा पांग साथ दर्रा एवी अरुडाचल पिदिस में देखने को मिलेगा या अरुडाचल पिदिस की दच्छेडपूर में म्यारमार सीमा पर इस्ते थे डिब्बुगर से म्यारमार जाने कमार इसी दर्रे से होकर जाता है तुजू दर्रा यह आपका मडीपूर राज के और पर्श्यमी घाट की सेडियों में इस्ते थे लिया दिल्ली मंबई कि प्रमुक् सडख एबं रेल वार इसी से गुजरते हैं थाल गात का गात् अANA भर आप सुनते हैं बोर घाट द्र्र películ से महराथ से माहथां महाराष्ट में, पर्श्यमी साबइयों में इस्ते थे आपका काली कट इति चूर से क्वेम बटूर इंडोर के रेल सड़क मार्ग इसी से गुजरते हैं आपकी ठीक है अब चलते हैं कोईले पादारी देश के प्रमुक ताप बिद्धुद गिरहों के बारे में नेवेली ताप बिद्धुद गिरह ये तमिलाडू में है पतरात्तू ताप बिद्धुद गिरह ये हजारी बाग जार खंड में है कोर्बा ताप बिद्धुद गिरह मद्धिश में हर्दुआ गंज ताप बिद्धुद गिरह ये उत्तर पिदिश में है ओबरा ताप बिद अब बात करते हैं हम लोग भारत की परवर्थी है नगर बारत की परवर्थी है नगर यह आपके परवर्थी इसकी परवर्थी है नगर हो गया समध्यतल से इनकी उचाई क्या है उसकी उचाई हुई ठीक है जैसे गुलमर्ग यह आपका जमुकस्मीर में है समध्यतल से इसकी उचाई है 269 मीटर सबसे उचे स्थान पर बसा हुए है उटी उटक मंड यह आपका तमिलाडू में देखने को मिलेगा, 226 मीटर है समध्यतल से उचाई सिम्बला हेउ फितन पर बस two में देखने को मिलेगा नहीं पर आपका 2195 म downward में यह आपका 2134 मीटर हुचाई है कोडाई कनाल ये तमिलाडू में देखने को मिलेगा 2133 मीटर उचाई इसकी लैंस डाउन उत्राखंड में देखने को मिलेगा 218 मीटर इसकी उचाई है समुद्ध दल से डल हो जी हिमाचल पिदिस में 2035 मीटर इसकी उचाई देखने को मिलेगी मसूरी यह आपका उत्राखंड में आपको देखने को मिलेगा कहां उत्राखंड में 2005 मीटर इसकी उचाई है कोटगरी तमिलाडू में 1981 मीटर है इसकी उचाई मुक्तेसुर उत्राखंड में 1974 मीटर इसकी उचाई है नैनिताल उत्राखंड में 1938 मीटर हो चाहिए, कसोली हिमाचल पिदिश में, 1890 मीटर हो चाहिए, कुन्नूर तमिलाडू में, 1869 मीटर है इसकी हो चाहिए, गंगटोक सिक्किम में, 1850 मीटर हो चाहिए, मनाली हिमाचल पिदिश में, 1849 मीटर हो चाहिए, रानी खित उत्राखंड में, 1839 मीटर हो चाहिए, म दिरिक पश्चे मंगाल में 1830, sorry 1800 मीटर इसकी उंचाई है, कितनी 1800 मीटर, मिरिक फर्याब का स्री नगर, जम्मू कस्मीर में इस्तित है, 1768 मीटर इसकी उंचाई है, कोटलिम तमिलाणू में देखने को मिलेगा, 1676 मीटर इसकी उंचाई है समधितल से, वोवाली उत्राखंड में 1650 मीटर इस, अल्मोडा उत्राखंड में 1646 मीटर इसकी उंचाई है, सिलांग मेगाले में 1496 मीटर इसकी उंचाई है, सोलन हिमाचल पिदिस में 1496 मीटर इसकी उंचाई है, नंदी हिल्स करनाटक में देखने को मिलेगा, 1474 मीटर इसकी उंचाई है, एरकार्ड महामली सुर महाराष्ट में देखने को मिलेगा 1372 मीटर उंचाई है कालीम पॉंग पश्च मंगाल में 1350 मीटर की उंचाई है धरम साला हिमाचल पिदेश में 1250 मीटर की उंचाई देखनों को मिलेगी आपको धरम साला उसके बाद कुल्लू गाटी यह भी हमाचल पिदेश में आपकी देखने को मिलती है 1250 मीटर उंचाई है माउंट आवू राजिस्थान में 1219 मीटर उंचाई है मनार केरल में 1158 मीटर उंचाई है पचमडी पंचमडी यह मद्द पिदेश में 1066 मीटर उसकी केमान गुंडी कर्नाटक 914 मीटर फ्रियार एकेलल में 914 मीटर मंडी हमाचल पिदेश में मिलेगा देखने को 709 मीटर राची जारखनमें 670 मीटर उंचाई इसकी लौना बाला ये भी आपका महराश्ट में 620 मीटर इसकी उंचाई है अब बाग करते हैं हम लोग भाद की प्रमुक बाग अभ्यारण इसके बारे में आप लोग से एक यह बात कहूंगा कि जो यह आकड़े हैं यह बदलेंगे नहीं और याद रखिए जो और होंगे वो बदलते रहते हैं मतलब और जूड़ते रहते हैं इसमें तो करेंट से इस स्थापना हुए जिससं में यह बना कुल चे वलों गया बरक क्लोमेटर में याद कुतना बरक क्लोमेटर में जैसे पहला है आपका। यह आपका करणाटक में कहां कर लाटतक मैं इसके सथापना क Girl at में कितना च्छेतफल इसका 1456 बर्ड क्लूमीटर फिर आपका जिम कारवेट यह उत्राखंड में याहिं कि उत्राखंड में आपको देखने को मिलेगा 1974-23 में इसकी इसकी इस्थाफना हुई 1974-23 में च्छेतफल में फिला हुए मानस इह आपका असम में है इसकी भी स्थापना हुई एकतिस सो इंक्यावन वर किलोमीटर चितफल में फ्हला हुगा है मैल घाट या आप कमहरष्ट में 1973-24 में स्की स्थापन वी 279-272 किलोमीटर में फ्हला हुगा है पलामू जारगंड में 1974-24 में स्थापन वी 1130-21 किलोमीटर छेतफल में फ्हला हुगा है याद रखिए आपसे मुझे नहीं लगता है कि कुल छेत्फाल इसका पूँचे अगर आप स्टेट का एकजाम दे रहें तो हो सकता है गात कुश्चन बन जाए लेकिन अधिक तरवार आप से पूँचेगा कि रर्थम बहुत बाग रेजरब कहा है तो आपको राजिस्थान याद रखना है और इसकी स्थापना कवी उसे भी याद रखना है 1973-44 में बागी आप इसे पढ़ लिजे छेत्फाल को लेकिन कुश्चन से नहीं बनेगा 1411 मीटर है किलूमीटर बर किलूम सिमलीपाल योडिसा में है 1973-44 में इसकी इसका छेत्फाल 2750 में पर याप सुंधरवन यापका बश्य मंगाल में 1434-45 तो चाहतर में हुए 2985 में तो रेयार ये आपका केरल में 1978-89 में इसकी इस्थापना वी 925 में 1988-89 ऱजिस्थान में देखने को में लिगा 1978-89 में 1213 में किलूमीटर इसका छेतपल बुक्सा पश्चि मंगाल 1982 त्यारसी में बना 758 बरक किलूमीटर इसका छेतपल है इंद्रावती चतिस गड़ 1982 त्यारसी 2799 बरक किलूमीटर में फ्यला हुए नाम दफा यह अरुणा चल पिदेश में 1823 में स्थाप नार्ण देखने को मिलेगा・ 1942 में इसकी स्थापन व हुए Osha 42-3 यह आपका उत्तर पिदेश में 1988 में स्थापन वी 12202 बरक किलूमीटर शेतपल में में फैला हुए बालमी की यह आपका बिहार में देखने को मिलेगा 1989 में इसकी स्थापना हुए 899 वरक किलुमीटर चेतफल में फैला हुए पैंच यह आपका मद्यपदेश में आपको देखने को मिलेगा 1992-1993 में इसकी स्थापना हुई ग्यारे सोची वर्ग किलूमीटर चित फल में पहला हुए फिर आपका तड़ोबा अंधेरी ये आपका महाराष्ट्रे में देखने को मिलीगा 1993-1994 में इसकी स्थापना हुई 1728 वर्ग किलूमीटर इसका चित फल है बांदवगर मद्ध्यपतिस में 1993-1994 में 1558 इसकी वर्ग किलूमीटर में चित फल है याद रखिए वर्ग किलूमीटर चित फल है पन्ना एभी मद्ध्यपतिस में 1994-1992 में स्थापना हुई इसका चित फल 1589 है याद रखिए आप जोडते रहिए किलूमीटर बर किलूमीटर क्यमकि यह जैसा है भद्रा इक करनाटक में देखने को मिलेगा इसका चित फल पल है पन्ना एक पैंच का हिस्सा महराष्ट में तो इसी महराष्ट में जोडते है इसकी स्थापना हुई इसका चित फल है पाकवी अवणा चल पितिस में देखने को मिलेगा 1999 सन 2000 की बात है 1198 इसका चित फल है नेमेरी असम में देखीगा 1999 सन 2000 में इसकी स्थापना हुई और 344 इसका चित फल है सत्पोडा मदविदेश में 1999 सन 2000 में इसकी स्थापना हुई 233 इसका चित फल है अन्ना मलाई तमिलाडू में देखने को मिलेगा 2007 में इसकी स्थापनवी 1480 बकिलूमीटर में खेलाओ है 1908 6Dr. बकिली है 1926 का कजिरंगा असम्में देखने कू enfants लेगा 2006 में 11ionlinear इसका च्थेथ पलै अच्छानक मार्व इच्छतीस गड़ में देखने को मिलेगा 2008 नो में स्ताफनावी 914 इसका छितफल काली करनाटक में 2007 में इसका इस्ताफनावी 1098 छितफल संजर डोगरी मद्विदिस में है 2008 नो में बना 1675 मीट बर्ड किलो मीटर्स का छितफल है मदु मलाई तमिलाडू में 2007 में बना 689 इसका छितफल नागर होल करनाटक 1999 में 1206 इसका छितफल है परंभी कुलं केरल में 2008 में बना 644 इसका छितफल है सहे आधरी महराष्ट में 2019 में इसका बना और 1666 मीटर्स की 1166 में इसका छितपल है विलीगरी रंगनात एक अनाटक में देखने को में देगा 2011 बारे में इसकी स्थापन हुई 575 वर्ट किलूमीटर का छेतपल कबल तेलंगाना 2012 तेरे में 2009-2019 इसका छेतपल है सत्त मंगलम तमिलाडु में 2013 में बना 1408 वर्ट किलूमीटर में फिखला हूँ मुकंदा पहडी राजिस्थान 2013 में 760 वर्ट किलूमीटर छेतपल तेलंगाना नागजीरा इमहराष्ट में 2013 में बना छेतपल तेलंगाना में 1982 तेरासी में बना 3296 इसका छेतपल है अमराबाद इतिलंगाना में 2015 में बना 2611 वर्ट किलूमीटर इसका छेतपल है पीली भी उत्तर पिदेश में देखने को मिलीगा 2012 में बना 730 वर्ट किलूमीटर में इसका छेतपल बोर महराष्ट 2014 816 इसका छेतपल है राजा जी ये उत्तरा खंड में देखने को मिलीगा 2015 में बना 1075 इसका छेतपल और औरंग असम में है 2016 में बना 492 वर्ट किलूमीटर इसका छेतपल है ठीक है तो यह थी आपकी बाद में जरूड पैंच वाग अब ध्यारण सत्पोड़ा पहाड़ी के दच्छन चोर परस्तित जिसमें 9930 मद्पदेश ततना 1030 महराष्ट में इस्तित है पैंच की बात सल रहे हैं 9030 इसका बाद मद्पदेश में 10% इसका बाद महराष्ट में रेड डाटा बुक में बिलुक्त पसू पक्षियों और पोदों की बारी में जानकादी दी जाती है किसमें रेड डाटा बुक में विसमें रेड डाटा बुक का प्रितम पिकासन 1964 में हुजा थे यसमndaka बिरमुख बनजीव अभ्यारन और राष्टियव दिहान अभ्यारन हो गया, राज्योग है वो बनजीव में पैल रखते हैं इसमें बननजीव कम ही पोण चे जाते है न Zukunft फिर भी बिहार में देखने को मिलेगा इसमें आपके बनेजी प्राडी मिलेंगे बाग, नील, गाय, घड़याल, सामर, तिद्वार, गिर राष्टियान, 1965 में इसकी स्थापन हुई थी, गुजरात में हैं, सेर, सामर, तिद्वार, जंगली, सुगर देखने को मिलेगा, नल, सरोबर, अभ्यारन, गुजरात में हैं, जल, पक्षियान इसमें देखने को मिलेगा, जीं कार्वेट राष्टी उत्वडियान, 1920 में इसमें, उत्राखंड में हैं, हाती बाग, हेरन, भालु, नील, गाय, सामर, जंगली, सुगर देखने को मिलेगे, जीं कारवेट राष्टी ठीक है। फिर आपका बांदीपोर राष्टी उद्यान या आपका करना टक में हाथी तिन्दुवा हेरन चीतल साबर देखने को मिलेगा। ठीक है। पखाल बनजीब अब्यारें तेलंगाना में है। इसमें आपका तिद्वा सावर भालू जंगली सुवर देखने को मिलेगा। मानस राष्टी उद्यान असम में है। एक सिंग बाला गेडा इसे याद रखे। एक सिंग बाला गयरा आपका मानस राष्टी उद्यान असम में मिलता है, जंगली सुखर अभैस भी याँ भैसा भी देखने को मिलता है. केला देव गाना पक्छी बिहार राश्टि उद्ध्धान ए राजस्तान में देखने को मिलेगा इसमें वह आपको सावर काला हेरन जंगली सुगर मुरगा घड़ याल साईबरियन क्रेंट देखने को मिलेगा र्र्थमबग बिहारन 1981 में 21 में 81 में स обыч Da gosh कुंबलगर्ण ये आपका राजस्तान में यह है नील गाय जंुवर गाय वह साइच्छ अब्यारन ये आपका भी महराष्ट में तिंदुवा सावर चौ सिंगा जंगली सुवर चीतर विवन बक्षी यहां देखने को मिलते हैं बौरी बीली राष्ट यूत्यां महराष्ट में लंगूर रहरां सावर तिंदुवा जंगली सुवर देखने को मिलेगे चिलका अब्यारन या कवडी सा में है इतमें आपको कैंग जलकवा पीली वन प्रभासी पक्षियां देखने को मिलेगे सिमली पाल अब्यारन या आपको उडी सा में देखने को मिलेगे इसमें हाती बाद तिंदुवा सांभर हेडरन मगरमच देखने को मिलेगे वेदान्त गल अभ्यारन ये आपके तमिलाडू में हैं जली ये पक्चीस में देखने को मिलेंगे इंद्रागांती अभ्यारन ये आपका तमिलाडू में हैं हाती बाग चीतल तिंदुगा सावर रीच भालू जंगली कुत्तस लंगू देखने को मिलेगा पलामू बेतला अभ्यारन ये आपको जारखंड में देखने को मिलेगा हाती हिरन तिंद्वा सावर जंगली सुवर इसमें पाई जाते हैं डालमा बन जीव अभ्यारन यह आपका जारखंड में देखने को मिलगा हाती तिंद्वा हिरन भालू जंगली सुर हैップ Hej इसमें रहते हैं हजारी वाग कि वाग बन जीव अभ्यारन यह आपका जार खंड में मिलेगा आपको वहलू तिंद्वा चीतल सामर जंगली सुवर इसमें आपको देखने को मिलेंगी मुदुमालाई अभ्यारन ये आपके तमिलाडू में देखने को मिलेगा इसमें हाती तिंदुगा गौर सामपर हिरन जंगली गुत्ते देखने को मिलेंगी दंपाज अब्यारन ये आपका मिजोरम में देखने को मिलेगा कोबरा, बिली, पिजेंट तिंद्धुवा देखने को इसमें मिलेगा फ्रियार राष्टी उत्यान ये आपका केरल में है हांती तिंदुवा गौर सावर हेरर हेरन भालू नेल गाय जंगली सुवर इसमें रहते हैं पारंबी कूलम अभ्यारन ये आपका केलर में हैं हांती सावर नेल गाय जंगली सुवर हेरन तिंदुवा इसमें रहते हैं काना किसली राष्टी उद्जयन यह आपका मद्धिस में हैं. बाग छीतल तिंदूअ सावर फारे सिंगा इसमें देखे जाते हैं. पंच वणी यढ़्झारन यह भी आपका मद्धिस में ही हैं. बांक, तेंदुगा, सावर, नील गाय, चेतर, हेरन, भालू, जंगली, भाइसा, देखने को मिलता है आपको इसमें, फिर आपके दची, गम, राष्टी या उद्ध्यान, ये आपका जम्मुकस्णी में, हमें आपको देखनों को मिलेगा, इसमें तेंदुगा, काला, भालू लाल भालू हेरन देखने को मिलेगा किस्तवार राष्टी उध्यान ये भी आपका जम्मी कस्मीर में काला हेरन, जंगली या तिबबति गता और पहाड़ी तिंदुगा देखने को मिलेगा बांदवगर राष्टी उध्यान ये आपका मतवद इसमें adjustable सभर पक्पुई बन जीव अप्यारन इवनशलपेदेश में इसमें हातीहरन अजयवकगर साबर यह सभी जीव देखने को मिलेंगे सुल्तानपुर जील अप्यारन या कहरेणड़ा में बेविन जलपक्ची यहां देखने को आपको मिलेंगे याद रखिए आपको मैंने यही याद रखना है जैसे रोहिया राष्टी उद्ध्यान यह माचल पिदेश में आपके वंडेक जाम में अधिकतर कुश्चन्स इससे बनेगे ठीक है कस्तूरी हिरन, भूरा भालू, पहडी मुरगा पहडी तंदुः इसमें हैस सभी देखने को मिलते हैं सुन्दरवन राष्टी उद्यान ये पश्च मंगाल में देखने को मिलेगा आपको इसमें बाग हिरन मगरमच भगवान महाबीर उद्यान ये आपका गवा में हैं हिरन चूहा साही सावर देखने को मिलेंगे नौंगर वाईलेम अभ्यारन ये मेगालाय में देखने को मिलेगा हाती बाग हिरन सावर भालु भालुया के जीव हैं कैबुल लाम जाओ राष्टी उद्यान ये मडीपुर में हैं हिरन जंगली वक्री विवन जलपक चीज में देखने को मिलेंगे ये थे पिरमुक आपके अभ्यारन राष्टी उद्यान अब चलते हम लोग भारत में तेल सुधन साला हैं ये नभी देखलेजी आप लोग क्या है भारत में तेल सुधन साला है पहला आए आपका डिक बोई काँसा डिक बोई डिक बोई यह सोधन साला हुए और सोधन चमता इसकी कितनी है डिक बोई यह आपकी असम्में 1901 में इसकी स्थापना हुई थी पांच लग टन 5.0 लग टन इसकी स्थापना हुई ग्वाट्टी यह सौम में 1922 में इसकी स्थापना हुई एट फॉएट फाइव इस लग टन इसका स्थापना हुई कोईली ये गुजरात में देखने के गुज़ी 1965 में इसकी स्थाफ़नावी 63.0 लागटन इसकी चमता है मदराश चन्नगे में 1968 में इसकी स्थाफ़नावी 28 लागटन इसकी चमता है Project गाउं एक असम में हैं 1989 में इसकी स्थापन हुई 10 लागटन इसकी चंथा है सोधन में इसमें बंबबई है अगली इसका HPC L 1945 में 35 लागटन इसकी चंथा है विशाका पत्नम 1957 में 15 लागटन इसकी चंथा बरोणी बिहार में 1964 में इसकी स्थापना हुई 33 लाग टन इसकी चमता है कोचीन 1966 में इसकी स्थापना हुई 13 लाग टन इसकी चमता है हल्दिया पश्च मंगाल में 1975 में इसकी स्थापना हुई 25 लाग टन इसकी चमता है मत्वरा उत्तर पिदिस में 1982 में इसकी स्थापनावी साथ लाट टन इसकी सोधन चमता है ठीक अब चलते हैं आगे हम लोग भारत की पिर्मुक उद्धोगिक सहर देखते हैं कैसे उद्धोगिक सहर यहां आपकी सहर होगे हराज्य हो गया और उद्धोग रावर केला यहां आपका इसपात और असायनिक खाद उद्धोग यहां पिंजोर यहां का हर्याणा का सहर है मसीन टूल्स यहां का उद्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध यहां उद्ध्यों है शेदबाड़ा यह वही छेदबाड़ा है जहां से कमलात आते हैं आपके परामबूर तमिलाडु में है रेलिविक कॉस्ट फ्रेक्टरी अलीगड उत्तर पिदेश के हैं तालेवम डेरी उद्ध्यों नांगल पंजाब के हैं पंजाब का है रसाइने को खाद लोद्याना पंजाब मोजे उनिवर्स्त साइकल कोलार करनाटक में सौने की खान यह तो कोले की खाने है जलाहली करनाटक में मसीन टूल्स फैक्टरी है त्वेंदम केरल में है लकडी पर नककासी और कोईंग मैंटिंग खेतडी यह आपका राजिस्थान में तांभा की लिए पिस्ट इनिवर्स नंप प्रताब राजिस्थान में एतोमिक पाबर प्लांटिया है अंकलेसुर गुजरात में पेटॉलियम उद्धियोे गुण्टोर आंदपदेश में वस्थ उद्द्धियो, तब्लाक उद्धियो राणी गंज फश्चंब में क्वेले की खान है, पश्चिम बंगाल में जपला ज्यारगंड में सिमेंट बंगाल सिमेंट की कारकाना है ठीक है निलौर आंध्पिदेश आवब रक्का या कारकाना है डिंडी गुल तमिलाडु सिंगार उत्थमभाकु का कारकाना है नूना माटी असम में है तेज सुधक यहाँ है नैपानंगर मद्पिदेश अखवारी काज यहाँ मिलता है ग्वालियर मद्पिदेश में चेनी मिट्टी के वर्तनों का उद्दी होगा है कोलकाता फश्यमंगाल में जूट और विजली का वलब लेम पे आए रैनुकोट उत्तर पिदेश हिंदोस्तान अलूमीनियम फेक्टरी यहाँ है टीटागड पश्यमंगाल जूट कागच यहाँ है थुमबा केरल रॉकेट फेक्चर पेच्चेपड के अन्दे आए करनाल हर्याणा डेरी उद्देव है गोमिया ज़ारकंड बारूल का कारखाना यहाँ है जापला ज़ारकंड सेमेंट का उद्देव है जरिया जारकंड कुएला उद्देव है ट्रॉम बे महराष्ट में तेल सोधक और परमाडु भट्टी है अम्माला हर्याणा में विग्यानी कुपकरण बनाई जाते हैं चोर्क उत्तर पिदेश में सेमेंट उत्ते हो कोटा राजिस्तान नाइलॉन धागा और परमाडु सयन दया बनाई जाते हैं कि मेरे आपको कहां से फता होगी मैं बता दीता हूं मेरे पड़ोसी मेरे बागलत में एक माकान है अपने उसके माबाप बूड़े हैं उनसे जांदा इस्तिती में वह अपने कुट्टों को प्यार करता है कि अपने कुट्टे को जांदा माबाप से प्यार करता है मतलब देखिए उसकी कितनी सेवा करता है बूड़े माबाप उनकी सेवा नहीं करते हैं तो मुझे लगता है कभी-कभी कि यसे नालैक बेटे होते हैं कि कुट्टे को मतलब अपने बाप से जांदा क्यार दे रहे हैं कि मुझे लगता है कि भगवान भी समय सजा देने में कंजूसी करने लगे लिए ऐसी लोगों को तो सड़ सड़ के मलना चाहिए जिनके बुड़े माबाप घर में बैठे हुए हैं उनकी सेवा ना करते हुए उन्हें बाहर भी बेच देते हैं कुछ सामाला ना है तुरंद बेच देते हैं तुम्हारे अंदर जब खून है नया तो तुम क्यों नहीं कर सकते हैं उस कुत्ते को देखिए नहें लाएंगे द नहीं कर सकते हैं चितरंजन ये पश्चे मंगाल में रेल की इंजन दुर्गापुर पश्चे मंगाल इसपात उद्यों हटिया जारकंड भारी यंत निर्माड समस्तिपुर विहार जूट कागत चीनी भडोच गुजराद सूतिवस्त उद्यों कांडला गुजराद रसाइ सिंग रेनी तेलंगाना में कोईला उद्यों अलवाय केरल में रवड उद्यों मुराबददाबाद उत्तरफ्यदेस पीतल उद्यों ट्रीचाना पल्ली ये तमिलाडु में है सिगार उद्यों जलंदर पंजाब में सरजरी और खेलकून के सामाने हमिलते हैं आनंद गुज आपका फीतल ताबा नोट प्रेस मुरी या आपका जारकन में अलूमीनियम बरोनी बिहार में तेल सोधक रसायनिक खाद मॉम मक्षन फेक्टरी है विसाका पत्नम आधपिदेश चलपो तेल सोधक है कटनी मधपिदेश सेमें तुद्द्यो वडा अध्रसी उत्तरपिदेश रेलेवे एंजिन चितरन जन्दाज बदोही यह आपका उत्तरपिदेश में ही देखने को मिलता है कलीचा उद्द्योंगे एहमदाबाद खुजरात सूती वस्त उद्द्योंगे वंगलोर करनाटक एयरक्राप्ट मसीन टूल्स टेलीकॉन बैला डिला मध्यपिदेश लोह जरैसरो कोरवां चतीसगर कोलाई अलुमिल्दारां मारास्ज बिस्पोटक पदाल्थ वैली महारास्ट बेभी फूर फिरोजाबाद उत्तर पेदेश कांच उद्देव, कांपुर्त उत्तर पेदेश चमडा और जूता है क्यार्ट चमडा और जूता है धारीवाल पंजाब उनी वस्त हुद्यों कोचीन केरल सिमेंड जलायान रबड कौफी हुद्यों कोईली गुजरात पेट्रो केमिकल्स अमरस्सर पंजाब उनी कपडे एसिड सौर निवेली तमेलाणू रसायनी खाद हुद्यों मदूरे तमेलाणू कौटन एवं सिल्क वतंगर देहरादू में उत्तराखंड में पैटॉलियल उद्यों है परबंदर गुजरात में सेवेंट में बाधके नहाटी पश्चे बन्गाल में कागज उद्द्द्द्द र 손वाह अग्रह उतर पदेश में चमडा संगन मर्मर्मर्ग गलीचे पत्थर का सामानिया उद उद्द्यू होता है इसका बनते हैं तो एक तो एक कुछ सहर आपके और उनके याँ जो भी उद्द्यू चलते हैं उन्हों उद्द्यू के बारे में अब चलते हम लोग मानव भूगोल की तरव इसकी? मानव भूगोल की तरव भारत की प्रजातियां डॉक्टर B.S. गुआ ने भारतियों महादीप की प्रजातियों को निमले के छह जाती समुगों में तथा उसके उनके मत उपवेदों में बाटा है निग्रटो इसके वाल छलेदार सिर्ट गोल ठोड़ी बहुत छोटी सिर लंबाकार तुछा करंग पीला काला वहाथ लंबे होते हैं ए लोग अंडमान और निकवाल दुईप समुगों कोची अब तैवनकोल पाड़ियों में पाये जाते हैं निग्रो जातिकलो कडार और पुलियान प्रिजाती में निग्रेटो प्रिजाती के लक्षन पाये जाते हैं अबी भी ऐस्टिल्यां अबारत में यह दकषिण भारत की आदम प्रजाती क्या है धूत्षिण भारत की अत्रिकSt geehr etti अस्थ n dh लाईट काफी तरफ्लिजा प्रह शंक्या में पाये जाते हैं इंकी तो चाह करान्ग बूरा-काला बाल क्लिष नाब चौड़ी चप्टी होंट मासल होते हैं चैंचू मलायन कुरूंबा मुरुवा मुंडा संथाल कोल जन जातियां इनिश से सम्मेद्ध्यां कि मंगोल वायट बर्क का मूल इस्थान चीन है जो मलाय दूइपों तथा इंडोनिसिया से पिरवास करते हुए पूर्वी परवर्तिय दर्नों को पार कर भारत में आकर बस गए हैं भारत में प्रजातिया की समूल लगधाग सिक्किम अवणाचल पिदिश उत्तर पूर्वी भ पूर्चा का रंग भूरा शरीर एवं चेहरे पर कंबाल चेहरा सपाट कपोल अस्थियार उभरी हुई हती है इनमें नेमलिखित और गाते हैं पुरा मंगो पुरा मंगोल वायट बर्ग सबसे पुराना मंगोल वायट प्रजाती है जो अरणाचल पिदिश असम और भादत ब्यानमार सीमा के सारे पाई जाती है तिबबती मंगोल वायट यह हिमाले परवर्टी पिदेश में मुकता सिक्किम भूटान पश्च्चमी हिमाले में निवास करती है तर्यार की भूमत सागरी वर्ड काकिस्वायट प्रजाती की उप जाती है इसके उतुचा करंग हलका प्रजाबूरा से लंबा सरकेबाल लहरदार नासी का चौड़ी और पतली होती है इसके तीन उतुवाड़े है पुरा भूमत सागरी है इसका अगमन नौ पिस्तर काल में उत्तरी भारत में हुगा था बाद में यह पे जाती है आपकी दच्चन भारत में चली गई जहां द तराच भूमत सागरी है यह भूमत सागरी प्रजाती का परिवर्तित रूप है इसका विस्तार पंजाब हर्यान राजिस्तान पश्मी उत्तरपिदेश में पाए जाता है अल्पिनोइड मध्यमकदबाली प्रजाती जिसकी तुच्चा हलकी भूरी चेहरा गोल सरीर सडोल नाक लंबी सेरो और सरीर में अधिक बाल होते हैं ए पूर्वी उत्तरपिदेश बिहार तमिलाडू करना तक महराष्ट गुजरात में आपको पाए जाते हैं आर्मीनोइड का कद मध्यम से चोड़ा नाक बहुत पतली और सरीर पर अधिक बाल होते हैं मुंबई में पारसी बंगाल उडिशा गुजरात तमिलाडू और अंधिक बाली सबसे बात की प्रजाति जिसे इंडो आर्यवी कहते हैं इनका सरीर सुगड़ शुक्ठित सुलोल लंबा से लंबा नाक लंबी पतली पूची रंगोरा होता है पंजाब हर्यान राजिस्थान उत्तरपिदेश ब संगठन जो आप धार्मिक बड़वारा देखते रहते हिंदो मुसलेम और हमारे देश की राददारी अधिकतर इसी पर कैंदित रहती हैं बारत में हिंदो मुसलेम से इसाई बहुत जैन पार्सी आधी पिर्मुक धार्मिक समझाएं बारत की जनसंख्या का 14.2.30 मुसल्ब मुसल्मानों की संख्या उत्तर बिदेथ में सबसे जानदा फिर बश्चिम बगाल बिहार में आगे चलते हैं कुल इसाई जनसंख्या की दिरिष्टी से आपका केरल का केरल का एवं अनुपात की दिरिष्टी से नागालेंड का पितम स्थान हैं क्या वो लाए इसाई जनसंख्या में जनसंख्या में आपका केरल सब से नंबर पहली परवे और अनुपात की दिरिश्टी से बात करें तो नागलेंड का पितम स्थान है सिख जनसंख्या के राष्टी अनुपात 2.08 पी तीसत है सिख धरम के लोग पंजाब चंडीगर हरयाणा दिल्ली जम्मुकसिमी में रहते हैं एक क्वेश्टेंस आपका कई बार पूंचा जा चुका है कि हमारे पहले सिख एकमात सिख पिधानमंत्री कौन है तो याद रखिए मनमोहन साहब इस क्वेश्टेंस को बड़ा सरल है लेकिन फिर भी कई बार क्वेश्टेंस पूंच लिया गया है राजी की कुल जनसंख्या में बहुत जनसंख्या कि अरपात की दिरिष्टी से सिक्कम का सिक्किम का इस्थान पित्म है इसके बाद अरुणाचल पिदेश में जोरम तिप्पुरा का इस्थान आता है आपके बहुत गौतम बुद्ध सुना होगा आप लोगा ने लद्धाक धरमसाला की बड़ी संख्या में बहुत रहते हैं जनसंख्या में सरवादिक बहुत आपके महराश्ट में देखने को मिलेगे जैदरब के लोग महराश्ट राजिस्थान गुजरात दिल्ली में रहते हैं पार्सी का भारत के पश्चमीत तरफ महराश्ट प्रमुक्ता मुंबई में एवं गुजरात में संक्र केंदरन है आपके पार्सी दोगों का कि 2011 की जंगरना के इन सभी लोगों पी बात करेंगा हम धर्मों की तो हिंदू आपके करोड में है ठीक है पितिसत है और दसकी बिद्धी तो 96.63 करोड लोग आपके हिंदू है बहरत में एक कुल्ट संक्या का है कि दसकी बिद्धी यानि कि दस साल में की बिद्धी बिद्धी रहती है 16.8 मुसलिम बात करें तो ये 17.22 करोड है कुल्ट जंसंक्या का चौदए दसकी ये बिद्धी इनकी इनकी सबसे जाना है बिद्धी इसाइक 2.78 करोड लोग है 2.3 पिती सत टोटल संख्या का 15.5 पिती सत इन में 10 की ये बिद्धी है सिक 2.01 1.7 पिती सत है और 8.4 इसकी बिद्धी है तसकी है बहुत 0.84 करोड 0.7 पिती सत इसकी जन संख्या टोटल में 6.1 इनका 10 की ये बिद्धी और जैन 0.5 पिती सत टोटल जन संख्या का 5.4 इनका 10 की ये बिद्धी है ठीक है आपको सबसे जानदा पड़े लेके लोग इन ही में तो मिलते हैं जैन में याद रखी इनका जो सेक्षिक अनपात रूता है इन ही में होता है इसलिए कम बिद्धी है ये कम लोग मतलब जन संख्या भी कम बढ़ाते हैं अब बात करते हैं सी जन जाती की जिसे आप लोग अनुसूचित जाती कहते हैं सेडूल कास्ट देश की कुल जन संख्या का 16.6 पिती सलोग अनुसूचित जाती के यानुपी सेडूल कास्ट के हैं कुल जन संख्या की दिरिष्टी से अनुसूचित जाती की सरवादिक संख्या उत्तर पिदेश में हैं इतनी उत्तर पिदेश में सबसे जाता है इसके बाद आपका क्रमसा पश्चे मंगाल बिहार आंद पिदेश तमिलाडू का इस्तान आता है जबकि अनुसूचित जाती की संख्या आपकी दिल्ली में है जबकि अनुसूचित जाती का सरवादिक पितीसत पंजाब है 31.9 पितीसत के मामले में पहले नंबर पाफ का पंजाब है और जनसा क्या है उत्तरफेदेसे भारत में अनुसूचित जाती की साक्छरता की बात करना है तो 37.41 है यानि कि एक साप्षर ताकि द्रिष्टी से पिषड़े हुए है कि आप सभी भी जानते हैं कि क्या इस्तिती है हमारे देश में कि कोई से नहीं छूटा हुए है तो राजी की उल जंख संक्या में अनुसोचित जाती का पिती सरवादि पढ़ाव और नेुउंतम मेजोरम में हैं अनुसोचित जाती का लिंगनपाथ की बाद करें तो 925 यानि कि लिंगनपाथ इन में बहुत अच्छा है 945 फिराती आपकी अनुसूचीद जन जाती सिडूल ट्राइब है भारत में लगवक 550 पकार की जन जातीयां कितना 500 पकार इससे जांदा ही तरह की पर जातीयां पार जाती वार्य देश की जनस्ख्या यानि कि Total जनसंख्या में 8.6 जनजाती है तो मिझूरम में 4.4 जब कि केंदसासित पिदेशों में बात करें तो लक्षीदिव में सरवादिक है या कि पर्सनेट की हिसाब से, इसके अतरिक, नागालेंड मेगाला, एड़नाचल, पिदेश, दाधरा, नगर हवेली में, कुल जनसंख्या में, जन जातीओं का 50-60, 50-60 से यह देखे, कुल जन्जाती जनसंख्या की अगर मैं बात करें वोग क्या जनसंख्या में अगर बात करें तो यह है मद्धपिदेश में सबसे ज़्यादा तो उसके बाद महराश्ट उड़ी सा राजिस्तान पंजाब चंडीगर रणयाद दिल्ली पूडूचे भारत में ऐसे राजिन जहां जन्जाती है जनसंख्या सूने यहां की नहीं हो जहां बारत में सरवादिक जन्जाती है जनसंख्या गौन्ड की है और दूतिय स्थान पर आपका संथाल है ठीक है? अद देख लीजे भारत की प्रमों जन जाती है वैसे हम लोग आर्ट एंड कल्चर में ने देख चुपे हैं फिर भी देख लीजे जारखंड में संथाल पहाड़ीया मुंड़ा हो बिरोबोर ओराओ खरिया तमरिया आदिया उत्तरपेदेश की बात करेंगा उत्तरपेदेश उत्तराखंड की थारू भोटिया जौनसारी बोकसा राजी खासा भुया खरवाड माजी कुल यह आपके मिलेंगे आपको उत्तरपेदेश उत्तराखंड में उडिसा के एगर हम लोग बात करें, तो उडिसा में आपका जुआंग हो गया, सवारा, खरिया, खोंड, कांद है, मद्पिदेश तो 36 गड की बात करें तो हिल मरिया, मारिया, मुरिया, मोरिया, डंडाने, गौंडा, बैगा, पर्जा, बटर, अगरिया, भील, सहरिया, कुर् आदि है, हिमाचल पिदेश की बात करें तो गदी, गुजर, किंद्र, जम्मू किस्मीर में गदी, भकरवाल, राजिस्तान में भील, मीडा, कथोडिया, गरासिया, आदि उसके बाद आंधिपेदेश की अगर हम लोग बात करें तो आंधिपेदेश में आपके चैन्चू हो गया एनाडी, कुरुम्मा, खौंड, बगडाज, कुया, पुवागवटा केरल की बात करें तो इरूला, कुरुम्मा, कडार, पुलियान तमिलाडू छोटा, टोडा, कोटा, कुरुम्मा, बड़ागा आदि अंडवान एवं निकुवार, ग्रेट अंडवानी, निकुवारी, ओंग, जार्वा, सौंपेन, सेंटलीच आदि अरुणा चलपितिस में आपका अप्तानी मिस्तमी, डपला, मिरी, अका, सेंगपो, खामती असम में आपका चक्मा, मेही, मिकी, कचारी, बोरवाती मेगाले में गारु खासी जानतिया हमार नागालेंड अंगामी, नागा सिंतिंग, सेंगा, नागा, कुन्याद, नागा, लोथा, नागा आदि मड़ीपुर में आपका कूकी, लेपचा, मदू तिपुरा में भूटिया चक्मा, गारु, कूकी पश्चिम मंगाल में आपका असुर, भूमिच, बिरभूर, लोथा, लेपचा, महाली, मालपहाडिया, पूलिया यह सब ही आपकी पश्चिम मंगाल में हैं तो यह थी आपकी पिर्मोख जज्जातिया ठीक है? अब हम बात करते हैं भारती राज्ज, और राज्ज संगों की स्थापना दिवस, और राश्टिये, पितेग देखते हैं ठीक है? यह आपके राज्ज हो गया हौन बिल धनेश यहां का राष्ठी पक्षी होलांग राष्ठी ब्यक्ष लेडी स्फिलर आर्केड यहां का पुस्प हो गया असम एक सिंग बाला गेंडा यहां का राष्ठी पक्षू व्राइट बिंग्ड बुढ डख यहां का राष्ठी ब्यक्ष हो गया फॉक्स्टेल और औरकिट्स यहां का राज्किये पुस्प है बिहार बेल पसू हो गया बेल पसू हो गया घरेली गुरिया पक्ची हो गया पीपल बेक्च हो गया कच्छनार राज्किये पुस्प हो गया च्छतिस गड़ जंगली भैस पसू हो गया पहाडी में ना पक्ची साल यहां का बेक्च गॉा गौर यहां का पस्यू और मत्री यहां का बेक्च गुजरा, काला हिरन, पस्यू हो गया कालाप फ्रेंक एंकोल veggie यहाँ का नीचर्फ में यहां का यहां का पक्षी होगया राक्ष्टी ही पक्षी– mejor and ». हेमाचलपितिस हेम्तुनदूगा व्यास्तन तेगुपन नहीं चे, पक्षी देवधार यहां का ब्यक्ष होगया रोहोडो डेंडोन यहां का पुस्प हो गया जम्मू कस्मीर हंगुल काली गर्दनबाली सारस यहां का पक्छी कीनार यहां का पेड कमल यहां का पुस्प ज्यारखंड हाती कोयल साल और पलाश ठीक क्रमसा पसू पक्छी बैक्च पुस्प करनाटक हाती इंडियन डॉलर चंदन कमल केगल हाती पसु हो गया और चिडिया आपकी ग्रेट होन पिल हो गई पक्छी नारियल आपका ब्यक्च हो गया गुल्डेन शावर्टी यहांका मैन आपका पुस्प हो गया मद्द इसकी बाद करें तो बारे सिंगा यहांका पसु इ इंडियन पैराडाइज फिलाई के चरी आपका साही बुल्बुल भी बुलते हैं से यह आपका पक्छी हो गया बर्गन यहांका पेड हो गया राष्टी भी राज और पैरोट ट्री यहांका राज किये आपका फूल हो गया ठीक है महाराश्ट में बात करेंगर हम लोग तो बड़ी गलैरी पसू फीला और पैर वाला हरा कभूतर यह पक्छी आम बैक्च जरूल पूस्ट मड़ीपुर में संगाई पसू हो गया मैसेज हूम्स फिजेंट तीतर यहांका पक्छी तून यहांका पेड सिरोई लीली यहांकी पूस्ट हो गया मेगाले चित कबरा यहांका पूस्ट हो गया मेजोरम सेराव यहांका सेराव यहांका क्या हो गया पसू मैसेज हूम्स फिजेंट यहांका पक्छी आयरन बुड पेड रेड वांडा वांडा यह आपका पूस्ट है नागालेंड मिथुन पसू हो गया बलाइज टेको पन यहांका पक्छी हो ग यहां का डोंडों यहां का पुस्प हो गया उडिशा साभर पसू इंडियन डॉलर ए पक्ची बर्गर बैक्च कमल पुस्प पंजाब काला हिरन नौर्दन गोसाग बाजी यहां का पक्ची और सीसम पेड राजिस्थान उट पसू ग्रेट इंडियन वर्ष्टर्ड यहां का पक्ची खेजडी वेक्च रोहिया can do hi a back का क्या है पुस्प सिक्किम लाल-Panda good blood फिजन यहां का पक्ची हो गया ईहां का आपका ब्प्पक्ष हो गया है Mobile Orchid यहां का पुष्प हो गया Tamilaladu, नीलगीरी प्तार भाल इहां का पुष्प हो गया Amald dove यहां इसे फाकथा भी बोलते हैं यह आपका पकुषी हो गया पनीब ताड यहां का ब्पक्ष हो गया कंधल पुस्ट पोगया, तेलंगाना, एहरन, इंडियर रोलर, जामी पेट और तंगेडू, तिप्पुरा, फायर्स लंगूर, पसू, हरासाही, कबूतल, पक्छी, आगर पेट, नागी सुर्यां का पुस्ट पोगया, ठीक है, उसके बाद उत्राखंड, क्या है, उत्राखंड, यहां कस्तूरी मिट, हिमालाई मौनाल, बोराज, ब्रह्मा कमल, उत्रपिदिस बारे सिंगा, सारस्केन, पक्छी, असोग, पेड, ब्रह्मा कमल, पुस्ट, पश्चमंगाल, फिसिंग केट, सफेद गरदन वाला, किंग फिसर, यहां का पक्छी, चेट आपको अपने राज्यों का जरूर याद रखने है, क्योंकि आप जब पेपर देने जाते हैं, तो आपकी राज्यों का अधिकतर बार पूंचा जाता है, फिर आपके राश्टिय पितिक है, राश्टिय द्वज तरंगा है, इसमें आप लोग देखते हैं, तीन समान चोड़िया, चोड़ाई की छेटिच पट्टियां आपको दिखाई देती है, सबसे उपर आपका केसरिया, बीच में सफेद रंग, और नीचे आपका हरे रंग का हरा संबर्दी का पिति है, तीरंगा की सफेद पट्टी के बीच में एक चक होता है, जिसका रंग नीला होता है, उसमें आपकी 24 तेलिया है, यह आपका कई बार कहुँच लेता है, बड़ा सैल है, फिर भी आप लोग गलत कर बैठते हैं, तो याद रखिए 24 तेलिया होत लेट को याद रखी, 22 जुलाई 1947 को अपनाया था, राष्टी द्रश को, 22 जुलाई 1947 को, फिर आपका राष्टी चिन्न, राष्टी चिन्न आपका सारनाथ में स्थाफिस सिंग सिंग स्थम्बरे, भारत सरकार द्वरा यह चिन्न 26 जन्वरी 1950 को अपनाया गया, इस राजिस के राजित चिन के मूल इस्तामे में सीज पर चार सिंग है जो एक दूसरे की विप्रीत दिसा में घूम कर बैठे हैं इसके नीचे घंटे के आकार के पदम के ऊपर एक चित्व लिरी में एक हाती ए सिंग सीज के नीचे इस्तित्पट्टी के मद्द में ऊवरी हुई नकासी म जिसके बीचों बीच में एक चक्क बना हुआ है यह संपूर्ण सिंग इस्तम एक ही पत्तर को काटकर पत्तर को काटकर बनाए गया है फलक के नीचे आपका मुण्डोक उपने सद से उद्यत एक सत्यमियो जैती लिखा गया है जिसके लिपी आपकी देवनावी है याद रखिए कुश्चन कई बार पूछ लिया गया सत्यमियो जैती कहां से लिया गया मुण्डोक उपने सद से सत्यमियो जैती कार्थ होता है सत्य की ही विजय होती है राष्टिय गान जनगर्मन लेकिन आप लोग अकसर देखते हो गया मुझे नहीं लगता है कि लोग अधिकतर लोग अब असत्य की रास्ते पर ही चलते हैं होती सत्य की जै है लेकिन लोग असत्य की रास्ते पर चलना लुद्श मां पसंद करते हैं कि मैं अभी किसी का इंटर्व्यु पसंद लाता है अपने कि पुराने लीर का पुराने लीडर अच्छे रहते हैं तो उन्होंने कहा हिंगी सत्ति की हमें इसाजीत होती है और सत्त जब सामने आता है तो जोटे लुगों को कबड़ से खोद का जला दिया जाता है मतलब उनके साथ वह हालत की जाती है तो इसलिए मैं तो कहता हूं सत्त के रास्ते पर चलनेगा एक और भार्दा है आपको क्या फायदा है कि आपको याद नहीं रहना रखना पड़ता है कुछ भी जैसे आज आपने मुझसे कुछ बोला अगर जोंड बोल रहें तो तो आप मुझसे कुछ और बोलेंगे दूसरे से और कुछ बोलेंगे तीसरे से कुछ और बोलेंगे आपको याद रखना पड़ेगा कि मुझसे क्या बोला था आपने कल उससे क्या बोला था अगर आप सत्त पर चलते हैं तो आपको याद रखने की जरूरत नहीं है क्योंकि आपने जो सब्द बोले थे वो सब्द हैं वो किसी से भी बोले हूं आपके तो मेरा मानना है कि संतुष्टी भी मिलती है मैं लेकिन लोगों का अपना-पना मानना है आप भी उसी तरह से मान सकते हैं 22 seconds कभी-कभी राष्टियगान के संचिप्त रूम में इसकी पित्थम और अंतिम पंक्तियां प्यक्त होती हैं और गाने के समय 20 सेकंड का समय निदालित हैं इसे राष्टियगान के रूम में श्रुकिती संविधान श्रबा ने 24 जन्वरी 1950 को पिदान की थी 24 जन्वरी 1950 को ठीक है इस डेट को याद अखिए यह गान सरपितम भार्टियगान की कॉंग्रेस के कलकत्त अधीवेशन में 27 दिसंबर 1911 को गयर गया था इसे भी यादत नही पहली बार आपका राष्टियगान कहां गया था यह कलकत्त अधीवेशन में कॉंग्रेस के 27 दिसंबर 1911 में मोलूप से वह यह गी 5 पदों है किन्तु राष्टियगान की रूम में इसका मात पिथम पद जिसमें आपकी 13 पंतिया है ही मान है क्या है यह देख लीजी आप ल इंटर्वी में छोड़िये आपके नेताओं से कई वार पूचा जाता है तो उन्हें याद ही नहीं रहता है एक नेता जी चल बोल रहे है थे कि बंदे मात तरम गाईए बंदे आत्रम गाना पड़ेगा वैं भारत में रहना पड़ेगा जब किसी मेडिया वाले ने उन्ज इसका बड़ा बुरा हाल है हमारे यहां की युगा जो पढ़े लिखे होते हैं वो नौपी देखते हैं जो अनपढ़ होते हैं वो देश चलाते हैं ठीक है जनकडमन अधिनायक जय है भारत भाग विधाता पंजाब सिंध गुजरात मराठा द्रवेड उतकल बंग बिंद ह रिखे मांचकल आमना गंग उच्छल जली दिदारंगा तब सो नामे है तो आजिस मांगनग गाय तब जैगाता जन-गडमन जन-गर्ड मंत कि ए भारत पाग विदा और जय ही जय ही जय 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 ही तो यह था आपका राश्टी है गण याद रख लीजे वैसे भी आप लोग तो इतने पढ़ती लिखती रहते हो तो याद बना रहेगा याद गांस रपितम जन्वरी 1912 में तत्य बोधनी नामक पत्तिका में भारुत भाग भी थे बिधाता सीरसर से पिकासित हुआ था फिर आता है आपका राष्टियगीत बंदि मात्रम यह राष्टियगां था अब यह है राष्टियगीत इस गीत के रचेता है वहाकिम चंद्ल इस गीत को आनंद मट से लिया गया है सम्मिधाल परिशद में 24 जन्मरी 1950 को इसे राष्टिय गीत का धर्जा पिदान किया याद रखे इस डेट को 24 जन्मरी 1950 को इसे अपनाये गया था ठीक है बंदे मात्रम को राष्टिय गीत इसलिए गलती हो तो आप लोग सुधार लिना वंदे मात्रम सुजिलाम सुपलाम मल्यज सीतलाम सत्स स्यामलाम मात्रम सुब जिवत्सना पुलकित यामिनीं फुलकुसमित दुम दुम दल सोबिनीं स्वासनीं सुम्धुर भासडीं सुखदाम बर्दा मात्रम बंदी मात्रम तो आप अगर संस्कित के बिद्वानी हैं तो आप इसे अच्छे से बोल सकते हैं कौसिस तो मेरी भी यही थी कि चाहिए बोलूँ इस गीत की रचना आपकी सेप्टमबर अक्टूबर 1874 में हुई थी बास्तों में संपूर्ण गीत में 5 पद हैं परन्तु इसका पद्ध पिथम पद की राष्टी गीत की रूम में सुईकार किया गया था भारती राष्टी कॉंग्रेस की 1896 की अधीविशन में इसे पहली बार गया गया था कब 1896 में गीत के गाने के वोदी एक मिनिट पांच सेकंड है कितनी एक मिनिट पांच सेकंड अगर राष्टी ये बेक्षी की बात करें सुरी पक्षू पक्षी की तो ये मयूर है यानि कि मोर पाव क्रेश्टे सस बारती बन जीब प्राणी सुरक्षा दिनियम 1972 के अंतरग इसे पूर्ण आपका सनुक्षन दिया गया है मोर को राष्टी पशू आपका बाग है पैंत्रा टाइगिस लिन्ना आयस भारत में बाग की पाई जाने वाली प्रिजाती को रोयल बंगार की नाम से रोयल बंगाल के नाम से जानते हैं देश में बाग परियोजना के बाताली सब्भारां इस्थाफित किये गए जिनकी कुल चित्फल आपका उनत्र हजार सास्तो इंक्यावन दसमलोग चॉसट बर कियो मीटर है यह बदलते रहते हैं याद जानदर नहीं रफना है राष्टिये पुस्प कमलयक निलंबो निवसी फेरा गायडने से कहते हैं यह हलका गुलाबी रंका होता है इसे सांती का पिदीग भी मानते हैं राष्टिये पंच्यावी यह सक संबत पर आधार एते हैं किगेरियन कलेंडर का भी आधार सक आपका संबत ही है गेगेरियन कलेंडर के साथ देजबर के लिए सक संबत पर आधार राष्टिये पंच्यावी को सरकारी प्रयोक के लिए 22 मार्च 1957 को अपनाए गया था 78 इसवी में पैरम हुए सक संबत का पहला महिना चैद का है बारती संबिधान से 22 मार्च 1957 को राष्टिय पंचांग के रूम में भी सुईकिती प्यदान की थी चैद का पहला दिन यानि की 22 मार्च होता है जबकि अधी वर्ष में 21 मार्च होता है आप कहने का मतलब सीधा साहय आपका कि जो आप एक जन्वरी को राष्ट अपना नया वर्ष्ट मनाते हैं उसे 22 को मनाना चाहिए आपको राष्टी पंचांग के मास चैद बैसाग जेट असार सरावन भादपद अस्वन कार्थिक मार्च सीज पोस माग भाव तो आपको याद नहीं होंगे देखे गावन बालों अभी भी इसी का उपयोग करते हैं तो आप से बड़े लिखे गावन बाले हुए ना राष्टी फल की बात करें तो आम है मैने की फेरा इंडिका इसका दूसरा नाम भारत का राष्टी फल है बारत में विभन आकार पि टेस्ट किये हो भी सुसी अधिक प्रजातिया हैं राश्टिय वेक्ष वेक्ष यानि की बर्गत का पीड इससे फाइकस बेंगा लेंसिस कहते हैं चीक है राष्टिय जलजीव भारत का राष्टिय जल जीव आपका डॉल्फिन है पिलाटा नेश्टा गिंगे टिक मचली सरकार ने 5 अक्टूबर 2009 को डॉल्फिन मचली यह एक इस्तनधारी जीव है को देश का राष्टिय जल जीव घोसित किया था राष्टिय बिरासत पसू राष्टिय बिरासत पसू केंद सरकार ने गजराज हांती एलिफास इंडिका को राष्टिय बिरासत पसू गोसित किया थी याद रखिए परयावार मंत्राले ने 22 अक्टूबर 2010 को इस आवस आसाई की अधी सुचना जारी की थी राष्टिय बन जी बोड की स्थाई समती ने 13 अक्टूबर 2010 को संपन बैठक में से सुईकदी भी दी है हांती को राष्टिय नदी गंगा नदी है 4 नवंबर 2008 को गंगा को राष्टिय नदी गोसित किया गया था गंगा माता जो देखते हैं आप लोग की जाते हैं तो सभी पाप दोल जाते हैं कहते हैं लोग मुझे तो पता नहीं लेकिन दोल जाते हैं ऐसे हमारी माननता भी है पुरानों में तो अपने जिदने पाप हों तो जीते जीत दोल लें मलने के बाद पता नहीं कोई ले जाए या ना ले जाए इसके आपके questions बनेगी अभी जब तक 2021 के नए आकड़े नहीं आ जाते हैं तब तक आपके questions से बनते रहेंगे बाहनत की जनगरना 2011 के अंते महाकड़ों के अंसार हमारे देश हमारा देश भारत एक बिसाल प्रिजातांत्रिक देश है जिसकी आबादी एक अरब 21 करोड से अधिक की जनगरना के नुसार है अभी हम लोग जब 2021 की जनगरना होगी तो हो सकता है कि 150 के उपर निकल जाए सबसे जनग प्रगिती सील हैं हम लोग बच्चे पेदा करने में जो 36 राज्य के अंदसासित पिदेश हों 640 जिलों और 5924 तहसीलों तालिकों साथ जान नौसो कस्प नौसो चतिस कस्पों छेदसमलों एक तालीस लाग गाओं में निवास करती हैं मैं क्या बता रहा हूं यह 2011 के आंकड़े हैं ठीक है यह सभी जिलों की क्योंकि अभी आप देख रहे हैं कि आपके 28 जिले हैं और 8 केंदसासित पेज़ेश हैं जिलों की संक्या भी बढ़ गई है सासो के पिला सूच चुकी है आँगे चलते हैं लोग आपको क्या याद रखना है उन्हें देखिए भारत के महारेजिस्टार्ग एवन जनगड़ना आयुक्त डॉक्टर सी चंदमोली की नित 21 परवरी 2011 की आधी रात को जनगड़ना कार की समाप्ति के बाद एक माय के अंदर 31 मार्च 2011 को राष्टिये जनगड़ना 2011 के अनंतिम आंकड़े जारी कर दिये गए थी ठीक है तो इस समय आपके जनगड़ना आयुक्त कों थे डॉक्टर सी चंदमोली 2011 की जनगड़ना में 22 यानि की एक अरब 21 करोड एक लाग 93,422 लोग ब्यक्ती थी 30 अपरेल 2013 को जारी किये गए अंतिम आंकड़े याद रखी यह अनंतिम आंकड़े थी लेकिन यह अंतिम आंकड़े आंकड़ों के दिसार भारत की जनसंख्या एक अरब 21 करोड पांच लाग 69,573 थी परंतु साथ जनबड़ी 2014 को मड़ीपूर के सैनापती जले की तीन उपखन्नों मावो मारम पावो माटा पुरोल उपखन्नों के बास्त भी कावकेड़े सामिल की गए इसके बाद आपकी टोटल जनसंख्या होगे थी 121 करोड आठ लाग 55970 ठीक है अगर हम लोग जनसंख्या घनत की बात करें तो होता क्या है सबसे पहले तो इसी को याद रखिए जनसंख्या घनत देश या इस्थान बिसे इसकी कुल जनसंख्या हो देश या इस्थान बिसे इसका कुल छेतफल से भाग देंगी तो आप लोग जनसंख्या घनत निकलाता है किसी देश संख्या राज में पिती बर किलूमीटर में निवास करने वाली ब्यक्तियों की जनसंख्या को आप लोग जनसंख्या घनत कहते हैं जैसे एक बर किलूमीटर छेत फले इसमें कितने लोग निवास करते हैं इसी को आप लोग जनसंख्या घनत कहते हैं ठीक है फिर आप लोग ल लिंगनपात कहते हैं यानि कि कहीं कितना है एक जार पूर्सों पर कितनी महला है उसी को आप लोग लिंगनपात कहते हैं दसकी विद्धी वर्तमान जनसंख्या और पूर्व जनसंख्या अपूर्व जनसंख्या इन्टू 100 या आपकी दसकी यानि कि 10 साल में कितनी विद्धी हुई है अर्था 10 बरसों के मंद्धे जैसे 2001 से 2011 के मंद्ध जनसंख्या में विद्धी पितीसत विद्धी को दस्किये विद्धी कहते हैं हम ठीक है फिरे आंगे हम लोग साक्चरत अदर्व साक्चरों की संख्या 7 प्लस आयूवाले जनसंख्या और इंटू 100 अर्था साथ बर से उससे अधिक आयूवाले कुल जनसंख्या में साक्च्रों के पितीसत को जनसंख्या की साक्चरता दर्द कहते हैं परिभासा भी इसकी गजब है बोलो ब्यक्ति साक्षर कहे लाएंगे जो लिख पर्ल और अपने सिगनेचर कर सकते हैं और इस समय आप समझ सकते हैं कि सिगनेचर करना बड़ी आसान बात है समझ रहें तो उन लोगों को भी साक्षर माना जाता है राष्टी जन करना 2011 भारत की पंदर वी याद रही भारत की पंदर वी पहली 1872 से प्यारम हुई लेकिन याद रखे ए 1872 से प्यारम हुई थी ये लौड मेओ की समय में लेकिन लौड रिपन की समय से ये आपकी जन्गरना हुई थी 1881 से यह कई बार questions बन गए अगर सोतंत भारत की बात करने तो यह साथ भी जन्गरना थी ठीक है 31 मार्श 2011 को हमारी जन्गरना हमारा हुई नामक सीर्षक बाक के साथ जन्गरना 2011 के अन्तिमा अकड़े को ग्रह सचिप जी के पिल्ले की उपस्तिती में महा पंजीयक एवन जन्गरना आयूप डॉक्टर सी चंदमोली ने जारी किया था ठीक है देश में कुल इस समय आपकी 2011 की जन्गरना में 640 जिली बताए गये थी 5924 अब जिली 7936 नगर 6.41 लाग गाओं की जन्गरना के कार दो चर्णों में संपन हुए थी पंद्र भी जन्गरना की विदी थी extended de facto की आधार पर की गये थी जन्गरना 2011 के अनुसार भारत की जन्गरना विस्त की कुल जन्गरना का 17.537 यानि की टोटल जो आपकी पितिवी पर जन्गरना है विस्त में उसकी 17.537 हमारे देश में निवास करती है बैस्टिस भारत में पहली जन्गरनापकी 1872 में लॉड मेयो के कारकाल में हुई थी इस questions को आप लोग रट लीजे मैं तो कहता हूँ और इसको भी है 1881 में लॉड रिफपन की समय पितिक दस बर्स के इंतराल पर जनसंग्या का किरमबार आकलन हुआ जो आज भी जारी है आपका इन दोनों पॉइंटों को रट लीजे क्योंकि ये कही न कहीं हमसे पूंच लिया जाता है भारत की जनसंग्या 121.08 करोड है सयुक्त राज अमेरिका इंडोनेसिया विराजिल पाकिस्थान बंगलादेश और जापान की सयुक्त जनसंग्या पाकिस्थान बंगलादेश जापान को मिला दें तब जनसंग्या उधनी होती है भारत की जनसंग्या में 2001 से 2011 की दौराण एक दसक में आपकी 18 मतलब 10 साल में इसकी 18.02 करोड की बिद्धी हुई कितनी 18.02 करोड की जनसंग्या जन्गण्या 2011 की इनुसार भारत की जनसंग्या दसकिये बिद्धी 17.07 की दीसत है और बार्षिक यानि की एक बर्स में बिद्धी एक दसम्लोग सतत्तर है ठीक है तो याद रखी इसे 177 यहां पॉइंट लगा दिजिए उसके बाद एक के बाद जानदर रखना भी नहीं पड़ेगा अच्छे से याद बना रेगा एक एक सो सतत्तर एक सो सतत्त भारत की जन्गण्या नहां में सर्वादिक बिद्धी सबसे जाना उननीच सो एक सट से एक सत्तर की समय में ठीक है जन्गण्यणा दोह्यार ग्यारे के उन्सार सर्वादिक निउनतम दस्किये जन्संख्या विद्धी तर किरम साब की दादरा नागराविली में देखी गई सर्वादिक ठीक है और निउनतम देखी गई नागालेंड में तो याद रखिए दादर एवा नगराविली में सबसे जान्दर पच्पन दसंबलों नौ पितिसत की बिद्धी हुई नागालेंड में यह माइनस 0.6 पितिसत की कमी हुई तो सबसे कम आपकी नागालेंड में सबसे जान्दर दादर नगर हवीली में जनकरना 2011 के अनसार सर्वादिक जनसंख्या बित्धी दरबाला जिलाब का करूंग फए अर्णा चल्पितिसकी है जिसकी बित्धी तर 111.1 पितिसते समझ सकते हैं आप लोग कितना मतलब 111.0 पितिसत यानि कि यहां के खाय भी यह इसी काम में लगे रहते होगे का वर्ष 2011 के जनकरना के अनसार निउनतम जनसंख्या बित्धी बाला जिलाब का लांग लेंग है इन आगलेन का जिसमें बित्धी दर आपकी माइनस अंठावंद समलों 49.0 पितिसत रही है वैसे तो लांगा लेंड राज्य की भी निउनतम यानि की माइनस में रही है जनकरना 2011 के अनसार देश में सरबादिक जनसंख्या बाले दो जिले थे थाड़े इसकी कुल जनसंख्या थी एक करोड दसलाज 54131 उत्तरी 24 परगना की एक करोड ब्यासी जार पास आठसो आठसो बावन जनकरना 2011 के अनसार देश में निउनतम जनसंख्या वाले दो जिले थे दिवांग गाटी और अज्याव याका और नाचल पर दिशक्या दोनों और नाचल पर दिशक्या देश मे सरवादिक जिलाओं बाला राज आपका उत्तर पिदेश था उस समय 71 जिली थी अब लेकिन 75 आपके जिली पुछ चुकी है ठीक है तो इसमें हम लोग आपको बिल बिच्याना नहीं है क्योंकि हम लोग 2001 11 की जनकरना की अनुसार सभी आकड़े देख रहे हैं जनकरना 2011 की अनुसार देश का लिंगनपाद एक हजार पोस्तों पर महलाओं की संख्या 949 से कितनी 943 से याद रखी इसकी लिंगनपाद पूछ लेता है सबसे अगर हम लोग नियुनतम की बात करें 2011 की जनकरना की अनुसार लिंगनपाद तो हर्याड़ा में सबसे कम 889 जमुकस्मीर में 889 सिक्के में 890 पंजाब में 895 उत्तरविजरिस में 912 याद रख सकते हैं सरवादी के लिंगनपाद बाली दो जिले हैं पूडूचेरी के माहे 1176 मेला हैं 1000 पूरसों पर उत्तराकंड का अल्मोडा यहां 1142 मेला हैं आपके 1000 पूरसों पर यानि कि यहाँ मेलाएं जानदा है अगर हम लोग नियुनतम लिंगनपाद बाली दो जिलों की बात करें तो दमन 533 की मेला हैं लेह में 583 मेला हैं यानि कि 1000 पूरसों पर 533 मेला हैं और लेह में आपकी 583 मेला हैं जनगड़ना 2011 की अनुसार देश की साक्षरता था 73.0 पितिसत है जो 2001 में 64.84 पितिसत थी यानि कि बड़ी है ठीक है साक्षजन संक्या में बर्स 2010 की तुल्ला में 2011 में 38.82 पितिसत की बिद्धी देखी गई एक ही बर्स में देश में सरवादिक साक्षरता बाले दो जिले हैं सरचिप यह आपका 98.76 लगवगबर सभी यह आप पड़े लिखी हैं अजयावल यह 98.50 में जो रमकर जिला है देश में आगर हम लोग निवुनतम की बात करें निवुनतम साक्षरता दर बाले जिले अली राजपुरे य जिला है यहां पिछड़ा हुआ भी जिला है अली राजपुर है कि 2011 की जनगरना की अंतिम आकड़ों के नुसार भारत की जनसंख्या गहनत 382 है ब्यक्ति 382 ब्यक्ति पिती बार किलोमीटर में रहते हैं तो याद रखी यह भी बन जाता है आपका जनसंख्या गहनत यह आपका भारत में लिगन बात है देखिए 1901 में आपका 972 था इस्तिदी ठीक थी 1911 में 964 हो गया 1921 में 950 1931 में 955 पनव नोसे एकत्तिज में 950 उननीस एकत्ता इस में 945 उननीस ओ इंक्यावन में 946 उननीस एकटमें आपका उननीस एकत्तर में आपका ग्यारे में 943 आप समझ रहे हैं जब हम लोग गुलाम थे तभी हमारी इस्तिधी थी लेंगरबाद के मावली में ठीक है 2001 और 2011 के दसक में जनसंक्या घनत में 573 वर किलोमीटर की विद्धी हुई है देश में सरवादिक जनसंक्या घनत बाले दो जिलों की बात करें तो उत्तरपूर भी दिल्ली यहां आपकी पिती वर किलोमीटर चेतफल में 36155 विद्धी रहते हैं और चेंड़ी में 26903 सार भारत में अनुसोचिद जाती के संक्या 20.083 के साथ 20,1388,06 हो गई है जो देश की खिले जन संक्या का 16.06 है किसका अनुसोचिद जाती की बात कि जा रहिए ठीक है अनुसोचिद जाती की सरतचारभारी जनसंक्या वाले राज्जular की अर बात करें तो पहले आपका उत्तरपिदेश है जबकि अनुसूचित जाती की निम्नुतम जनसंख्या वाले देश को राज्यों की बात करें तो मिजूरम है सबसे जान्दा आपकी उत्तरपिदेश में और सबसे कम मेजुरम में देखी जाती है ठीक है यानि कि जन संख्या और पितीसत के मामले में मेजुरम दोनों में पीछे है और जन संख्या में उत्तर पितीस और पितीसत के मामले में पंजाब पहले नंबर पर है ठीक है अवना चल्पिदेश नागालेंड अन्वान एवं निकुबार दूइब समुगू लक्षदी में कोई भी अनुसूचे जाती नहीं पाई जाती आपकी अवना चल्पिदेश नागालेंड अन्वार निकुबार में और लक्षदी में ठीक है जनकरणा 2011 के अंतिम आंकड़ों किंशा भारत में अनुसूचे जन्जाती की संग्या दसकी विद्धी के साथ 23.7 पिती संग्या दसकी विद्धी के साथ किसकी बात की जाएगी जन्जाती की ठीक है दस करोड़ ब्यालीस लाग 114,34 जो देश की कुल जन्जाती की निम्नतम जन्जाती के वाला राज दमन और दूई पे अनुसूचे जनजाती की सरवादिक जनसंख्या पितीसत बाला राज आपका लक्षिदीप है और जबकि अनुसूचे जनजाती की पितीसत के मावली में समसे कम उत्तर पिदेश में देखने को मिलती है आपको पंजाब, चंडिकर, हर्याणा, दिल्ली पुडुचेरी में कोई भी अनुसूचे जनजाती नहीं पाई जाती आपके यह हैं आपके जनग्रना के महत्वून आखरे, यह बर्स हो गया, जनसंख्या हो गई करोड में, दसाब्ती हो गई, में अंतर, ठीक है पिती दरदफ़क बिद्धी दर हो गई और ओसत बारसिक घातांग बिद्धी दर हो गई यानि कि ओसत बारसिक बिद्धी दर कितनी रही है 1921 की बात करें तो इस समय आपकी जनसे क्या यानि कि भारत की जनसे क्या 23.83 करोड थी कितनी 23.83 करोड 1911 में ये आपकी 25.20 करोड हुई कितनी 25.20 करोड और दसाब्दी है यानि कि 10 बर्स में अंतर इसमें 1.36 करोड का था विद्धी देखी गई है पिती दसक पिलस 5.75 पिती सतकी और बारिसिक घातनां कि यानि कि बारिसिक बिद्धी देखी गई 22.56 पिती बर्स फिर 1921 आता है इस समय आपकी 25.13 करोड जनसन क्या थी यानि कि 1911 में भी आपकी 25 करोड की लगभक थी और 1921 में आपकी घटी ही है जनसन क्या देख रहे हूं गया लो 25.13 करोड इसमें आपकी 0.07 करोड कांता रहा यह माइनस 0.31 की कमी देखी गए जनसन क्या में यह आपकी बारसिक बिद्धी दर रही माइनस 0.03 यानि कि जनसन क्या कम गई फिर आता है 1931 का समय है इस समय आपकी जनसन क्या 27.89 करोड थी अंतर इस समय है 2.6 करोड का रहा पिछली बारस 1921 से 31 के बीच और आपकी बिद्धी दर देखी गई पिती दसक में बिद्धी ग्यारे पिलस ग्यारे पिती सत और बारसिक बिद्धी दर थी एक दसमलो रीरो चार पिती सत 1931 इस समय आपकी जनसन क्या हो गई 31.86 करोड 3.96 करोड की बिद्धी देखी गई दस बर्स में और दस बर्स में या बिद्धी दर रही आपकी 14.22 की और बारसिक बिद्धी दर रही दसमलों यारे पिती 10 एक दसम लोग 13 सबसे जाना जनसंख्या बिद्धी दर देखी गए इसमें सबसे जाना जनसंख्या बिद्धी दर देखी गए देखी देखिए 45-191 करोर हुई और इसमें दसकी बिद्धी यानि की बड़े कितने जनसंख्या 10.89 करोर हुए और इसमें 24.89 मतलब दस बैश में 24.80 की बिद्धी दर देखी गए थी और बार्षिक बिद्धी दर थी 2.20 जीरो, 1981 में आपकी 68.33 करोड हो गई, तेरे दसमलो 59 करोड की जंसनख्या बिद्धी होई, 24.66, 10 की बिद्धी पिती सत में रही, और वायर सिक रही 2.22 पिती सत, यानि की 2.44, 1991, 84.64 करोड हो गई, 16.30 करोड की जंसनख्या देखी गई बिद्धी, 23.87 करोड की बिद्धी देखी गई, 2.16 यानि की 2.16 की बार्शिक बिद्धी देखी गई, 2001 की बात करें तो 102 करोड थी, 102.87 करोड ये जंसनख्या बिद्धी होई थी, आपकी 18.23 करोड की, और दस बर्श में ये 21.65 पिस्ती बड़ी, और बार्शिक थी 1.97, 2011 की जहां आम लोग अभी पढ़ रहे हैं, तो 121.08 करोड होई, और 18.21 करोड जंसनख्या बड़ी, 2001 से 2010 की ग्यारे की बीज़, 70.77, 37 की बिद्धी दर देखी गई, और बार्शिक बिद्धी दर 1.77 की देखी गई, ठीक है, ये ने तुल्ला आत्मा की रूप से देखने के लिए आपको बताए गए हैं, अब बात करते हैं, सरवादिक दस्की ये जंसंख्या बिद्धी दर बाली, पांच, सीस, राज्ज, या केंदसासिक बिद्धी दर, ये आपके राज्जोग है, और बिद्धी दर, दादरा और नागर हविली की, 55.9% की बिद्धी दर देखी गई, और दमन्दूई में, 53.8, पूडुचेरी में, 1, 28.1, मेगाला में, 27.9, अरुणाचल बिद्धी में, 26.04, 26.0 बिद्धी दर की, अगर निउन्तम, 10 की ये, जनसंख्या बिद्धी दर की बात करें, तो सबसे कम आपकी नागलेंड में रहा, माइनस में रहा नागलेंड, माइनस 0.6, पिद्धी सत की बिद्धी, यानि की कमी आई इस लिया, केरल में आपका 4.9, लक्षदीब में 6.3, अंडवानव निकुबार्दुईप समूँ में 6.9, अरुणाचल बिद्धी में 6.2, ठीक है? अब आप लोग एस से भी देख लिजे, जन्गरना के तुलांतवा का आपड़े, 2001 की है, 2011 की है, ये ब्यक्ती है आपकी टोटल, कितनी जन संख्या थी 2001 में? 102 करोड, 87,37,436, ये 2011 में कितनी हो गई? 121 करोड, 85,970, इन में पुरुसों की संख्याती ही, आपकी 53 करोड, 22,23,090, यानि कि 59.73 पुरुस थी 2001 में? और 2011 की बात करें तो 62 करोड, 32,75,258 पुरुस रहें? महिलाओं की बात करें तो 69 करोड, 65,000, 49,45,346, यानि कि 48 से समलब, 27,37 कुल महिलाएं थी हैं, कुल जन संख्या में सी. 2011 में ये बढ़कर हो गए आपकी 58,75,84,719, लाख में अगर बात करें तो कही जिलों की इससे भी जन संख्या बढ़ जाती है? नंगरिये पितिसत की बात करें तो इसमें आपकी 27,81, नंगरिये जन संख्या थी 2001 में और 2011 में ये बढ़कर हो गए 31,81, दसक में बिद्धी दर की बात करें तो 21,81, नंगरिये जन संख्या बढ़कर हो गई अगर बार्सिक बिद्धी दर की बात करें तो 1,97, पितिसत रही थी आपकी 2001 में और 2011 में ये 1,77 हो गई लिंगनपाद की बात करें तो 933 था लिंगनपाद और 2011 में ये 943 यानि की बढ़ा हैं, साक्षर्था की बात करें हम लोग, तो ये 64.8 पितिसत थे कुल और 73 पितिसत अभी देखी गए ये 2011 में, और उस साक्षर्था की बात करें तो 75.26 पितिसत थे 2001 की जन करना के अमसाल है, 2011 में ये 80.9 हो गई, महला साक्षर्था 53.67 पितिसत थे 2001 में, 2011 में ये 64.6 हो गई, जनगनत पितिब्यक्ति में 325 था 2011 में, एक में, 2011 में ये 382 हो गया, ठीक है, 2001 में 325 था, ये बढ़कर 2011 में 382 हो गया, ये हैं आपके अंतिम आकड़े, मतलब ये हैं आपके राज बाई राज, जैसे आपका ये राज हो गया, जनसन क्या हो गया, लिंगन पात हो गया, जनसन क्या गनत हो गया, पिति-व्यक्ति, व्यक्ति-व्यक्ति-व्यक्ति-व्यक्ति-व्यक्ति-व्यक्ति-व्यक्ति-व्यक्ति-व्यक्ति-व्यक्ति-व् बस बहुत है कि आगड़े सभी याद रख पाना मुश्किल रहेगा तो भारत भारत की जनसेंग्या 121 करोड आठ लाग 95977 है इसमें से पुरो साप की बासट करोड 32,70,258 है महिलाएं 58,75,84,719 है लिंगनपाद 943 है जनसंख्या गनत 382 है दसकी विद्धी 17.7 रही साप्षर्ददर 73,70 है इसमें से पुरो साप की बासट ले लीजिए आप लोग इसका ठीक है 21 के बाद बदल जाएगा है अब जम्मू कस्मीर की आप 2021 के बाद देखेंगे जनर्मना क्योंपी लगदाख में बट चुका है और जम्मू कस्मीर दो राज बन चुके है तो 2011 की अगर हम लोग जनगरना के अनुसार बात करें तो यहां की जनसंख्या आप की थी एक करोड पचीस लाक एक्तालीस हजार तीन सो दो इनमें आपके पूरुष्दे चासाट लाक चालीस हजार चेसो बासट उन्सट्ट महलाएं थी उन्सट करोड पाद क्शोरी उन्सट लाक चेसो चालीस और लिंगन पाथ था यहां 889 जन संख्या गनांते था 124 और 10 की विद्धी 23.6 और 66.2 यहां का पितिवेक्ति मतलब साफच्छता थी इसमें प्रोष थे आपके 26.8 महिला है थी 56.4 इसे आप लोग पढ़ते रहिएगा ठीक क्योंकि इससे कुछेंगे हम डारेक्ट कुछ बता देते हैं उत्तर पिदेश की जन संख्या आपकी सबसे जाना है 19 करोड़ 58,12,341 इसमें से आपके पुरोस हैं 10 करोड़ 44,80,510 महिला हैं 9 करोड़ 53,31,831 आपका जो लिंगन पात है ये 912 और 800 जन संख्या गनत है 829 कितना है 829 और 10 की बिद्धी रहिए 20.2 की और साक्षरता है सरसर 2.7 इसमें पुरोस हैं आपके 77.3,57.2 यहां की मैला है साक्षर एक बात आप लोगों को बदा देए पहले हम लोग बात कर चुके हैं इसके बारे को भी आप लोग देख चाहते हैं इस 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 पेसल वीडियो आईए स्पीसी एस में डला हुआ है क्योंकि हर किसी को बताना आप आप किस राजिकें आप देखते रही है उसमें आपके सामने है ना ठीक है मत्यपिदेश जब 2021 की जन गरना होगी तब मैं आप अच्छे से ब करोड़ चेतर लाग 12306 महिला हैं तीन करोड़ पचास लाग 14503 लिंगनपाल 931 है और जन संख्या गनत 236 है और यहां विद्धी दर रही है 20.3 की और कोल मतलब साफचरता है 19.3 और पूरो से इसमें 78.7 69.2 यहां की आपकी महिला आएं साथ ठीक है इन्हें अच्छे से देख लीजे कुश्चन से नहीं बनेंगे आपकी अधिकतर और जो बनेंगे वो बता चुके हैं ठीक है कि सबसे कम पूछेगा सबसे अधिक पूछेगा या फिर आपके इससे प तो भारत में आपकी 73.7 साक्षरता इसमें से पूरो से हैं 80.9 महिला हैं 84.6 केरल में सबसे जाना है इसलिए आप देखते हैं केरल की वेवस्ता हर्चेत में केरल आगे हैं क्योंकि जहां लोग पढ़े लिखे होंगी वहां सुख सुविदायमी उनके साब से अच्छी होंग यहां आपकी 94.7 जन संक्या पढ़े लिखी है और 96.1 पुरुस पढ़े लिखे हैं 92.1 महिला हैं लक्षदीब 91.8 और 95.6 यहां की पुरुस हैं 87.9 पुरुस यहां की महिला हैं तिपुरा 87.2 पीटीशत साख चरता है इनमें पुरुस हैं 91.5 महिला हैं 82.7 गौअ 87.7 पीटीशत साख चरता है जनमें पुरुस हैं 92.6 महिला हैं 84.7 ठीक है तो पाश टॉप याद रखिए इनसे वनेगा और अपने-अपने राज्यों का याद रख लिजेए क्या है अप अपने अपने राज्यों का याद रख लिए क्योंकि अपने राज्यों में जब आप इस्टेट PCS देते हैं तो उसमें पूछा जा सकता है कि जैसे आपको मद्यपेदेश उत्तरपेदेश का मैं बता देता हूं सबसे लेकिन जानदा अधिकतर महनती लोग यहीं पाए जाते हैं आईस देखिए सबसे जानदा आपके विहार में देखने को मिलेंगी क्योंकि यह लोग महनती होते हैं कि अब आप बात करते हैं लिंगनबाद इन्हें आप लोग स्कीन सौट के लिए की पढ़ते रहिएगा जानदा मैं भी नहीं बता पाऊंगा क्योंकि आपका जो राज यह उसी का तो देखना है आपको और जो मोश्ट मतलब महत्पूने आपके लिए आंकड़ी उन्हें हमने बता भी दिया कि सबसे कहा है लिंगनबाद का में सबसे जादर कहा है इन्हीं से क्वेश्चन से बनते हैं आपके वंडिक जाम में तो देखिए यह उत्तर पेदेश हो गया इसकी जनसें क्या हो गई 19 करोड अंठानुमे लाग बारह हजार तीन सो एकतालीस इसमें से पूरो सो गए 10 44,8510 मैलाएं हुई 9 करोड तिरेबन लाग 31,831 इसमें अभी का आपका लिंगनबाद है 912 पिछली बार 2001 में था 8995 बढ़ा है और सिसु लिंगनबाद की बात करें तो 916 है अभी 2001 में था और 902 अभी यहानी की कम हुआ है यहीं बेहार का देख लीजे टोटल जनसंक्या है 10 करोड 40,99,452 इसमें महिलाएं हैं 5 करोड 42,78,157 चार करोड सोरी पूरो से महिलाएं हैं आपकी 4 करोड 98,021,99,919,2001 में इनका लिंगन पाद था 918,2011 में रहा है लिप सिसु लिंगन पाद 243 था 2001 में जुगहट कर 935 बचा ठीक है यहीं अब अच्छे से देख लिए मद्विदेश का देख लीजे आप लो मद्विदेश का यहां जनसंक्या देखी लिए 27,26,26,809 है जिनमें पूरो से आपके 372,306 यानि की 3 करोड 76,12,306 इनमें महिला हैं आपकी 3 करोड 50,14,503 है 2001 में लिंगन पा 919 था 2011 में 931 हो गया 0 से 6 बरस के बच्चों में बात करें तो 932 था 2001 में और 2011 में गटकर 988 रहे गया ठीक है तो इन्हें अच्छे से याद कर सकते हैं देख चुके हैं वैसे तो यह आकड़े जनसंख्या घनत के फिर भी देख लीजिए जनगारना बर्स हो गया घनत हो गया जनसंख्या विद्धी हो गई पिद्धी पितिसत हो गई 2001 में 77 घनत अथाई 1901 में 77 ब्यक्ति पिती बर्ट किलोमीटर छेतपल में रहते थे 1911 में 82 हुआ 1921 में 81 हुआ नेस सो एकत्तेस मेंनब्य हुआ उननी सो एकत्तालीस में एकसो तीन हुआइज उननीस सो इंक्यावन में एकसो सत्रह हुआ 1968 में 142 हुगा, 1971 में 277 हुगा, 1981 में 216 हुगा, 1991 में 266 हुगा, 2001 में 325 हुगा, 2011 में बढ़कर ये 382 हुगा, ठीक है? अब जनसंक्या की दृष्टी से, अगर 10 बड़ी राज्यों की बात करें, तो राश्टों की, तो राज्ये तो हम लोग देव चुके न, चीन, इसकी जनसंक्या की तेज, 135 करोड है, कितनी? 135 करोड है की करीद, ठीक है? याद रखिये, 135 करोड, और भारत की जनसंक्या की बात क करोड है, लगभग याद रखिये, कौन से आपके आखड़ों जरूरी देना है, भारत की जरूरी आखड़े हैं, वो आपको दे चुके है, अमेरिका की 370 करोड के करीब है, sorry, 370 करोड, 17,00, के करीब, चीन की 135 करोड, भारत की 120 करोड, अमेरिका की 31 करोड है, कितनी 31 करोड, इंडोनेसिया की 23 करोड, व्राजिल की 19 करोड, पाकिस्तान की 18 करोड, पाकिस्तान की जनसंक्या है, उतनी हमारी यूपी की है, याद रखिए यूपी की जाना जनसंक्या है पाकिस्तान से, बंगलाद 14 करोड के करीब, जापान की 12 करोड के करीब है, ठीक है, आपको क्राम से याद रखना है, कौन सा जनसंख्या आपको पूछेगा, बता ये पाकिस्तान की कितनी जनसंख्या है, चीन पाले नमबर पर भारत दूसरे, अमेरिका तीसरे, इंडोनेसिया चोतरे, ब्राजील पांच टॉप पायप को याद रखिया, अब कुछ इसमें आपके एक कुश्चन बन जाती है, भारत में जनसंख्या का संकमड कारण, पिथम अबस्था, 1901 से 1921 तक देश की जनसंख्या में धीमी गती से बिद्धी हुई, पिथम अबस्था, 1901 से 1921 का का कारण उच्छ जनम यानि कि पहले आपके जितने बच्चे जनम लेते थे, उतने ही लोग मर जाते थे, समझ में आए, इसलिए बराबर जाएगे, देश में भीषर अकाल बाह महामारी के चलते, जनसंख्या में उच्छ मित्य उदर्थी, अकाल पढ़ देते, बीमारी आई अपने देखा होगा कि एक बीमारी आई कोई अकाल, गाउं के गाउं साफ हो गया, फिर दुतिय अवस्था थी 1921 से 59 की, देश की जनसंख्या लगवाग स्थेर दर से उत्र उत्तर बढ़ती रही, दुतिय अवस्था 1921 से 1951 का समय, जनसंख्या बिद्धी का मुख कारण अकाल और महामारीयों पर नियंदर से, मित्युदर में कमी थी, इससे मित्युदर तो गटी, किन्तु जनमदर में कोई कमी नहीं आई, 1921 को महान बिवाजक बर्स कहे थे, यह आप से question पूछ लिया है कई वार, महान बिवाजक बर्स किस बर्स को कहे थे, 1921 को, फिर ए तितिय अवस्था, 1951 से 1982 का समय, 1981 के समय, देश की जनसंख्या में अत्यदिक तेजी से बिद्धी हुई, तिती अवस्था, 1951 से 1981 में, जनसंख्या में बिद्धी दर का कारण इस बर्स आउदी में, मित्ती उदर का लगातार घर्थती जाना, क्योंकि अच्छी अच्छी सुदाएं होते जाना, जनमद समय, देश की जनसंख्या में बिद्धी हुई, किल्टु बिद्धी दर में गरावट का रूप जारी रहा, चत्छी से 1981 से 2011 के प्रमुक कारणों में, लोगों में छोटे परिवारी की अउधारना के बल्वत्ती होने से, जनमदर में आई मामूली गरावट, क्योंकि अब आ रहती अपने हैसाब से छोटा फ्लीवारी रखना चाहता है, चत्छोड अवस्था के आधर परिष्टे की भारत जनसंख्या संक्मण की उस अवस्था में फिर्विष्ट यानि कि अरतसास्तियों का नपाथ है कि 2020 की उपरांद कर सकीगा, जमितिव दर में कमी की सासा, जनम का बोला मैं, कि आपका सुन रहे हैं कि 2030 तक या फिर 2050 तक तो क्लियर है कि आपकी जनसंख्या चीन को भी पार कर जाएगी, ठीक है, अब देख लेते हैं यहां इससे questions आपके बनेगे, कुल जनसंख्या, 2011 के, जनसंख्या मद हो गया, 2001 की जनसंख्या हो गया, 2011 की जनसंख्या 31 मार्च 2011 को जारी यहां रखे, 2001 और 2011 की जनसंख्या में कितना अंतर रहा, उससे देख लिए, कुल जनसंख्या, आपकी 2001 में कितनी थी, एक अरब 2 करोड, 87,37,436, जो आपकी 2011 में बढ़कर कितनी हो गई, एक अरब 21 करोड, 85,977, बिर्धी कितनी देखी गई, अठारे करोड, 21,17,541, पुरुस में आपकी, यह आपकी 2001 में थी, 53 करोड, 22,03,090 बेक्ती थे, जिन में 2011 में होई यह, 62 करोड, 32,70,258, इसमें आपकी 9 करोड, 10,00, 10,47,168 बेक्तियों की बिद्धी देखी गई, महिलाओं की बात करें, तो 49 करोड, 65,14,346 थी, 2021, एक में, इस 2011 में बढ़कर हुई, 58,00, 75,84,719, इसमें आपकी 2001 से 2011 की बीच में, आपकी 9 करोड, 10,70,373 महिलाएं की संख्या में बढ़कर हुई, लिगनारपाप, इस तरियां पिती पुरुस में, यानि की पिती पुरुस पर कितनी महिलाएं, तो 2001 में 933 थी, 2011 में 933 हो गई, यानि की 10 पिती सत की बिद्धी, यानि की 10 बिद्धी देखी गई है, ठीक है, अगर जन संख्या घनत की बात करनें, तो 325 था 2001 में, और 2011 में 382 देखा गई, यानि की 57 बिद्धी की बिद्धी देखी गई इसमें, यहां से आपके questions बनते हैं, बारत में कुल जन संख्या में, पुरुसों और स्तियों का अनुबात देखे हैं, तो पुरुसें आपके 59 दिसम्पला, सर्शच, 57,rien यानि की महिलाएं कम हैं पुरुस देखे हैं, बारत की कुल जन संक्या में 0.00-6 ब्यक्तियों की बिच्चों की बाद करें तो 6 ब्यक्तियों से उपर के वने रॉप्य वने खैंly चंक्ड़ 386 यहां जन संक्या की बाध करते हैं भारत में सरवादिक जन संक्या वाले पाच राज इनी से कुश्चन साथ की बनेगी याद रखिए ठीक है तो उत्तर पिदेश में सबसे जानदा 19 करूड 58,12,341 है दूसरे नंबर पर महराष्ट 11 करूड 23,34,333 बिहार तीसरे पर 10 करूड 40,99,452 पश्चे मंगाल तीसरे पर सोरी चोतरे पर 9 करूड 12,16,15 मदपदेश तीसरे नंबर पर 7 करूड 26,26,809 तो आप से पूछेगा कि पहली नंबर पर कौन है उत्तर पिदेश दूसरे पर महराष्ट तीसरे पर बिहार पश्चे मंगाल मदपदेश इन 5 टॉप 5 को याद रखिए अगर नियुनतम 5 नियुनतम 3 राज्यों की बात करें तो इसमें आपके 3 राज्य है सिक्के में सबसे कम 6,10,570 है जन संक्या मिजोरम दूसरे नंबर पर है 10,097,226 और अटवाचल पिदेश आपका तीसरे नंबर पर है 13,83,727 यानि कि सबसे कम आपकी सिक्के में है वो सबसे जान्दा उत्तर पिदेश में है ठीक है? ये दो पॉइंट आपको अच्छे से जाद रखना है सरवाधिक अगर हम लोग जन संक्या के मामले में केंद सासित पिदेशों की बात करें तो दिल्ली की आप लोगोंने देखा है सबसे जान्दा है ये है आपकी एक करोड 67,87,941 फिर आपकी पोड़ुचेरी इसकी जन संक्या है आपकी बारे लाग 47,953 चंडीगर की आपकी 10,55,455 तिल्ली की सबसे जान्दा है इसमें अगर नियुनतम की बात करें जन संक्या के मामले में तीन केंद सासित पिदेशों की तो सबसे कम है आपकी लक्षिदीग की 64,477 दमन दूइप की है 2,43,277 दादर और नागर हफेली की है 3,43,709 लक्षिदीग की सबसे जान्द कम है और दिल्ली की सबसे अधिक है अगर हम लोग 10 की बिद्दी की बात करें सरवादीक दस की बिद्दीवार्य यानि की 10 साल में सबसे जान्द किस राज्य में जन संक्या बढ़ी तो मेगाला में आपकी सबसे जान्द बढ़ी 27,930 की बिद्दी हुई अवणाचलपिदेश दूसरे नमबर पर आए 2630 की बिद्दी देखी गई बिहार तीसरे नमबर सबसे जान्दा सरवादी 10 की विद्धी यानि की 10 बरस में सबसे जान्दा विद्धी देखी गई मेगाले में अगर हम लोग नियुनतम की बात करें तो नागालेंड में सबसे कम माइनस जीव देखी गई फिर आपका केलल दूसरे नंबर पर आग गुवा तीसरे आंध्य पिदेश तेलंगाना मतलब एक हैं 2011 की जंगरना के अनसार आप सभी को पता है कि 2014 में जाकर तेलंगाना अलग रा दादरा एबं नावेवर हविली में यहां 55.9% की बिद्धी देखी गई दूसरे पर दमनवय दूइप की देखी गई फिर पोडुचेरी की देखी गई ठीटर अगर नियुनतम की बात करें कैंसासित पिदेशों की तो यहां लश्चदीप की सबसे कम देखी गई 16.3% अं जनगडने 2011 के अनुसारभादत में 2001 और 2011 में 10 की बिद्धी दर रही आपकी 17.7% जबकि 1991 से 1991 से 2001 में यह आपकी रही थी 21.54% की यानि की कमी देखी गई है इसी तरह उसत बार्षिक जनसंख्या बिद्धी दर की बात करें तो 2001 से 2011 के बीच 1.64% जबकि 1991 से 2001 के बीच आपकी 1.97% बिद्धी दर भी आपकी कमी ही देखी गई इसी तरह निवास करते थे जो 2011 में बढ़कि 382 हो गया कितना 32 बैक्ती पिती बर्ग किलोमीटर में निवास करने लगे भारत में सरबादिक जन-संख्या बाला राज उत्तरपेजिस भारत में सबसेखम जन-संख्या बाला राज तेलंगाना ये आपके वश्टिंस ना सबसेखम ही बनते हैं इन दोनों को याद रखना सबसे अधिक उत्तरपे देश में सबसे कम आपकी सिक्टे में अगर कैंदर सासित के देशों में बात करें तो सरबादी जन संख्या आपकी दिल्ली की है और सबसे कम लक्षदीब की है ठीक है फिर आपका जन संख्या घनत इससे भी आपके questions बनते रहेते हैं तो टॉप फाइब राज्यों की बात करें तो बिहार पहेने नमबर पर है यहां का जन संख्या घनत थे आपका ग्यारे सो च्छे ब्यक्ति पिती वर्ड किलूमीटर पश्टे मंगाल दस वट्ठाइस कीरल आठसो साथ आठसो उनतीस आपका उत्तरपिजिस का हर्याणा चौत की बात करें तो अरणा चल्पिदेश सबसे कम है यहां सत्रे व्यक्ति पति वर्ड किलूमीटर में रहते हैं दूसरे पर मेजोरम बावन सिक्क्यम तीसरे पर नागालेंड चौत्रे पर मडीपूर पांच वेपाद तो सबसे जादा जन संख्या घनत थे आपका बिहार का उ सरवाधिक जन संख्या वाले केंद सासित पे देशों की बात करें तो दिल्ली में सबसे जादा है 11,320 ब्यक्ति पिती बर्ड किलूमीटर में रहते हैं कितना 11,000 ठीक है देख सकते हैं कितनी गणी आवादी है उसके बाद चंडीगर में आपकी 9,258 ब्यक्ति पिती बर्ड किलूमीटर में रहते हैं फिर तीसरे फिर पूडुचिरी है ठीक है भारत में सबसे जादा साक्षरतादर आपकी केरल में है इसमें कोई सक नहीं है स्वास्ति चेत में देखिए केरल की स्थिती सब राज्यों से बहतर है और लिंगनपाद देखिए केरल का सबसे अच्छा है 94 जीरो पितिसत यहां साक्षरतादर है भारत में नियुनतम साक्षरतादर आपकी बिहार राज में देखिए आपका पिछड़ा हुआ राज्य बिहार इसलिए जहां पड़े लिखे लोग होंगे वहां वहां वो राजी तरक्की करेगा इसमें कोई सक नहीं एक सबसें ल दसमलाओ दो पितिसत ठीक है नियुनतम घंणत वाली केंद साथ से राज्यों की बात करें तो इसमें अंडवान निकोबार है यह 46 ब्यक्ती पिती बार किलूमीटर में रहते हैं दूसरे नंबर पर दादरान अगर हविली यहां 700 ब्यक्ती रहते हैं पिती बार किलूमीटर में रहते हैं आगे चलते हैं हम लोग अगर लिंगनपात में सबसे सेक्स रेसियों में सबसे जानदा बात करें तो सरवादिक लिंगनपात बाले पांच राज्य इसमें केरल 984 महला है यानि कि पुरसों से आपकी जह अधिक महला है एक हजार पूर्सों पर आपकी महलाओं की संख्या यहां दस्सो चौरासी है, चौरासी महलाओं या देखें, तर मैं लाडू में दूसरे नंबर पर 996, आद्रपितेश तीसरे पर 993, चत्तीस गड़, आपके 991, मडीपुर, 989, सबसे जाना केरल में, ठीक है? आरोही किरम में निऊंतम लिंगनपाद की बात करें, तो सबसे कम हरियाणा में 889, जम्मु कस्रिमीर में 889, सिख्क्य में 890, पंजाम में 895, उत्तर पितेश में 912, तो सबसे जाना केरल में हो, सबसे कम आपका हरियाणा में, ठीक है? सरवाधिक लिंगनपाद बाली अगर तीन केंदसासित बिदेशों की बात करें तो पुडुचेरी में 1037, लक्षिदीब में 947, अंडवान निकुबार्दुई सबूर में 876 आरोही किरम की अगर हम लोग बात करें तो इसमें मतलब नेउन्नतम की तो सबसे कम दमन और दुई में 688, दादर नगर हविली में 774, चंड़ीगर में 808 सरवादिक अगर लिंग सिसू लिंगनपात बाली पांच राज्यों की बात करें तो इसमें सबसे ज्यादा है अड़नाचल पिदीश सरवादिक सिसू लिंगनपात में आपका सबसे ज्यादा है अड़नाचर पिदीश में और नेउन्तम में आपका हर्याण आई है कितना है 834 पंजाब दूसरे पर 840 जम्मु कस्मीर तीसरे पर 862 राजिस्थान 888 उत्राखंड आपका 890 सरवादिक सिसू लिंगनपात बाले तीन केंदर सासित पिदेशों की बात करें तो अंडवान एक हुबार दुसमीruktur 962 और पुडुचेई 967 926 आपकी दादर नगर एबं नागर हविली अगर नियुन्दम सिसु लेंगन पात वाले तीन केंद सासित पिदेशों की बात करें तो दिल्ली 871 चंडिगड 880 904 यह आपका लक्षिरी ठीक है के बाद आँगे हैं आपका सरबादिक साक्षर्था की बात करें हम लोग तो बता भी चुकांग को केरल सबसे जाना है 94 903 मिजोरम 91.3 गौद 28.7 पिदीशा और तिप्पुरा 87.2 पिदीशा तो हिमाचल पिदेश हिमाचल पिदेश आपका 82.8 पिदीशा यानि कि सबसे जाना साक्षर्था है आपकी केरल में और नियुन्तम की बात करें तो बिहार में यहां 61.8 पिदीशा देखा गया है अरुणाचल पिदीश में आपका 65.6 पिदीशा राजिस्थान में 66.1 जार खंड में 66.4 और आंद पिदीश में 66.0 पिदीशा अगर केंद सासित पिदीशों की बात करें तो लक्षी दीव में सबसे जाना है 91.8 दमंदुई में 87.1 और अगर नियुन्तम साक्षरता नियुन्तम अगर सिसु लेंगनपाद वाली देख चुके हैं आपका ठीक है वैसे भी हर्याणा में सबसे कम है पंजाब में सबसे दूसरे नंबर पर जम्मू किसमी तीसरे राजिस्थान चोत्रे उत्तराकंड या गुजरात 890 की सास्थ पुरुस आपकी साक्षरें दूसरे नंबर पर मिजूरा में 93.3 गुआ 52.6 तेप्पुरा 91.5 हिमाचल पिदिस 89.5 नियुन्तम अगर पुरुस साक्षरता पिदिस सत्थ बाली राज्यों की बात करें तो बिहार में सबसे कम 11.2 अरुना चल पिदिस आपका 12.6 आंद पिदि उसके बाद सरवादीक महला साक्षरता की पिदिस सत्थ की पाँच राज्यों की बात करें तो किरल पहली नंबर पर 92.1 पिदिसात महला आए या साक्षरें हमेजुरम दूसरे पर 89.3 के पिदिसात के साथ गुआ 84.7 के साथ तीशरे तिपुरा 82.7 के साथ चोत्रे नंबर प सबसे कम देखा गया है इंक्यावद 5 राजिस्थान में आपका 52.1 जहार खंड में 55.4 जम्मू कस्मीर में 56.4 उत्तर पिदेश में 57.2 यह आपके सरबादिक बड़े और छोटे राजि के अंदसासित पिदेश हैं सीस राज जनसंख्या के मामली में नियून्तम राज जनसंख्या के मामली में तो यह उत्तर पिदेश पहले नंबर पर महाराष्ट दूसरे बिहाल तीसरे पश्यमंगाल 34 आंदर पिदेश वाजवी नंबर में थीलिए 2011 की जनकर्णा की अंशार बता रहा हूं लक्षदीप सबसे कम सिख्यम में हैं अगर राज्यों की बात की जाए और सबसे अधिक उत्तर पिदेश में अगर सबको केंदसासित पिदेशों को मिला भी दिया जाए तो इसमें सबसे जांदर सबसे कम आपकी लक्षदीप की होगी है जनसंख्या 2011 के अनुसाथ भारत की सबसे बड़े और सबसे चोटे जिलों की बात करें तो थाड़े महराष्ट की जनसंख्या थी आपकी एक करोड़ दसलाथ 6148 उत्तरी 24 परगना पश्चे मंगाल का यह जला है इसकी जनसंख्या थी एक करोड़ नो हजार साथ सो साथ सो एक क्यासी दिबांग आठी अज़नाचल पिदिसका है यहां आठ सो आठ हजार चार यहां की संख्या है और अंजा यह भी आपका अज़नाचल पिदिसका 21167 जनसंख्या आपकोड़ सबसे कम आपकी दिवांग गाटी अज़नाचल पिदिसकी और सबसे जानगा थाने महराष्ट की थाने महराष्ट की ठीक है यह आपके राज्यों का है इंति माकड़ी तो इनमें आपको दीव सकते हैं छेत फल हो गया बड़ किलूमीटर में और जनसंख्या हो गई 2011 की जनसंख्या घंत्त हो गया दस्की विद्धी हो गई इनकी और छेत फल बड़ किलूमीटर में राज्यों गया के अंदे साथ नाम हो गया कि जम्मू गस्मीर कितना इसका छेत फल बड़ किलूमीटर में यह आपका दो करोड बाइस लाग तीन सो चत्थीस बड़ किलूमीटर जनसंख्या आपकी एक करोड पच्चीस लाग एक करोड पच्चीस लाग एक तारीस जार तीन सो पार है एक से किन आप देख लें जम्मू गस्मीर का इतना छेत फल कैसे हो गया जान्दा नहीं है कुछ जम्मू सौरी यार दो लाग बाइस जार तीन सो चत्थीस बड़ किलूमीटर है आपका बोलने में गलती होगी मुझसे ठीक है इस तरह सुदाहर लिया करो यार क्या करूं कुछ जाना ही बोलना पड़ जाता है दो लाग बाइस लाग बाइस जार तीन सो चत्थीस बड़ किलूमीटर चेत फल में फैला हुए अब आप जानते हैं कि लगदा अलग हो चुका है तो 2021 की जान गरना आएगी उसमें पता चलेगा कि कौन क्या क्या इस्तिती है जन संक्या की बात करें आप जन संक्या आपकी एक करोड पचीस लाग एक तालिस अजार तीन सो दो है जन संक्या गरना एक सो चौबीस है दस की विद्धी यां तेज दिसमलाओ छे है इसी तरह से आप इसकी इन सोट लेकर बढ़ते रहे फिर आपका उत्तर पिदेश की बता दियता हूँ उत्तर पिदेश का छेथफल है आपका इसका छेथफल है दो लाग चालीस अजार नौसो अठाईस वर किलो मीटर यहां की जन संक्या है उननीस करोड अन्ठानवे लाग बाला जार तीन सो एक तालिस आट सो उन्तीस यहां का जो जन संक्या गहनत थे और 20.2 की बिद्धी रही है बिहार आपका यहां का 94,183 वर किलो मीटर शेथफल है और जन संक्या है दस करोड चालीस लाग 99,452 यहां का जन संक्या गहनत थे 1106 यानि कि सबसे जांदा आपका विहार का यहां बिद्धी देखी गई 25.4 की इस तरह से आपका चलते हैं मद्वदेश मद्वदेश में आपका 308,252 यानि कि 3,8,252 किलो मीटर शेथफल में फेला हुआ है जन संक्या है यहां कि 3,7,26,26,26,809 और 336 यहां का जन संक्या ग इस तरह आपका इस अभी 2011 की जन गरना है भारत का देख लिजिए भारत का चितफल आपको याद रखना है यह आपका 32,87,479 चितफल इसका कितना 32,87,479 जन संक्या है एक अरब 21,21 करोड एक अरब 21 करोड आठ लाग 55,970 जन संक्या गानत थे 382 और विद्धी दर देखी गई है जन संक्या में 70,87 की 2001 से 2011 की बीच तो यह कहानी थी आपके भारत का भूग उद्धा अब बच्चे आपके भारत के राज तो उनकी बारे में हम लोग अंगली गिलास में देख लेंगे जो भी जितने भी आपके राज है उनके बारे में नहीं लगता है कि कोई कुस्चन्स आपका जाएगा काफी है आपके लिए इतना इस्टेट PCS भी आप लोग प्रेलिम्स दे सकते हैं काफी अद तक इससे ठीक है वंडे एकजाम SSC बैंक रेलवेस तरह इसमें तो आपका कोई भी कुस्चन्स नहीं चूटेगा इससे ठीक ह करते हैं